Hello students, welcome to the official YouTube channel of origin coaching, स्वागत है आप सभी का आज के live class में और आज हम new chapter स्टार्ट कर रहे हैं, class 11 physics का हमारा आज new chapter है गती के नियम, laws of motion, laws of motion हमारा नया chapter होगा और यहां से physics में आपको बहुत मज़ा आने वाला है गती के नियम से हम newton के सभी गती के नियम को पढ़ना ही start करेंगे, गती के नियम को हम three part में पढ़ेंगे सबसे पहले part में हम गती के नियम में पूरे newton के नियम और इसके बाद हमको पढ़ना है घरसन और वित्ती गती तो एक्ट्वल में जो गती का नियम है वो ये तीनों टापिक पढ़ने के बाद कम्प्रीट होता है देखो गती के नियम स्टार्ट करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेन बात आप से सेर कर रहा हूं ध्यान से सुनना ये जो लास आप मोसन है गती का नियम है मेकेनिक्स का मैंने आपको बताया था इस्टार्टिंग में फिजिस का इंट्रोडक्शन मेकेनिक्स मतलब यांत्री की जिसमें हम मेकेनिक्स पढ़ते हैं यांत्री की उसमें गती का नियम बहुत महत पूर्ण पार्ट है यही से पूरा best तयार होता है इसका क्योंकि Newton के नियम से जो सुरुवात होता है वह complete आगे आपको पूरे mechanics के पढ़ाई में उसको आपको use में लाना है तो यहां से हम बिल्कुल zero level से basic से start करते हैं इवन हम आपको बल की आउधारना फोर्स के concept से आपको पढ़ाना इस्टार्ट करेंगे और देखो फोर्स का concept क्या है बल की आउधारना concept of force मैं एक बात आप से बहुत important बात आप से यहां share करूँ कि physics में बल एक ऐसा concept है जिसका maximum use होता है कि physics में बल सरवाधिक अलग-अलग नामों से जाना जाता है physics में बल एक ऐसा चीज है जिसको सबसे ज़्यादा अलग-अलग नामों से जाना जाता है मतलब जगह बदलने पर उसका नाम बदल जाता है जैसे दाब बल है, प्रणोध बल है, स्यानता बल है, घरसनर बल है, गुरुत्वा करसनर बल है मतलब बल इतने नामों से जाना जाता है, मैं तो केवल आपको 5-6 अभी गिन के बताया, बाकी आपको और पता चलेगा विद्व चुमकी छेतर में बल है, तो यहाँ पर बल फिजिक्स में बहुत अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे सिच्वेसन बदलता है, बल का नाम बदल जाता है, तनाव बल, प्रिस तनाव का बल लेकिन बैसिकली उसका जो मूल अर्थ जो होता है, वह सब जगा एक ही होता है, बल-बल है, भले है अलग-अलग जगे में उसको अलग-अलग नाम से जाना जाता है, तो आज पहला क्लास है जिसमें हम बल पर बहुत डिटेल में बात करेंगे, ताकि इन फ्यूचर आपको बल के भिन भिन रूपों को पढ़ने को मिले, तो आप प्रापर उसको समझ जाओ कि क्या हो रहा है, तो आस्ता में बल है क्या चीज, बल का अनभाव आप सभी को है, कि बल कैसे लगता है, कहा लगता है, सब आपको उसका प्रेटिकल एस्परियेंस है, लेकिन टूदी होगा कि बल का जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, वो क्या है, परिवर्तन करना, परिवर्तन या परिवर्तन का प्रयास, देखो कितने छोटे सब्द में हम इसको महुत अच्छे से परिभासित कर सकते हैं, परिवर्तन या परिवर्तन का प्रयास, मतलब कहीं भी बल लगत नेया है अपने देखा होगा आप सौचो आप कहीं पर भी बल लगा का रहे हो तो कुछ चेंज करना चाह रहे हो kuc leopard विश्चेंज करे मैं तो बल का सिर्फ एक ही रोल है वह परिवर्टन लाता है या परिवर्टन लाने का प्रयास करता है यह बल है तो बल आपन लिखे तो हम क्या कहेंगे बल वह वाय वाय कारक मतलब बाहर से लगने वाला कारक जो किसी भी परिस्थिटी पर पर किसी वसतू के आकरीती पर आयतान पर कई चीजों पर परिवर्तन लाता है यहाँ परियास करता है clear for example मालो मेरे पास यहाँ पर कोई एक पिंड रखा हुआ है suppose यह कोई पिंड रखा हुआ है अब मैं चाहता हूँ कि यह पिंड यहाँ से हटके यहाँ आ जाए मैं चाहता हूँ कि यह पिंड अपने इस्थिती में तो निश्चित रूप से यह पिंड यहाँ पहुंच जाएगा मतलब वो क्या कर लेगा परिवर्तन कर लेगा किस में परिवर्तन कर लेगा अपने इस्थिती में परिवर्तन कर लिया यहाँ था वहाँ से वहाँ चला गया क्या करने पर बल लगाने पर या फिर जैसे हम आपको एक एक जांपल देते हैं कि मालो है कोई पिंड है इस तरह से अब इस पिंड को चाहता हूँ मैं कि इसको मैं एक systematic कोई आकरिती दे दूँ ठीक है जिस तरह से उसको गरम करके पीट के कुछ भी करके आपको मालूम है कि लुहार या सुनार क्या होते हैं उसको आकरिती देते हैं तो इसमें यदि हम बल लगाएं, चारो तरफ से बल लगाएं, या किसी भी प्रकार का उसमें बल लगाएं, तो आपको मालूम है कि इसको हम कोई निश्ची ताकरिती दे सकते हैं, बल लगाके इसको एक्जेक्ट हम गोला बना सकते हैं, बना सकते हैं, इसको बल लगाके हम ऐ यह बताना चाह रहा हूं कि बल वह वाहय कारक है जो किसी पिंड पर या पिंड की आकरिती पर परिवर्तन लाता है या परिवर्तन लाने का प्रयास करता है यह बल कहलाता है ठीक है तो बल का रोल आपको सब को समझ में आ गया बल का मतलब परिवर्तन लाना या परिवर्तन ल प्रिवरतन लाता है, या प्रिवरतन लाने का प्रियास करता है चलो, अब आगे हम पढ़ें आगे हम यहाँ पर देखें जड़त्व देखो आज करेंज कहांस Yeah, आपको हमेशा से हमारे ख्लास का नेचर पता है कि हमारा जो पहला क्लास होता है वह completely concept पर होता है मतलब basic concept जो की बहुत ज़रुई है पहला lecture यदि आपको अच्छे से समझ में आ गया पहला lecture आपने बहुत ध्यान से पढ़ लिया तो निश्चीतुर से आगे वह chapter अच्छे से समझ में आता है और यदि पहले chapter में हमने लापरवाही कर दिया धंग से नहीं पढ़ा तो फिर next class और उसका next class फिर धीरे complicated लगने लगता है क्योंकि हमको पता नहीं चलता फिर हम पढ़ क्या रहे है तो बल के concept के बाद हम पढ़ेंगे जड़त्व का concept जड़त्व जिसको हम इंगलिस में कहते है इनर्सिया तो यहां पर देखें कि इनर्सिया क्या है जड़त्व क्या है देखो तो जड़त्व क्या है ठीक उल्टा है बल का ठीक उल्टा नेचर है इसका कर सकते हो क्या कि जड़त्व क्या करता है परिवर्तन का विरोध करता है बल का मैंने क्या concept बताया परिवर्तन लाता है या परिवर्तन लाने का प्रयास करता है जड़त्व उल्टा काम करता है माने या बल का विरोध करता है बोलता है भीया मैं नहीं बदलना चाहता बोलता है मैं नहीं बदलना चाहता, परिवर्तन का विरोध करता है, मैं जैसा हूँ ऐसी रहना चाहता हूँ बोलता है, तो परिवर्तन का विरोध करना ही क्या कहलाता है, जड़त्व कहलाता है, मतलब जड़त्व जो है प्रकृति प्रदत गूर्ण है किसी वस्तू पर, जड आपको पढ़ने के लिए बोला जाता है तो उसको विरोध करता है तो उसको बुरा लगता है तो एक्ट्वल में आगे हम देखेंगे न्यूटन के बारे में कहा जाता है कि न्यूटन के नियम जितने निर्जी वस्तुमों पर या प्रकृति पर जितने एप्लाई होता है उससे ज्याद़ वो human being पर मनुस्य पर मानौता पर उतना उससे ज्यादा एप्लिकेवल होता है ऐसा बड़ा जाता है Newton completely प्रकृति के वैग्यानिक थे उन्होंने जितना भी concept दिया वो इंसानों पर भी apply होता है जैसे हम बोलना है जड़त्व क्या है परिवर्तान का विरोध तो आपको मालूम है कि आप एक जानवर को किसी जानवर के बच्चे को पकड़ के आप किसी रस्ती से बाढ़ना चाहेंगे तो उसका विरोध करता है भागना चाहता है छोड़ना चाहता है वो भी उसका विरोध करता है तो यह विरोध करने का जो nature है ये तो मैंने आपको जिवित प्राणियों पर भी बता दिया निर्जी उपर तो होता ही है मतलब यदि कोई पिंड कहीं रखा हुआ है इस्थीर है और उसको आप वहाँ से दूसरे जगा ले जाना चाहो तो उसका विरोध करता है ये जड़त्व कहलाता है clear? तो जड़त्व का सेल्स clear आपको जड़त्व किसी भी प्रदार्थ या वस्तू का वह गुर्ण है जिसके कारण वह अपने में होने वाले परिवर्तन का विरोध करता है उससे ज़्यादा कुछ नहीं या है क्या है एक परिवरतान का विरोत करने वाला नेचर है, प्रकृति है उसका हैबिट है, आदत है उसका अब हम देखते हैं जड़त्व के प्रकार कि भई, जड़त्व तो होता है किसी वस्तु में लेकिन ये कितने प्रकार का हो सकता है जड़त्व के क्या के types हो सकते हैं, तो सबसे पहला type यहां पर लिखा हुआ है, देखो board में, विराम का जड़त्व, innerzia of rest, विराम का जड़त्व क्या होता है, नाम से इसपस्ठ है, विराम के जड़त्व का मतलब है, कि जो पिंड इस्थिर है, वह सद्यव इस्थिर आवस्थ में रहना चाहता है वह गती का विरोध करता है कि यदि कोई इस्थिर है तो हमेशा इस्थिर वस्था में रहना चाहता है जैसे माल लो कहीं पर कोई टेबल रखा हुआ है कोई वस्तू रखा हुआ है इस वस्तू पर यदि हम बल लगाएं तो वह उसका विरोध करता है ठीक है बहुत समान जैसा नियम है आप समझ दे होगे बात को माल यहाँ पर कोई वस्तु रखा है अब इस वस्तु पर इस वस्तु को यदि हम बोले कि यहाँ से थोड़ा सा विस्थापित हो जा तो वहाँ से नहीं हटेगा बोलेगा कि मैं ऐसी रहूँगा इस थीर वस्ता में रहूँगा तो यह कहलाता है विराम जड़त अभी मैं सबके आपको इसका एक्जामपल देते जाता हूँ तो इस थीर वस्तु क्या है इस थीर अवस्ता में रहना चाहता है देखो इसका कुछ एक्जामपल इस थीर जड़त पका जैसे यहाँ पर एक बहुत अच्छा एक्जामपल मैं आपको दे रहा हूँ बहुत कामान एक्जामपल लेकिन बच्पन से आप उसको पढ़ते सुनते आ रहे होगे suppose अपने पास यहाँ कोई ऐसा कोई कंटेनर है इस पकार से कोई जार है, बीकर है, कुछ भी ग्लास है अब इसमें हमने लिक्वीट भरा हुआ है और इसके उपर में suppose हमने एक कार्ड रखा हुआ है ठीक है? इसके उपर में suppose हमने कार्ड बोर्ड रखे हुए है यह मैं रख देता हूँ इसके उपर में कार्ड यह suppose हम इसके उपर में एक card रखे हुए है ये इसके उपर में वो रखा हुआ है इसके उपर में हमने एक coin रखा इसके उपर में हम क्या रखे? एक seeker रखे यहाँ पर हम एक seeker रखे हुए है, यह मालई क्वाएण है ऐसा प्रयब करके आप भी देख सकते हो अब हम क्या करें इस तरह से उपर के कार्ड को जैसे ही हम खीचेंगे उपर के कार्ड को जब आगे खीचेंगे हम तो कार्ड क्या होगा उस कंटेनर के उस पात्र के उपर से खिसर जाएगा लेकिन यहाँ पर जो सिक्का रखा हुआ है वो सिक्का नीचे गिर जाता है ऐसा क्यों हुआ ऐसा इसलिए हुआ कि काड को जब वहां से विस्थापीत करते हैं तो सिखका जो है इस्थी रवस्था में है और इस्थी रवस्था में ही रहना चाहता है क्योंकि इस्थिर जड़त्वा क्या कहता है कि जो पिंड इस्थिर है वह हमेशा इस्थिर अवस्था में रहना चाहता है जब तक उसमें अपन कोई बल नहीं लगाते तो वो क्या है? वही पर गिर जाता है यह क्या है इस्थिर जड़त्वा का एक्जामपल है क्यों पीछे गिर जाते हैं क्योंकि कमर से नीचे का जो हिस्ता होता है वह बाइक के साथ में गती अवस्ता में आ जाता है लेकिन कमर के उपर का जो हिस्ता होता है जो अटेच नहीं है बाइक के साथ में या वीकल के साथ अटेच नहीं है वह इस्तिर रहना चाहता है क्योंकि प्रथम नियम कहलाया तो उनका नियम क्या है प्रकृती पर बहुत ज्यादा एप्लीकेबल होता है सभी नियम उनके एक नहीं आप न्यूटन की जितने भी नियम आगे पढ़ोगे उसको आप देखना कि सब के सब प्रकृती पर बहुत ज्यादा एप्लीकेबल होता है और कु क्या होता है कि धूल के कड़ डंडे के कारण गती अवस्था में आ जाता है या कंबल गती अवस्था में आ जाता है धूल के कड़ इस्थिर रहना चाहते हैं तो कंबल गती में आ जाता है धूल के कड़ इस्थिर रहना चाहता है जिसके कारण दोनों अलग हो जाता है करणता है इस तो एक कहलाता है विराम उसन इंप करता है कि जो पिन्ट गती इस्थिती में वह मैंसा गती स्थिल अवस्था में रहना चाहता है इसे मैंने आप कहाते हैं अब हम देखते हैं कि माल लो हम किसी गती सिल वहान पर बैठे हैं कार में बैठे हैं, बाइक में बैठे हैं या कहीं पर ही बैठे हैं, गती सिल वहान में अपन बैठे हैं और वहान का ड्राइवर यदि अचानक क्या है गाड़ी को रोग दे, बस को रोग दे, कार को रोग दे ठीक है, ट्रेन वगरा तो बहुत स्मूस्थी रूप ने आपको पता है को उसका सिस्टम ही इतना सिस्टेमेटिक होता है लेकिन कार वगरा में बस वगरा में या बाइक में तेजी से ब्रेक अपलाई कर दिया जाए तो हम क्या होता है आगे की और जूख जाते हैं इस पकार से आगे की और जूख जाते हैं अभी जो मैं बताया पीछे गिर जाते हैं उसका ठीक उल्टा उदारान है तो क्यों आगे की और जूख जाते हैं आगे की और जूखने का कारण क्या है कि जैसे ही ब्रेक एपलाई होत तो कमर से नीचे का हिस्सा जो कि गाड़ी के साथ अटेज है वो तो विकल के साथ रेस्ट में आ जाता है लेकिन कमर के उपर का जो हिस्सा है वो गती सिल रहना चाहता है क्योंकि गती जड़त्व का नेचर क्या है कि जो पिंड गती सिल है वो हमेशा गती अवस्था में रहना चाहता है इस कारण से वह रुख जाता है जैसे मालो आपके घर में फेन चल रहा है पंखा चल रहा है अब पंखा चल रहा है उसके बाद ही हम क्या करते हैं मालो हम switch off कर देते हैं तो electricity flow होना तो उसमें बंद हो जाता है वास्ताओं में पंखे को तुरंत रुख जाना चाहिए लेकिन आपने देखा होगा पंखा तुरंत नहीं रुखता switch off करने के बाद भी बहुत देर तक धीरे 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 वो घुमते रहता है क्यों कि जो पिंड गती सील है वो हमेशा गती सील रहना चाहता है फिर आप सुचोगे सार रुख क्यों जाता है तो रुखने का कारण अलग है वो आगे आप पढ़ोगे उसके bearing क्या होते है घरसनर करते हैं उसके blades क्या करते हैं वो जो कमरे में हवा होता है उसके साथ में घरसनर करते हैं इसके कारण धीरे-धीरे वो रुख जाता है इस परकार से गती सील पींड हमेशा गती अवस्त हमेरा रहता है यह क्या कहलाता है गती जड़त में कहलाता है clear, अब देखो nezd हमारा nezd हमारा जो type है वो है दिसा का जड़त। तीसरा इसका जो प्रकार है उसको दिसा का तीसरा जड़त भी होता है जिसे हम दिसा जड़त या डारेक्सट आफ इनर्शिया कहते हैं ये क्या होता है देखो जैसे जो पिंडव इसमें क्या है पिंड क्या होता है अपने गती के दिशा का विरोध करता है अपने गती के दिशा का विरोध करता है मतलब जिस दिशा में चलता है उसी दिशा में चलते रहना चाहता है और यदि हमको उसके दिशा को बदलना है तो हमको क्या करना पड़ता है उसको उसमें बल लगान पड़ता है फार एक्जाम्पल कुछ इस तरह से दे रहा हूं मालग आपने पास एक इलेक्वठान आपने देखा होगा कि फ्री इलेक्डां की बारे में पढ़ा होगा या आगे आप पढ़ के मालग यह सफ स्षार्ड में चलते रहना चाहता है अनन्त काल कि अनंत काल चते रहना चाहता है तक गटira कि अप 따भीatore से बल के कारण है यदिव बल हम ना लगाएं मालों अंतिक्ष में हम चले जाएं कि मालों मंत्रिक्ष में जहां पर गूत्वाकरसर का बल नहीं है औहुत पर पत्थर को सीधा फेक देंगे तो वह अनंत समय तक अनंत लंबा दूरी तक वह चलता रहेगा अपने गती के दिशा में परिवर्तन नहीं करेगा तो यह कहलाता है डारेक्शनल इनर्सिया देट मिन्स कोई गती सिल्पिन जिस दिशा में गती करता है वह उसी दिशा में गती करते रहना चाहता है ठीक है यह क्या कहलाता है उसका दिशा जड़त्व कहलाता ह या direction आप inertia कहलाता है clear तो गती सिल्पीन अपने गती के दिशा में परिवरतन नहीं करता इसे हम गती जड़त्व कहते हैं अब देखो next हमारा जो टापिक है वो है Newton के गती का प्रथम नियम अब जो हमने जड़त्व का नियम पढ़ा उसी जड़त्व के नियम को Newton ने Galilio के नियम के नाम से भी जाना जाता है Galilio ने भी इस पर explanation दिया तो Galilion ला भी है Newton के गती का प्रथम नियम क्या है जो की वास्तों में जड़त्व के नियम के नाम से भी जाना जाता है Newton के गती के प्रथम नियम को हम जड़त्व का नियम भी कहते हैं यहाँ पर लिख देता हूं है जड़त्व का नियम जड़त्व का नियम क्यों कहलाता है क्योंकि अभी तक हमने जो तीन प्रकार का जड़त्व देखा इस्थिर जड़त्व गती जड़त्व और दिशा जड़त्व यह तीनों को जब हम combine करके पढ़ते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं न्यूटन के गती का प्रथम नियम कहते हैं इस पकार से देखो न्यूटन के गती का प्रथम नियम क्या कहता है कि जो वस्तु इस्थिर है वह इस्थिर ही रहेगी न्यूटन ने कहा कि जो वस्तु इस्थिर है वह इस्थिर ही रहेगी और जो वस्तु गतिमान है वह उसी वेक से देखो वेक भी नहीं बतलेगा जो वस्तु गतिमान है वह उसी वेक से उसी दिशा में चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई वाहे बल न लगाया जाए आगे देखो न्यूटन ने रहा है कि बल क्या करता है परिवर्तन का विरोध यह सारी परिवर्तन लाता है जड़त्व परिवर्तन का विरोध करता है और बल परिवर्तन लाता है अब पूरा हमारा ब्रह्मान इसी दोनों पर चल रहा है जड़त्व विरोध करता है बल बोलता है बदल इस पकार से बल चाहती है जब तक कि उस पर कोई वाई है बल न लगाया जाए वाई है बल लगा पर दिशा जड़तों में यदि कोई पिन किसी धिसा में गती सिल है उसको हम बल लगा के दूसरी और मोड़ देते हैं सीधी रेखा में गती करते हैं पिंड को गुरुतपकरसन अपनी और खीच के प्रिथ्वी में गिरा देता है तो दिशा को बदल देता है उसकी तो इस पकार से बल क्या करता है जड़तों में परिवरतन लाता है तो Newton का यह जो नियम है यह नियम बहुत ही बिवहारिक है देखो Newton के नियम इतने easy है ना कोई mathematical calculation प्रथम नियम में कोई गड़िती गड़ना नहीं इसमें और नहीं इसमें कोई ऐसा चीज जिसको आपको प्रूफ करके बहुत ज़्यादा दिखाना पड़े ठीक है उसको concept ही अ मैंने आपको यहां पर बताया और वह example आपको अच्छे से और समझ लेना ठीक है चली अब हम देखते हैं यहां पर समवेग समवेग इसलिए पढ़ा जा रहा है पहले क्योंकि समवेग हम आगे detail में और पढ़ेंगे लेकि समवेग को पहले आपको समझाने का मतलब है कि Newton का दूतिनियम जब हमको पढ़ना होता है Newton का जब हमको दूतिनियम पढ़ना होता है तो Newton की दूतिनियम को पढ़ने से पहले हम समवेग पढ़ते हैं और समवेग के बाद फिर हम आगे और topic को हम आगे continuous करेंगे ठीक है तो यहां पर देखो समवेग समवेग का क्या मतलब है सम समवेग नाम से इसपस्ट है सं से होता है सहती यदि मैं इसको बहुत नाम के बेस पर इसको आपको एस्पेन करूँ तो समवेग दो सब्दो से बना है समवेग ऐसा जिसको हम क्या कर सकते हैं मालूम सं से सहती बहुत लोग इस हिंदी नाम को नहीं भी जानते हैं लेकि नाम को जानना चाहिए सहती और गुडित वेग समवेग का मतलब सहती गुडित वेग और सहती का मतलब क्या होता है द्रभ्यमान उसका दूसरा नाम है सहती का दूसरा नाम है द्रभ्यमान हम द्रभ्यमान के नाम से जादा जानते हैं इसलिए हमको वो इस पकार से समझ में आता है दे किसी भी पिंड के द्रविमान और उसके वेग का गुड़न फल होता है उसको हम क्या कहते हैं समवेग कहते हैं इस पकार से समवेग का सिधा मतलब है किसी भी पिंड के द्रविमान और उसके वेग का गुड़न फल होता है उसको हम क्या कहते हैं समवेग कहते हैं अब इसको हम mathematical पढ़ें इसके और भी से स्थाव पर बात करें तो इसको इस पकार से हम प्रदर्शित करते हैं समवेक को P से प्रदर्शित करते हैं और द्रब एमान को M से और वेक को V से तो P मराबर M into V होता है और यह क्या है एक सदीश रासी है यह ध्यान रखना क्योंकि वेक सदीश रास मातरक लिखें तो द्रब एमान का मातरक क्या होता है किलोग्राम यह केजी हो गया और इसका होता है मीटर पर सेकंड तो मीटर सेकंड इन्वर्स गया तो केजी मीटर सेकंड इन्वर्स क्या होता है समवेक का मातरक होता है क्योंकि द्रब एमान का मातरक किलोग्राम हो गया और वेक का मात्रफ हो गया मीटर पर सेकंड या मीटर सेकंड इन्वर्स यह सब आपको मात्रक मापन पढ़ाते समय बताया गया है चलिए अब हम यहां पर देखें कि सम्वेक जो होता है यह तो केवल इसका समान्य रूप से समय का किस परकार का सिधान्त हम इसके बादों पढ़ेंगे अभी हम सम्वेक पर लिटेल इस्टडी करें क्योंकि सम्वेक के बैस पर ही Newton के नियम को पढ़ा जाता है ठीक है समवेग के बैस पर ही Newton के नियम को पढ़ा जाता है दूति नियम को इसलिए समवेग हम सबसे पहले पढ़ते हैं तो इसके कुछ special case हम पढ़ें यह special case competitive exam में या numericals बनाने में आपको मदद करेंगे जब आप numericals problem solve करेंगे आंकी प्रस्ण हल करेंगे या competitive exam में आप question solve करेंगे तो अब काम आएगा इसलिए कभी भी मैं special case बताऊं किसी फार्मूला पर discuss करूं कुछ notes वगेरा पर बात करूं तो बहुत ध्यान से आपको सुनना है ठीक है चलिए तो इस special case पर हम discuss करें इस special case है क्या तो सबसे पहले हम इसके पहले इस special case पर यह बात करें कि यदी यदी दो पिंड का वेक समान हो पहले तो हम देखें द्रब्यमान यदी दो पिंडों का द्रब्यमान समान हो तो मालो दो पिंड है और दोनों का द्रब्यमान मालो समान है ठीक है दो पिंड जिनके द्रब्यमान समान है तो यहां पर देखो पहले पिंड का जो समवेग होगा, उसको मैं p1 कह दूँ, तो p1 बराबर हो जाएगा m v1 इस पकार से mv1 होगा, क्यों mv1 होगा, क्योंकि दरब इमान समान हवेग उसका अलग है दूसरे पिंड का समवेग पर मैं बात करूँ तो p2 बराबर क्या हो जाएगा m v2 क्योंकि mass दोनों के अलग-अलग है इस पकार से देखो मालो इसमें इसको मैं divide कर दूँ तो that implies इसमें इसको divide करने पर p1 upon p2 equal to अपने को मिलेगा v1 upon v2 क्योंकि mm कर जाएगा और therefore यहां पर हम क्या का सकते हैं कि p proportional to हो जाएगा और प्री प्रपोस्टनल टु भी पी समनुपाती भी का मतलब होता है कि वेग क्या होता है समवेग के समनुपाती होता है अर्थात यदि हमारे पास दो pind है और उनकी विश्यस्ता यह है कि दोनों pind समांद्र वेग अधीक होता है उस pind का समवेग भी अधीक होता है बात में हम समवेग और गती जूर्जा पर संबंद पढ़ेंगे, फिर समवेग और आवेग पर संबंद पढ़ेंगे, तो बहुत सारे physical quantity पर हम अलग-अलग जब relation पढ़ेंगे आगे चलके, तो वो सब हमको समझना होगा, इसलिए अभी से आपको धीरे-धीरे ये सब concept को clear कर चलो, next के सपन देखते हैं, दो पिन्डों का वेग यदि अलग-अलग हो, case number two, यदि दो पिन्डों का वेग समान हो, यदि दो पिन्डों का वेग समान हो, तो उस condition में क्या होगा देखो, तब हम यहाँ पर, p1 बराबर, m1 into v होगा, and p2 equal to, दरब बिमान अलग-अलग है न दोनों का, m2 into v होगा, अब दरब बिमान अलग-अलग उसको लिखने का जोरत नहीं है, ठीक है, यह है, that implies, अब हम क्या करें, इसमें इसको हम divide कर दें, तो p1 upon p2, p1 upon p2 तो v-v cancel out होगा, और हमको मिल जाएगा, m1 upon m2, therefore इसको हम लिख सकते हैं, p proportional to m, p proportional to m, और इसका मतलब यह हुआ, कि समवेंग दरब बिमान के समान उपाती होता है, देखो, यह जो मैं relation यह बनाते जा रहा हूँ, यह सब relation आपको काम आएंगे, जब अपने को तुलना करने के लिए, समवेंग और गती उर्जा पर संबंध एक ऐसा संबंध है, जिसमें से नीट में हमेशा question आया है, और बहुत से competitive ज़्याम उसमें से question आया है, किस पर समवेंग और गती जूर्जा पर, समवेंग और गती जूर्जा पर बहुत ज़्यादा question पूछा जाता है, इसलिए आप हमेशा ध्यान रखना कि समवेंग वगरा का concept आपको बहुत अच्छा हो, तो यह concept क्या कहता है, ध् पढ़ा होगा या पर किसी से सुना होगा, कि मानलो एक कार है, और कार की speed मानलो 100 km पर अवर है, एक कार है और एक train है, और कार और train दोनों की speed का है, 100 km पर अवर है, यहाँ पर मैं छोटा सा figure बना के आपको समझाता हूँ, कि मानलो यह एक कार है, यह कार है, और सपोस यहाँ पर एक train है सपोस्थ यहां पर हमने एक train बनाया यह सपोस्थ एक train है और दोनों का speed equal है इसका भी speed 100 km per hour है और इसका भी speed 100 km per hour है तो दोनों का वेग समान है लेकिन ड्राइवर यदि दोनों को रोकना चाहे तो डोनों को रोकने के लिए अलग अलग बल चाहिए यदि कार को रोकने के लिए 10 न्यूटन का बल चाहिए तो ट्रेन को रोकने के लिए 10 से ज़्यादा न्यूटन का बल चाहिए बराबर बल लगा के दोनों को नहीं रोका जा सकता है क्यों? क्योंकि चूंकि दोनों का वेग तो समान है लेकिन द्रब विमान अलग-अलग होने के करण द्रब विमान ज़ादा होगा उसका समवेग भी ज़ादा होगा मतलब वेक समान होने पर भी जिसका द्रब विमान ज़ादा होता होता है इसलिए भारी पिंड को रोकना कठीन होता है हलके पिंड को रोकना आसान होता है 100 km पर अवर की स्पीट से चलने वाले कार को रोकना आसान है उसका ड्राइवर सडन ब्रेक लगा के कार को रोक सकता है लेकिन 100 km पर अवर की स्पीट से चलने वाले ट्रेन को सडन नहीं रोका जा सकता अचाना कि दिड्राइवर उस पर ब्रेक एप्लाई करेगा तो रुकेगा नहीं और रुकेगा तो दुर घटना हो जाएगा सब डिब बेक के उपर एक चड़ जाएगे अचानक रोखना पासिवल नहीं हो पाएगा तो ऐसा क्यों पासिवल होता है क्योंकि यह कहता है कि equal velocity पर भी जिसका mask ज्यादा होता है उसका momentum ज्यादा होता है उसका Ahmed ज्यादा होता है इस पकार से आप ध्याँ दखना कि यह दोनों समग्न उपातिक समध होता है और तीसरा case यह case clear, समझ में आगए आपको, इस case में कोई problem किसी को, चलिए, तो third condition हम देखें, third condition में यदि दो पिंड का समवेक समान हो तो, अब हम यहाँ पर discuss करते हैं, कि हमारे पास दो पिंड ऐसे हैं, जिनके momentum क्या है constant है, उसका समवेक समान है, उस condition में क्या होगा, उस condition में P equal to M1 V1 पहले पिंड का, और दूसरे पिंड का P equal to M2 V2 होगा, क्योंकि दो पिंड ऐसे हैं, जिनका समवेक तो बराबर है, लेकिन उनका तो दरब विमान और वेक क्या है, अलग अलग है, तो दरब विमान और वेक के अलग अलग होने के कारण, उनका M1 V1 M2 M2 V2 लिखे, लेकिन समवेक बराबर है, तो दोनों की आपस में बराबर सकते हैं, M1 V1 equal to क्या होगा, M2 V2, that implies यहाँ से कैसा relation आता है, M2 को इधर बन, therefore इस बात को हम लिख सकते हैं, M proportional to 1 upon V, देखो यहाँ पर व्यूत्करमानुपातिक संबंध हो गया, अभी तक संबंध होता था, यह व्यूत्करमानुपातिक संबंध हो गया, अब यह संबंध क्या बताता है, कि वेग दरव्यमान के व्यूत्करमानुपाति होता है, यह निलिख सकते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ भैं भी प्रपोसोनल का का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि जिसका दुरब्यमान जदा होता है उसका वेग कम होता है आपने देखा होगा यदि दो किण्ड का संव Magic बराबर हो बना मतलब जो भारी पिंड होता है वो कम वेग से गती करता है मालो आपके पास एक हलका पिंड है और एक भारी पिंड है मालो आपके पास एक लोहे का बाल है और एक रबर का बाल है और दोनों को आप बल लगाओगे तो जिसका द्रब्यमान जादा है वो कम वेग से गती करेगा क्योंकि द्रब् ज्यादा होगा उसका वेलोसिटी कम होगा इस प्रकार से बाद में नियूटन ने समवेक का बल के साथ में रिलेशन बताया जो उनके दूतिनियम के नाम से जाना जाता है वो नियम आज नहीं पढ़ेंगे वो नियम हम कल पढ़ेंगे क्योंकि बड़ा नियम है उसके बहुत स मैंने आपको समवेक बहुत डिटेल में समझाया उसके सभी कंडिसंस आपको बताया मैं समझता हूं कि अगले क्लास में आप समवेक बहुत अच्छे तरीके से त्यार करके आएंगे आपको सब समझ में आ गया होगा तो यहां तक किसी को कोई प्राबलम हो तो एक बार अराम से पढ़िए लेकिन एक बार आपको कोई भी चीज समझ में आया तो इतनी गहराईता समझ में आना चाहिए कि उसके बाद उसके किसी भी कंसेट पर आपको प्राबलम नहीं होना चाहिए हर चीज क्योंकि फिजिस कंप्लीट कंसेट पर बहुत सब्जेक्ट है जब त इस तरह के एक्जांपल मैं आपको बता रहा हूं उसको नेचर में आप देखो वो सब उधाराण आपके प्रकृती में आसपास आपके सराउंडिंग में वो होते रहता है इसलिए आपको सबसे पहले उन घटनाओं को अबजर्व करना है समझना है तो फिर क्या है आप फि नोट्स बना सकते हो नोट्स अपने से भी बना सकते हो जो क्लास में हम पढ़ा रहे हैं उसको आफ्लाइन क्लास की तरह आप नोट करो हम तो आपको परियाप्त टाइम देते हैं हम आपको परियाप्त समय देते हैं इसकी नसाट लेने के लिए भी समय देते हैं तो नोट्स समवेग परिवर्तन की दर Newton ने बताया कि यदि किसी गती सिल पिंड के समवेग में परिवर्तन हो रहा है समवेग में परिवर्तन का मतलब क्या हुआ कि पहले समवेग कुछ और था बाद में समवेग कुछ और हो जाए या तो वृध्धी हो जाए या कमी हो जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन समवेग में परिवर्तन होना चाहिए तो Newton ने बताया कि किसी भी पिंड के समवेग में परिवर्तन की जो दर है दर मतलब समय के सापेक्ष वह उस पिंड पर लगाए गए बल के समनुपाती होता है तथा यह परिवर्तन बल की दिशा में होता है मतलब समवेग में परिवर्तन होगा क्योंकि समवेग सदिस्रासी है तो समवेग में परिवर्तन की जो दिशा होती है वह उसी दिशा में होती है जिस दिशा में बल लगाया जाता है यह कहलाता है Newton का Dithenium Newton की गती का Dithenium और ध्यान दखना Newton की गती का Dithenium बहुत ही जादा important है मतलब इस चेप्टर का सबसे important topic है और आगे चलके आपको यह आगे बहुत काम भी आने को है ठीक है तो यहाँ पर देखो कथन हमने कथन को हमने यहाँ पर बोर्ड में लिखा हुआ है Newton के गती का Dithenium second lap motion कथन क्या करता है कि किसी वस्तू किसी वस्तू के समवेग में परिवर्तन की दर उस पर आरोपित बल के अनुक्रमानुपाती होता है और यह परिवर्तन आरोपित बल की ही दिशा में होता है यह जो परिवर्तन होता है यह बहुत महत्पूर बात है कि यह जो परिवर्तन होता है बल की दिशा में होता है एक बात आप हमेशा ध्यार रखना कोई भी वह ज्यानिक का कथन हो किसी भी scientist का जो statement होता है उसको आपको word to word सब्दसा परिक्षा में लिखना है कभी कभी हम क्या करते हैं कि नियम को समझ के हम उसको अपने सब्दों में explain कर देते हैं वह सही नहीं है क्योंकि हम इसको statement कहते हैं कथन कहते हैं और कथन का मतलब है कि जो वैज्ञानिक के द्वारा दिये गए language में है उसी language में ही हमको उसको लिखना चाहिए इसलिए ध्यान में रखना कथन को सब्दसा याद करो समझो लेकि समझने की बाद सब्दसा याद करो बोर्ड एक्जाम में जब आपको लिखना होता है 11 तो आपको home examination है लेकिन अभी से आपको habit बनाना चाहिए तो बोर्ड एक्जाम में जब आप answer लिखो गए तो किसी भी वैज्यानिक के कथन को परिभासा को इनको पुस्तक की भासा में सब्दसा लिखो तो आपका scoring अच्छा होगा समझने के लिए आप किसी भी तरह समझ सकते हो लेकिन लिखना आपको book के language में चाहिए मार्स स्कोर करने के लिए theory एक्जाम में समझना अलग बात होता है और उन चीजों को एक्जाम में represent करना अलग बात होता है ठीक है चलिए तो अब हम इस कथन को mathematical लिखते हैं mathematical हम इसको दो तरीके से express कर सकते हैं एक तो algebraic फाम में और दूसरा calculus के फाम में तो दोनों तरीके से मैं आपको इसको explain कर रहा हूँ ठीक है सबसे पहले algebraic फाम में हम इसको calculate करते हैं तो यहाँ पर हम माल लेते हैं कि माल लो किसी पिंड का यहाँ पर माल लेते हैं कि माल लो किसी पिंड का वेग माल लो किसी पिंड का द्रभ्यमान इस मालेम तथा वेग क्रमसा भीवन तथा भीटू है इसका मतलब क्या हुआ कि पिंड का द्रभ्यमान तो एम है क्योंकि पिंड का द्रभ्यमान तो नहीं बदलेगा लेकिन उसका वेग अलग अलग है पहला वेग उसका पहला माल लो पहले उसका वेग वेग भीवन है और बाद में उसका वेग भीटू है तो इसलिए सम्वेग इसलिए दि हम पहले पिंड का समवेग लिखें तो P1 बराबर क्या हो जाएगा M into V1 और दूसरे पिंड का समवेग P2 बराबर क्या हो जाएगा M into V2 यह हो जाएगा तो पहले पिंड का समवेग P1 equal to M into V1 और दूसरे का क्या हो जाएगा M into V2 अब न्यूटन ने बोला क्या अपने न्यूटन ने अपने कथन में बोला कि समवेग परिवरतन की दर लगाए गए बलके समवन उपाती होता है तो आगे हम इसको क्या लिख सकते हैं इसलिए न्यूटन के अनुसार अब हम लिख सकते हैं Newton के उनसार समवेग परिवरतन की दर F जो है वह समनुपाती होता है किसके P1-P2 upon T समवेग परिवरतन की दर मतलब प्रारंभिक समवेग रिर अंतिम समवेग रिर प्रारंभिक समवेग भी लिख सकते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता इसको आप P2-P1 या P1-P2 दोनों लि चलो मैं यहाँ पर 2-1 कर देता हूं लेकिन दोनों सही है तो समवेग परिवरतन की दर मतलब समवेग परिवरतन माने P2-P1 और दर मतलब हमने समय का भाग दिया और वो क्या होता है लगाए गए बलके समनुपाती होता है अब इसको आगे हम सिंप्लिफाई करें तो क्या ल कर लिए अब यहाँ पर P1 और P2 कमान भर देते हैं तो यहाँ पर हमने निकाला हुआ है देखो P1 कमान P1 क्या है M into V1 है तो यहाँ पर हम इसको लिख देते हैं P2 कमान पहले लिखना है न तो M into V2 minus M into V1 और अपान क्या हो जाएगा T ऐसा लिख सकते हैं That implies आगे यदि हम इसको लिखना चाहें तो F equal to हो जाएगा K into अब यहाँ पर देखो M को हम कामन कर लिए दोनों में M उभेरिस्ट है तो उसको हमने कामन कर लिया M कामन करने के बाद यहाँ से क्या हो जाएगा V2 minus V1 upon T V2 minus V1 upon T होगा और V2 minus V1 upon T मतलब वेग में परिवर्तन की दर और हमने पढ़ा है पहले चेप्टर में कि वेग परिवर्तन की दर को तौरण कहते हैं इस पकार से इसके वेग में जो परिवर्तन होगा इस पकार से इसके वेग में जो परिवर्तन है और इस वेग परिवर्तन की दर को अंतिम वेग, रिर्ट प्रारंभिक वेग बटे समय तरण होता है तब हम उसको तरण लिख सकते हैं और इस तरह से हमारा फार्मूला क्या हो एगा therefore f equal to k into m into a यह हो जादा f equal to k into m into a जहाँ पर k क्या है? एक बल नियतांग है और newton ने बल नियतांग को इकाई ले लिया newton ने अपने rule में बल नियतांग को इकाई लिया, मतलब उसका मान एक लिया तो यदि हम m के मान को एक ले ले ले, यदि m equal to 1 ले लिया जाए तो उस condition में बल बराबर हो जाएगा द्रब्यमान गुडित त्वरण इस पकार से Newton के द्विती नियम से बल और त्वरण में एक संबन मिलता है जिसको हम f equal to m into a कहते हैं और यहीं से हमको पता चला कि बल बराबर द्रब्यमान गुडित त्वरण होता है अभी हम इस पर बहुत discuss करेंगे लेकिन यह जो मैं अभी आपको बताया यह suppose यह method number first है इसको explain करने का method number first है आप चाहो तो ऐसा explain करो और आप चाहो तो अभी मैं आपको बताता हूँ calculus का method वैसा भी आपको जानना चाहिए क्योंकि देखो आपको calculus पढ़ाया गया है गड़ती आउधारणा में और calculus का बहुत use होता है तो दोनों method से आप जानो और खासकर जब हम numericals बनाते हैं competitive exam के लिए जब हम numericals बनाते हैं तो calculus का method बहुत आसान होता है क्योंकि उससे कम step में value मिल जाता है ठीक है तो यह है देखो newton के उनसार हम लिखेंगे समय परवतन की दर बटे समय इसको del p भी लिखा जा सकता है और इस तरह से बल बराबर दर बिमान गुड़ी तोरण होता है यहाँ तक कोई problem आप इसका skin साट ले सकते हैं अभी आप साथ में notes बनाईए लेकिन बाद में notes आपको provide कराऊंगा application पर अभी तो आप साथ में बनाओ ओके चलिए इसका मैं आपको second method बता हूं by calculus calculus से मैं आपको second method में इसमें बता रहा हूं देखो calculus के help से इसको ज्यादा आसानी से अपन एस्प्लैन कर सकते हैं कैसे question में Newton ने अपने rule में क्या बताया कि बल जो होता है वह समवन उपाती होता है समवेक परिवर्तन की दर तो उसको हम dp upon d लिख सकते हैं क्योंकि आपको मालूम है किसी भी physical quantity का किसी भी भौतिक रासी का परिवर्तन का दर निकालने का मतलब होता है time के respect में उसका differentiation जब हम उस भौतिक रासी का समय के सापेक्ष आउकलन करते हैं तो समय के सापेक्ष आउकलन करने को ही हम दर करते हैं इस पकार से हम क्या का सकते हैं कि समवेक परिवर्तन की जो धर है वह लगाएगा बलके समानुपाति होता है और इस पकार से इसको आगे यदि हम simplify करें तो आगे simplify करने पर हमको क्या मिलेगा देखो यह हो जाएगा f equal 1k का multiplication कर दिया समानुपातिक निक तांका और यह हो जाएगा d upon dt और p को लिख सकते हैं हम m into v यह आपको पता है ऐसा लिख सकते हैं that implies f equal that implies f equal to k into m को हम यह दी बाहर करते हैं तो m बाहर हो जाएगा और यह हो जाएगा dv upon dt यह होगा और that implies f equal k और आपको मालूम है कि dv upon dt माने वेक परिवरतन की दर को हम क्या कहते हैं तो f equal to हो जाएगा k into m into a हो जाएगा और पुना यहाँ पर भी यदि k equal to 1 लिया जाए तब हो जाएगा f equal to m into a इस पकार से बल बराबर होता है द्रब बिमान गुडित त्वरण बल बराबर द्रब बिमान गुडित त्वरण यह होता है और आगे हम अब इसके मात्रक पर discuss करें कि बल बराबर द्रब बिमान गुडित त्वरण होता है और इसका मात्रक newton होता है फिर हम इसकी साहता से 1 Newton को define भी करेंगे तो हम इसके मात्रक पर बात करें तो मात्रक इसका क्या हो जाएगा देखो मात्रक निकालने के लिए F equal to, देखो M क्या है? M का मात्रक kilogram होगा तो M का मात्रक यह हो गया kilogram और इन्टू तोरण का मात्रक होता है meter second inverse square तो इसका जो मात्रक होता है केजी meter inverse second inverse square होता है लेकिन इतने को इतनी पूरी रासी को एक साथ क्या कहा गया? Newton कहा गया इसको हम Newton कहते हैं इस परकार से वास्तों में Newton का नाम Newton के respect पर केजी meter second inverse square को हम एक सब्द में Newton कहते हैं तो हम बल का मात्रक Newton Newton बोलते रहते हैं लेकिन वास्तों में Newton का मतलब यह होता है केजी into meter into second का inverse square यह Newton कहलाता है तो Newton scientist के नाम पर इसके मात्रक को Newton रखा गया और हम इसको N से represent करते हैं पूरा Newton नहीं लिखते हैं साट फाम में N से लिखते हैं जैसे मालो किसी पिंड पर 10 Newton का बल लग रहा हो तो 10 N लिखते हैं ठीक है याद करोगे तो कितने मात्रक को आप याद कर पाओगे इसलिए इनको समझना है इनको पूरा समझने का प्रयास करना है और समझ के ही इसके मात्रक को आपको लिखना है तो समझ के हम वन न्यूटन की मात्रा को कैसे लिख सकते हैं देखो चुंकि हमको यहाँ पर इसका सूत्र पता है कि बल बराबर होता है द्रब्यमान गुरित तौरण यह बराबर होता है द्रब्यमान गुरित तौरण और उसके तोरण को हमने ले लिया 1 meter per second square यह हमने ले लिया उसके तोरण को तो PINDA के द्रब विमान को हमने 1 kg ले लिया यह और उसके तोरण को हमने ले लिया 1 meter per second square अब इस बात को हम यहां पर apply करें तो therefore F equal to ये भी 1, ये भी 1 यह दोनों one हो गया तो one into one यह हो जाएगा one newton अब इस पकार से हम इसको सब्दों में क्या कहेंगे ध्यान से समझना ठीक है देखो one newton बल ध्यान से सुनो एक बार में परिभासा आपको याद हो जाना चाहिए आपको कोशिश करना चाहिए कि मेरे lecture के साथ ही वो चीज आपको तयार हो जाए मतलब आपको फिर रिविजन करने का भी जहुरत मा पड़े इतना ध्यान से उनको समझना है और थोड़ा टेक्निक को पकड़ना है तो मैं क्या बोल रहा हूं one newton एक newton का बल उस बल के बराबर या one newton वह बल है सब्दों का तो कोई limit नहीं है कई तरीके से अ किसी एक किलोग्राम के पिंड को किसी एक किलोग्राम के पिंड को वन मीटर पर सेकंड स्क्वेर से त्वरित करने के लिए आवस्यक होता है one newton बल का वहमान है सुनना ध्यान से one newton बल का वहमान है जो किसी एक किलोग्राम के पिंड में एक मीटर पर सेकंड स्क्वेर के त्वरण उत्पन करने के लिए आवस्यक होता है या जरूरी होता है यह बहुत आसान परिभासा है तो परिच्छम आपको एक newton का पुछेगा तो ऐसे पुछोंगे लिखोंगे और मैं दूसरे तरीके सा उसको बता रहा हूँ एक किलोग्राम के पिंड में देखो जो समझा है वो कई तरीके से बोलेगा एक किलोग्राम के पिंड में एक मीटर पर सेकंड स्क्वेर का त्वरण उत्पन करने के लिए आवस्यक बल की मात्रा को वन न्यूटन कहते हैं उल्टा बोल दिया एक बार मैंने क्या बोला एक न्यूटन बल का वहमान है जो किसी एक किलोग्राम के पिंड में वन मीटर पर सेकंड स्क्वेर त्वराण उत्पर्ण करने के लिए आवस्यक होता है फिर मैं कैसे बोला दुबारा एक किलोग्राम के पिंड में वन मीटर पर सेकंड स्क्वेर का त्वराण उत्पर्ण करने के लिए जितने बल की आवस्यकता होती है उससे हम एक Newton कहते हैं तो इस प्रकार से परिभासा लिखा जा सकता है और जैसे मैं बोल रहा हूँ यदि परिभासाओं को आप उस तरह से समझ गए तो कभी आपको किसी परिभासा को याद नहीं करना पड़ेगा याद करना पड़ेगा केवल फार्मूला आपको सिर्फ यदि यह पता है कि बल बराबर द्रभ इमान गुडित त्वरण यदि आपको सिर्फ यह पता है कि बल बराबर द्रभ इमान गुडित त्वरण तो आप इतने से ही पूरा परिभासा बना सकते हैं तो यह हैं दो तरीका से मैंने आपको इस फार्मूला को बताया बल बराबर दरब इमान गुरी त्वरण को एक मैंने आपको simple algebraic method से बताया यह method number first method number first फिर मैंने बताया आपको second method calculus का method और फिर हमने देखा 1 newton की परिभासा अब इस बल बराबर दरब इमान गुरी त्वरण की सहायता से हम थोड़ा सा भार के concept को भी यहाँ पर समझ लेते हैं हाला कि हम भार का concept आगे चलके और पढ़ेंगी उसको लेकिन यहाँ पर हम एक बार उसको define कर देते हैं कि actual में भार का concept क्या है चलिए तो अब हम बात करते हैं भार पर वेट होता क्या है भार या वेट क्या है भई वेट वजन आपने वाली मसीन पर वेइंग मसीन पर जब आप खड़े हो जाते हैं तो आजकल बहुत तरह के मसीन आते हैं नीडिल वाले भी आते हैं स्प्रिंग वाले और डिजिटल भी आते हैं वह आपका वेट बता देता है कि आप 50 kg हो 60 kg हो आपको बता देते हैं तो आप बोलते हो कि मेरा वेट 60 kg है लेकिन वास्ताओं में आप फिजिस के concept के हिसाब से सोचोगे तो वह आपका वेट नहीं बताता है वह आपका वेट नहीं बताता है वह वास्ताओं में अपना reaction force बताता है कि आपको पर वह कितना reaction force लगा रहा है अभी Newton के 3,000,000 पढ़ेंगे तो आपको उसको मैं एक बार और उसको पीछे जाके फिर एक बार समझाऊंगा ले यहाँ पर एक साधारन त्वरण है लेकिन मान लो यदि जो ये साधारन त्वरण है वह गुरुत्वी त्वरण बन जाए जी बन जाए यदि ए बराबर जी हो तो उस condition में ये जो बल होगा उस बल को फिर हम बल नहीं कहेंगे तब हम इसका नाम बल नहीं रखेंगे उसका डबलू लिखेंगे और डबलू बराबर हो जाएगा एम इंटू जी इस पकार से आप देखो वास्तों में हमारा जो भार होता है यह भार द्रब्यमान गुरुत त्वरण ही होता है लेकिन यह साधारन त्वरण नहों के गुरुत्वी त्वरण होता है कहने का मतलब भार ही क्या है बल है देखो मैंने जब आपको इस चेप्टर को पढ़ाना ही स्टाइट किया तो आप लोगों को याद है मैंने पहला कॉंसेप्ट आपको बल पर पढ़ाया सबसे पहले मैं आपको बल समझाया और बल पढ़ाते समय आपको एक बात बताया मैंने कि फिजिक्स मे बल को सरवाधिक अलग अलग नामों से जाना जाता है फिजिक्स में बल ही एक ऐसी भौतिक रासी है जिसको सबसे ज्यादा अलग अलग नाम से जाना जाता है सीच्वेशन बदलने पर बल का नाम ही बदल जाता है देखों यहां पर बल का दूसरा नाम आप पढ़ लिए भार बल का दूसरा नमा पढ़ लिए भार माने भार भी बल ही है किसी भी पिंड का भार बल ही होता है लेकिन दोनों में क्या डिफरेंस है जब हम बल निकालते हैं तो द्रब इमान के साथ में किसका गुणा होता है त्वरण का गुणा होता है बाकी मैं अभी आपको भार का concept को अभी और continue करूँगा लेकिन ये continue करने से पहले ये continue करने से पहले मैं आपको newtons के third lakh को पढ़ाऊंगा उसके बाद फिर भार में एक बार और पिछे के slide पढ़ाऊंगा ठीक है फिर आप इसको सिर्फ इतना जानो लेकिन यहां पर मैं एक बार और आऊंगा इसलिए मैंने space बना दिया है आपको explain करने के लिए चले अब आगे हम बात करें आवेक पढ़ा अभी हमने समवेक पढ़ा previous class में हमने समवेक पढ़ा समवेक की तरह एक और concept है एक और भोती क्रासी है जिसको हम आवेक कहते हैं और आवेक एक चल में क्या है इंग्लिश में इसको impulse कहते है तो आवेक है क्या सबसे पहले हम देखें इसका mathematical expression आवेक को generally हम J से represent करते हैं आवेक का representation हम J से करते हैं और J equal to होता है F into del T F into del T और यहां पर आप समझ सकते हो F into del T J equal to F into del T होता है जहां पर F क्या है बल है F बल है और del T क्या है समय है लेकिन यह क्या है अल्प समय अंत्राल है यह जो T है उसमें del लगा हुआ है और आपको मालूम है कि जब भी हम किसी physical quantity में del उप्योग करते हैं तो उसका दो अर्थ होता है del लगाने का दो अर्थ होता है या तो वह किसी भौतिक रासी का छोटा part है मतलब differentiate part है अउकलित रूप है उसका या del लगने का मतलब होता है वह एक परिवर्तन सिन वेल्यू है मतलब उसका मान लगातार बदल रहा है तब हम उसमें del लगाते हैं तो del का उपयोग हम physics में किसी भी physical quantity के सामने दो purpose के लिए करते हैं एक तो किसी भौतिक रासी के छोटे मान को बताने के लिए और दूसरा उसमें परिवर्तन हो रहा है उसको बताने के लिए तो यहाँ पर del T क्या है एक अल्प समय अंत्राल है अल्प समय अंत्राल है मतलब बहुत small interval of the time है clear तो आवेक का परिभासा क्या हो जाएगा आवेक का सिधा परिभासा हो जाएगा किसी पिंड पर लगने वाले बल और अल्प समय अंत्राल किसी पिंड पर लगने वाले बल और अल्प समय अंत्राल के गुडन फल को हम आवेक कहते हैं ये बहुत छोटा सा इसका concept है अब हम देखें कि आवेक का क्या role है आवेक का किस तरह से उप्योग होता है आवेक को हम कैसे समझें हैं ये तो हो गया सिर्फ इसकी परिभास है अब इसको हम समझते हैं तो इसको समझने के लिए देखो पहले मैं इसको थोड़ा आपको समझा दूँ इस तरह से therefore यदि हम क्या करें इसको थोड़ा सा और साल्व करें तब हम इसको लिख सकते हैं f equal to j upon del t यह लिख सकते हैं अब यहां से सीधा सीधा आप समझ सकते हो कि del t का बल के साथ में व्यूत्करमान उपातिक संबंध है इसके साथ में जो संबंध है वह व्यूत्करमान उपाति है समय के साथ व्यूत्करमान उपाति संबंध है और समय के साथ व्यूत्करमान उपाति संबंध होने का मतलब है कि जब T का मान बढ़ेगा जब T का मान बढ़ेगा तो निश्चित उसे बल का मान क्या होगा घटेगा मतलब आवेक के concept के हिसाब से यदि किसी पिंड पर लगने वाले बल के समयंतराल को हम बढ़ा दे तो उसमें लगने वाले बल का मान घट जाता है अब इसका क्या मतलब हुआ इसके बहुत से मैं आपको example आपको Delhi Life के बताता हूँ तो फिर आपको समझ में आएगा ये क्या होता है जैसे यहाँ पर मैं आपको बता दूँ फिर ने स्लाइड में आपको यह बता दूँगा क्यों इसके कौन-कौन से example है यहाँ पर सबसे famous example मैं आपको समझाऊं जो आपको practical experience है जो बच्चों को सबसे ज़्यादा practical experience होता है हम कोशिस करते हैं उस तरह के example आपको ज़्यादा बताएं फिजीस में example दो बहुत होते हैं तो cricket तो हर कोई खेलता होगा है कि नहीं हम भारत में रहते हों हिंदुस्तान में रहते हों cricket के बारे में ना जाने या cricket ना खेलें तो यह तो possible ही नहीं है समझ दो ठीक है तो आपने cricket खेला होगा minimum देखा तो होगा तो आपने यह देखा होगा कि जब हम बाल को केज करते हैं cricket में अभी तो हम tennis बाल से खेलते हैं तो ज़्यादा headache नहीं रहता लेकिन जब कार के के बाल से या dews बाल से जब हम cricket खेलते हैं तो जिसमें केज करते समय हाथ में बहुत चोट लगने की संभावना होती है ऐसे बाल की हम बात करें तो आपने देखा होगा कि cricket का खिलाडी जब बाल को केज करता है तो पहले बाल को हाथ में पकड़ के सिधा रोकता नहीं पकड़ को उसको नीचे की और खीशता है इस पकार से खीशता है ठीक है आपने इस तरह से देखा होगा कि suppose इसको imagine कर लो ठीक है ये किसी का हाथ है इस तरह से और ये जब बाल इसमें पहुचता है जब इसमें बाल पहुचता है तो बाल को जब वो केज करता है इस तरह से बाल को केज करते समय वो अपने हाथ को पीछे की और खीशता है जैसे बाल को पकड़ेगा फिर बाल को वो पीछे की और खिर्षता है तो ऐसा हम क्यों करते हैं वैसे बहुत से एक्जामपल हैं लेकिन एक्जामपल से आपको एस्प्लेन कर दूँ तो बाकी सब आपको अपने आप समझ में आ जाएगा ठीक है तो ऐसा करने से होता क्या है देखो आपको मालूम है कि कोई भी पिंड कोई भी गती सिल पिंड जब हमारे हाथ से टकराएगा तो उस पर बल लगाएगा और ये जो बल लगाएगा उससे हमको चोट लगेगी भै कोई गती सिल पिंड आके यदि हमारे हाथ से टकराया तो गती सिल्पिन जब हमारे हाथ से आके टक्राएगा तो निश्चीत रुप से चोट लगेगी हमको तो बल का मान यदि कम से कम हो तो चोट हमको कम से कम लगेगा यदि हाथ में बल कम लगे तो चोट भी कम लगेगा तो देखो यह concept करता है कि यदि डेल टी के मान को हम बढ़ा दें, यदि इसके मान को हम अधिक कर दें, तो निश्चित रुप से बल का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, बल का मान कम हो जाएगा, इस तरह से cricket का खिलारी जब बाल को पकड़ता है, तो हाथ को पीछे इसलि टाइम लगे, बाल को पकड़के वो पीछे लाएगा, तो बाल एका एक ना रुक कर वो थोड़ा टाइम में रुकेगा, इस तरह से जब हाथ को जब यह पीछे करता है, तो डेल टी के मान को क्या करता है, वो अधिक करता है, बढ़ाता है, और जैसे वो डेल टी के मान को ब प्रवाइब करता है हमारे लाइफ पर आगे हम आवे का सम्मेक के साथ में संबंद पढ़ेंगे जैकर फिजिस की किसी भी कांसेट को पढ़ा जाता है तो बहुत इनीशियल स्टेज पेर वह बहुत असान होता है लेकिन जैसे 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 उसका एप्लीकेशन बढ़ते हेंगे और सेटेल Roberts से पूरा कम्यूनिकेशन का सब्सक्राइब कहले दिया नहीं किया था न्यूटन ने तो वास्तों में कोई भी कौंसरफ जब आता है कोई भी कौंसरफ जब आता है छो पढ़ोए जो कौंसर्थ पढ़े जाते हैं वो पढ़ते समय कई बार स्टुएंट मुझसे पूछते हैं कि इतनी छोटी बात इसमें क्या था इसमें कुछ नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है जैसे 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 आप उसके एप्लीकेशन पर जाते जाओगे तो आपको पता चलेगा उसका एप्लीकेशन बहुत इंप पर ही चर्चा कर लूँ मैं देखो आवेक की अवधार्णा के अनुप्रयोग आवेक के अवधार्णा का क्या अनुप्रयोग है हमारे लाइफ में दो-चार मैने यहां पर एस्प्लेन किया हुआ है बाकी आप समझ लोग यहार बहुत सारे आपको बुक्स में ही मिलेंगे पहला तो मैंने लिख गया है क्रिकेट के खेल में गेन लपकते समय खिलाडी अपने हाथ पीछे कर लेता है यह मैंने अभी आपको एस्प्लेन कर दिया कुछ और एस्प्लेन कर देता हूँ दूसरा आप देखो सरकस के कलाकार जाली या मोटे गद्दे पर कूदते हैं ठीक यह दिझें सरकस तो आपने देखा होगा कि जो ऊपर में जूले में जिन लोत दिखाते हैं गया फै को देखे शोले मूला कर दफीर जै और लेते हैं एक राठंड़ को छोड़ के कर दो पकड़ लेते हैं पहुंत रिस्की वरक करते हैं यदि एक बार उनका इमिंग मिसहा पूरा टाइमिंग का खेल होता है आपने देखा होगा तो यदि छूड जाए तो नीचे जमीन पर गिरेंगे और क्या होगा आपको पता है तो इससे बचाने के लिए भले वो गिरते नहीं रेयर आप दा रेयर केस में गिरते होंगे तो नीचे में नेट भी शाके रखते हैं या लास्ट में आपना खेल खतम करने के बाद वो सिड्ही से नहीं उतरते हैं सिधा नेट में जंप कर देते हैं उसको ढहında एक तरह गेम ही हो जाता है उसको ढब करते में इझाने से अरे उतनी उचाय से जंप कर दिया और बहुत अराम से जाली में जंप करनेके बाद वो चलते हुए बाहर निकल जाते हैं, तो net में jump करने सुनको क्यों चोट नहीं लगा, अब आप समझ गया होगे, कि जैसा ही net में jump करते हैं, तो net क्या है, नीचे जाता है, बहुत नीचे जब जाता है, इस तरह से उस आदमी को rest में आने में, तो उसमें जो बल होता है, उसमें reaction force कम लगता है, जिसके कारण उसको चोट कम लगती है, तो एक concept समझने के बाद, बागी को समझने में कोई problem नहीं होता, यह आपको समझ में आ गया होगा, इसके बाद देखो, यह तीसरा example मैंने लिखा है, कुछ उचाई से पक्के फर्स पर कुदने के बजाए रेत पर कुदने पर कम चोट लगती है जैसे मालो हम किसी उचाई पर है या आपने देखा होगा लंबी कुद या उची कुद के खिलाडी जब दौण के आते हैं और जम्प करते हैं उची कुद उसमें आके जम्प करे तो उसमें जब जम्प करेगा तो उसमें जब रेत के अंदर जम्प करेगा तो रेत क्या है अंदर घुसेगा जिसके कारण उसमें बल कम लगेगा उसको चोट कम आएगी तो बहुत सारे चीज आपने इस पर से देखा होगा या एक समान एक्जांपल धियान में आ रहे हैं आपको बता दूं कि हम घर में जब गिलास या चाय अगर पीने के लिए चिनी मिट्टी के कप यूजर करते हैं या कांच का गिलास यूजर करते हैं उसको यदि हम फ्लोर पर गिरा दें अप टाईल पर गिरा दें उसको तो तुरं तूट जाता है लेकिन वही यदि हम यदि 20 ने बैटके चाई पी रहे हैं और यदि कप हमारे से शूट के 20 ने गिर जाये तो कप नई तूटता आपको मालू है क्योंकि गद्दे पर जैसे वो गिरता है तो अंदर की और धस्ता है जिसके कार्ट डेल टी अधिक हो जाता है तो f कम लगता है finally आपको concept यह है कि t का मान जितना कम होगा स्वारी जितना अधिक होगा डेल टी का मान जितना जादा से जादा आप बढ़ाओगे f का मान उतना ही कम से कम होगा जिसके कार्ट डेक्शन फोर्स कम लगता है clear तो यह क्या है आवेक का concept है ओके कोई problem यहाँ तक चली अब हम देखें यहाँ आवेक समवेक प्रमे आवेक समवेक प्रमे क्या था impulse, momentum, theorem यह हम समझ ले आवेक हमने पढ़ा समवेक हमने पढ़ा और आप हम पढ़ते हैं यह दोनों पर सम्बन मैं आपको बता दूँ यह जो theorem है यह बहुत ज्यादा important है जितना भी numerical आवेक से समवेक से रिलेटेड बनाते हैं वो पूरा इसी concept पर बनता है इसलिए इसको इसको बहुत ध्यान से समझना है ठीक है हब देखो चूंकि हमको पता है चूंकि अभी हमने पढ़ा है कि जे बराबर एफ इंटू डेल्टी यह होता है आगे हमको यह दिसाल्व करें तो इसको क्या लिख सकते हैं जे इक्वल टू बल बराबर हो जाएगा द्रब्यमान गुडी त्वरण इंटू डेल्टी यह हो जाएगा आगे हम और साल्व करें तो जे इक्वल टू एम इंटू त्वरण को हम कहा लिख सकते हैं वेक परिवर्तन मतलब डेल्वी अपान डेल्टी और इंटू डेल्टी ऐसा लिखा जाएगा क्योंकि त्वरण बराबर होता है वेक परिवर्तन की दर यह त्वरण है और यह है वेक परिवर्तन की दर तो वेक परिवर्तन की दर हम त्वरण करते हैं इस परकार से यह हो जाएगा आगे जब हम इसको solve करें तो that implies J equal to हो जाएगा M into del T del T cancel out होगा तो del T del T cancel out होने से M into del V होगा अब M into del V क्या होगा? द्रभ्यमान गुरित वेग में परिवर्तन और द्रभ्यमान गुरित वेग में परिवर्तन क्या होता है? आवेग, समवेग होता है तो समवेग डेल भी है तो समवेग में परिवरतन इस पकार से हम सब्दों में क्या कर सकते हैं इसको इस पकार से हम कंसेप्ट को सब्दों में क्या कर सकते हैं तो सब्दों में हम इसको कहेंगे जे तो आवेग है जे आवेग है और ये है समवेग परिवरतन दर नहीं यहाँ पर बहुत से स्टुडेंट कंफ्यूज होते हैं उनको बिल्कूर रटब हो याद रहता है समवेग परिवरतन की दर समवेग परिवरतन की दर यहाँ भी दर लगा देते हैं तो दर नहीं होगा क समवेग परिवर्तन इस परकार से हम क्या कर सकते हैं कि किसी भी पिंड का जो आवेग होता है वह उस पिंड के समवेग में जितना परिवर्तन होता है उसके बराबर होता है कहने का मतलब किसी भी निमेरकल में यदि आपको आवेग निकालने का जवरत पड़े तो आप क्या निकालोगे समवेग में परिवर्तन निकालोगे उसको आवेग कर दोगे ठीक है इस परकार से समवेग में जो परिवर्तन है वह आवेग के बराबर होता है तो यह दोनों में संबंध है यह बहुत इंपोर्टेंट है इसको ध्यान से समझना कि लिए यहां तक कोई प्राब्लम किसी को इसकी साथ ले सकते हैं इसका आप और इसके बाद हम पढ़ेंगे आज के क्लास का हमारा लास्ट लेक्चर और वो है न्यूटन के गती का त्रिती नियम न्यूटन के गती का त्रिती नियम न्यूटन के गती का त्रिती नियम थर्ड ला न्यूटन थर्ड ला प्मोशन ये तो इतना इंपार्टेंट और इतना बयोहरिक नियम है कि इसको कभी स देर इस एक्ल एंड अपोजिट रियक्ष नन हर वी परद्थिक कृया के बराबर तथा विपूरीस परत्थिक क्रिया होती है आप किसी को गाली दोगे तो वो भी आपको गाली देगा मैंने आपको शुरू दिन बोला था कि Newton के नियम जो non living things हैं निर्जीव वस्तु हैं उससे ज़्यादा living things पर apply होते हैं हम लोग पर ज़्यादा apply होते हैं है कि नहीं बोला जाता है ने give respect and take respect सम्मान दोगे तो सम्मान मिलेगा यह Newton का third law है human behavior पर आप जैसा क्रिया करोगे वैसी आपको प्रतिक्रिया मिलेगा ते वस्तुओं पर भी लागू होता है कि कि किसी भी पिंड पर जितना हमबल लगाते हैं उसके opposite direction पर उतना ही वो प्रतिक्रिया देता है और बराबर प्रतिक्रिया देता है ठीक है human behavior में तो प्रतिक्रिया जादा हो सकता है human behavior में और जदा अच्छे से रगता है, प्रतिक्रिया जदा भी हो सकता है, ओसकता है आप किसी को गाली दो, और वो आपको गाली देने के सांसाथ आपकी पिटाइओ भी कर दे, तो प्रतिक्रिया जदा हो गया यहाँ पर, तो human behavior में तो प्रतिक्रिया जादा भी हो सकता है लेकिन निर्जी वस्तुमों पर प्रतिक्रिया जादा नहीं होता इक्वल होता है इसलिए यहाँ पर बराबर सब्द यूज किया Newton ने कि प्रतिक्रिया के बराबर तथ हविप्रित प्रतिक्रिया होती है बहुत सारे एक्जाम पाल मैं आपको समझा दूं जो हर कोई जानता है वो यह है कि सपोज अपने पास इस तरह से एक टेबल रखा हुआ है imagine करो कि हमने यहाँ पर एक टेबल बना लिया ठीक है मेरी पेंटिंग बहुत अच्छी नहीं है लेकिन आप समझ लेना कि यह एक टेबल है ठीक है अब यह टेबल रखा हुआ है suppose जमीन पर यह suppose फ्लोर पर एक टेबल रखा हुआ है ऐसा आप माल लो और इस table पर उपर हमने एक वस्तू रखा हुआ है मालो हमने एक book रखा हुआ है teacher है book ही रख लेते हैं उपर में तो table के उपर हमने एक book रख दिया है कोई वस्तू रख दिया ऐसा अब यहाँ पर देखो यह पहला print है यहाँ पर यह पहला print है यह book और दूसरा पिंड है यह table तो यहाँ पर होता क्या है कि यह अपने भार के रूप पर इस पर क्रियाबल लगाएगा इस पकार से यहाँ पर लगने वाला जो क्रियाबल होगा यह क्रियाबल है तो उसके ठीक विप्रिद्धिसा में इस पर प्रतिक्रियाबल लगेगा इस पकार से अब यहाँ पर यदि मैं क्रियाबल को f12 कह दूँ f12 का मतलब क्या हुआ पहले पिंड के द्वारा दूसरे पर लगाएगा बल पहले पिंड के द्वारा दूसरे पर लगाएगा बल वो f12 होगा तो उपर लगने वाले बल को suppose हमने f21 कह दिया तो यहाँ पर Newton ने बताया कि यह जो f12 है f12 है वह equal होता है minus f21 के इस पकार से f12 equal minus f21 होता है यह कहलाता है Newton का थरला इस पकार से आप समझ सकते हो कि किसी भी पिंड पर किसी की भी पिंड पर लगने वाले क्रिया बलके viprit तथा बराबर प्रतिक्रिया होता है यहाँ पर minus sign इसलिए use किया गया है क्योंकि यह viprit दिसा में लगता है इस पकार से यह होता है बहुत आसान है इसके कुछ daily life में example है जो मैं आपको explain कर दूँ जो बहुत famous example है जैसे मालो अपने पास यह तो आप लोगों ने कभी किया होगा मालो एक कुवा है कुवा आप देखे होकर के पूछना पर सकता है मेरे को तो कई बार मैं student से पूछता हूँ बहुत लोगों ने है ना बोर वेल्स का time है आपने बोर बस देखा है तो कुवा क्या पता आप देखे हो की ने खेर गाओं देहाद पे रहने वाले बच्चे कुवा तो जानते हैं अब यह कुवा है अब इस कुवा से जैसे हम bucket से बाल्टी से पानी निकालते हैं मालो यह एक bucket है उससे हम यह रसी से बंधा हुआ है यहाँ पर पूली लगा हुआ है और यह ऐसा पूली से हम पानी निकालते हैं आपने देखा होगा ऐसा पानी निकालते हैं तो यह इस condition में मालो कोई अब रसी बाल्टी से पानी निकाल रहे कुवे से और आप imagine करो कि अचानक ये रसी टूट जाए तो यहाँ पर जो आदमी उसको खिषते रहता है वो गिर जाता है या मान लो एक रसी को दो लोग पकड़े हो ये बड़ी है एक जामपल बता रहूं आपको यहाँ पर यह क्रियावल है और विप्रित दिशा में क्या है प्रतिक्रियावल है अब जब यह रस्ती टूट जाये तो प्रतिक्रियावल लगना बंध हो जाता है जिसके कारण यह क्रियावल है उसके कारण व्यक्ति का होता है गिर जाता है तो क्रिया की विप्रित तथा बर की ज़ласт किया, तो नूटन के तीनो नियम को हमने पढ़ा हाज का हमारा लेक्चर complete नूटन के तीनो नियम पर बैस था अगला लेक्चर हम समद्कमक्षण का सिधांत राकेट नोधन इसपर वेज़ज़ करें ओके यह बहुत और बहुत interesting chapter है तो इस chapter पर आप समझने के साथ साथ बहुत enjoy कर सकते हो क्योंकि इसके concept आपको society में आपके आस पास अपने environment में देखने को मिलता है इसलिए वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है ठीक है चलिए तो यहाँ तक कोई problem हो किसी को तो बताइए तो कोई problem किसी को रैखिक समवेक संरक्षण का नियम ला आप कंजर्वेशन आप linear momentum ये एक बहुत important टापिक है और इसी पर राकेट नोधन का सिध्धान यही है इसी पर बेस्ध है रैखिक समवेक संरक्षण का नियम ला आप कंजर्वेशन आप linear momentum देखो हमने previous lecture में रैखिक समवेक क्या है पढ़ा है रैखिक समवेक का मतलब होता है P बराबर M into V अब उसके संरक्षण का नियम आपको मालूम है कि किसी भी किसी भी चीज का संरक्षण का मतलब होता है उस उसके मान को नियत बना के रखना जैसे हम बोलते हैं उर्जा संरक्षण का नियम ला आफ कंजर्वेशन आफ इनरजी तो उर्जा संरक्षण का मतलब क्या होता है उर्जा संरक्षित है यह क्या कहलाता है उसी तरह से समवेक संरक्षण का मतलब समवेक संरक्षित है नियत है constant है तो किस तरह से होता है देखो यह rule कहता है यह concept कहता है कि यदि हम किसी पिंड पर जो वाहबल लगाते हैं वो यदि सुन्य हो यदि वाहबल यदि किसी पिंड पर लगाया गया वाहबल f का मान 0 हो यदि किसी पिंड पर लगाया गया वाहबल का मान यदि सुन्य हो तो उस condition में उसका जो समवेग होता है तो उसका जो समवेग होता है वह नियत होता है यह कहलाता है रेखिक समवेग संरख्षाण का नियम कहने का मतलब यह कि किसी भी पिंड पर लगाया गया किसी भी पिंड पर लगाया गया यदि वाहे बाद सुन्य हो तो वह उस पिंड का समवेक सदेव नियत रहता है यह कहलाता है समवेक सनरक्षण का नियम अब हम इसको करते हैं प्रूफ इसका प्रमाड मतलब इसको प्रूफ करें कि किस तरह से हम रैखिक सम्वेग संरक्षण के नियम को प्रूफ कर सकते हैं तो किस पकार से इसको प्रूफ किया जा सकते हैं देखो रैखिक सम्वेग संरक्षण और या सम्वेग और बल की बीच में जो नियम दिया गया वो Newton का दूतिनियम है Newton के दूतिनियम है हमें पढ़ा है कि समवेग परिवर्तन की दर लगाएगा बल के समवन उपाती होता है मतलब समवेग और बल की बीच में जो सम्बंध है ये Newton के दूतिनियम से हमको पता चलता है तो चूँकि यहाँ पर हम लिख सकते हैं मैं calculus के method से इसको proof कर रहा हूँ चूँकि हमको पता है कि f equal to होता है dp upon dt ये मैंने आपको बताया था कि समवेग परिवर्तन की जो दर है वो बल के समवन उपाती होता है और यदि हम क्या करें बल को नियत ले लें यदि हम बल को बल नियत ले लें तो बल नियत लेने पर f equal to dpy dt हो जाएगा इस तरह से f equal to dpy dt होगा अब यदि हम यहाँ पर f को 0 ले लें यदि हम f को 0 ले लें तो naturally उस condition में f को 0 लेने पर ये हो जाएगा dp upon dt equal to 0 इस तरह से dp upon dt 0 हो जाएगा और हमको calculus से पता है कि किसी भी constant का differentiation ही 0 होता है हम ये बात calculus से जानते हैं अवकलन से कि चूंकि हमको पता है dc by dx equal to होता है 0 मतलब किसी भी नियत रासी का किसी भी constant value का जो differentiation है वो 0 होता है या ultram क्या कर सकते हैं यदि किसी का differentiation 0 हो रहा है तो वह रासी क्या होती है नियत होती है constant होता है इस प्रकार से यहाँ पर देखो कि चुकि P का differentiation 0 हो रहा है तो naturally P क्या हो जाएगा एक constant हो जाएगा इस तरह से P को हम क्या कहा सकते है constant quantity कहते है नियत कहा सकते है यह हमारा proof हो गया इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यदि किसी पिणे पर लगाया गया वाय है बल कमान सुन्य हो तो उसका जो समवेग है वह नियत होता है बल कमान यदि सुन्य हो तो समवेग नियत होता है यह कहलाता है रेखिक समय सनरख्षण का सिध्धान ठीक है तो यहां तक आप एक बार समझो एक बार इसका स्कीन साटलो अब इसको हम दो कर्ण निकाय, तीन कर्ण निकाय एन कर्ण निकाय के लिए इसको प्रूफ करेंगे अब यहाँ पर हमने जो रेखी समय सरशन का सिधान जो लिखा है यह क्या है एक कर निकाय के लिए है यह एक कर निकाय के लिए मतलब हमने एक पार्टिकल के लिए उसको लिखा है अब हम इसको देखते हैं दो कर निकाय के लिए देखो 2 कंडिकाय के लिए मतलब अभी हमने देखा कि हमारे पास एक पार्टिकल है सिंगल पार्टिकल है सपोज अपने पास two particles है तो two particles के लिए सपोज एक का समवेक p1 है मानलों एक कंड का समवेक p1 है और दूसरे कंड का समवेक या है? p2 है बहुत आसान है बिल्कुल उसी तरह से इसको भी लिखा जा सकता है तो therefore इसको Newton के नियम से लिख सकते हैं D by dt आप P1 प्लस P2 equal to F मने कुल समवेग हो जाएगा P1 प्लस P2 और equal to F इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों कड का जोट कुल समवेग है उसका जो परिवर्तन की दर है समवेग परिवर्तन की दर वह बलके बराबर होगा अब चूंकि यहाँ पर भी हम क्या करेंगे F के मान को 0 रखेंगे यदि F equal to 0 तो उस condition में हम क्या लिख सकते हैं D by DT आप P1 plus P2 equal to 0 और जब यह 0 हो जाएगा तो therefore इसको हम लिख सकते हैं P1 plus P2 equal to constant इस तरह से हमको पता चलता है कि P1 plus P2 equal to constant मतलब यह सिधान दो कर निकाय के लिए भी सत्य होता है इसी तरह से 3 कर निकाय के लिए 4 कर निकाय के लिए और N कर निकाय के लिए भी यह सत्य होता है तो इस concept को ध्यान रखना किया कितने भी particle system के लिए सत्य होता है इसको भी हम इस तरह से represent कर सकते हैं मानलों हम ले लिख लिए N कर निकाय के लिए N कर निकाय के लिए तो suppose n कर निकाय के लिए हमारे पास जो particles है उनका सब को समवेग क्या है एक particle का P1 समवेग है एक का P2 है एक का P3 है एक का P4 है एंड सो आन इस पकार से Pn मतलब हमारे पास n particle system है और सभी n particle system का जो समवेग है वो P1, P2, P3, P4 एंड सो आन Pn है तो therefore इसको हम क्या लिख सकते हैं Newton के दितिनियम से dy dt आप P1 प्लस P2 प्लस P3 प्लस एंड सो आन Pn एक्वेग टू F तो समवेग परिवरतन की दर इस पकार से बल के बराबर हो जाएगा अब फिर यहाँ पर हम apply कर दें यदि F कमान क्या हो 0 हो तो उस condition में dy dt आप P1 प्लस P2 प्लस एंड सो आन Pn एक्वेग टू यह 0 हो जाएगा और चू कि इनका सब का अवक्वलन सुननी हो रहा है तो therefore last में हम क्या लिख सकते हैं कि यह सब नियत होगा प्लस P2 प्लस P3 प्लस एंड सो आन Pn इक्वल टू कांस्टेंट हो जाएगा इस पकार से कई तरीके से इसको प्रूफ किया जा सकता है कहने का मतलब यह है कि समवेख रक्षण का सिधान के वाल एक कर के लिए लागू नहीं होता वह दो कर निकाय तीन कर निकाय और बहूं से पार्टिकाल पार्टिसिपिट कर रहें बहूं सारे पार्टिकल जैसे यहां पर क्ण को कहता है कि चाहे कण कितने भी हो यह दि उसमें लगाए गए वाहे सुन्य हो तो पूरे कणं का समवेख क्या होता है नियत होता क्लियर यह कहलाता है समय सालक्षण का सिध्धान्थ क्लियर इसका भी स्किन साथ ले लो या एक बार नोट डाउन कर लो आप देखो ध्यान से समझों इसको चलिए आगे करें फिर हो गया हम ओके हमने अपने एप्लिकेशन पर जो कोर्स लाया है स्रिजन 2.0 निट 2024 के लिए आप अभी से 11 क्लास से ही जवाइन कर सकते हैं क्योंकि हम वहाँ पर बिल्कुल बैसिक से आपको पढ़ाएंगे 11 क्लास के सिलेबस से स्टार्ट करेंगे तो from very beginning बहुत पहले से आप IATJ या निट के preparation के लिए तैयार हो सकते हैं वो एक सही समय है क्योंकि 11 या 12 की पढ़ाई करते करते हमको पढ़ाई स्टार्ट कर देना चाहिए तो फिर बाद में proper prepare हो पाता है वो चलिए, next topic हम पढ़े है रैखिक समवे संरक्षण के नियम के अनुप्रयोग यहाँ पर हम कुछ उसके applications पढ़ते हैं कि वास्तों में रैखिक समवे संरक्षण का जो नियम है वो किस तरह से applicable होता है हमारे life में तो कुछ example हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं जिसमें से एक बहुत important example है और यह हमने यहाँ पर नीचे में लिखा हुआ है बंदुक का प्रतिछिप्त वेग या recoil velocity आप गन इसमें से बहुत बार question भी पूछा जाता है इसमें से numericals question भी पूछा जाते हैं और यह एक बहुत important concept है अब यहाँ पर हम समझते हैं कि recoil velocity होता क्या है वास्ताव में प्रतिछिप्त इसका वेग होता क्या है जिसको हम प्रतिछिप्त वेग बोलते हैं हिंदी में और इंगलिश में बोलते हैं recall velocity clear तो यह होता क्या है देखो यहाँ पर मैं एक सांकेतिक रूप से एक बंदुक बना देता हूँ यह सांकेतिक रूप से ही मैं यहाँ पर बना रहा हूँ इसको suppose यह कोई बंदुक आप इसको समझ लो और यह उसकी नली है यह कोई बंदुक है suppose अब यहाँ पर सांकेतिक बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए बंदुक का जो total दर भिमान है वो capital aim है और इसके अंदर जो bullet है bullet मतलब गोली इसके अंदर जो गोली है suppose यह जो मैं बना रहा हूँ उसको आप गोली समझ लो और इस गोली का अंदर भिमान इस माले में अब जैसे ही इस बंदुक से bullet fire किया जाता है तो suppose यह bullet इस माल भी वेक से आगे गती करता है भी वेक से गती करता है जिसके करण बंदुक चलाने वाले को जटके का हिसास होता है ऐसा आपने सूना होगा या देखा होगा या महसूस भी क्या होगा इस पकार से जब हम gun से fire करते हैं तो gun fire करने वाले को पीछे की और जटका लगता है क्यों इस वेलसिटी के करण और यही जो capital भी मैंने वेलसिटी लिखा है वो क्या है इसका प्रतिछिप्तवेग है यही recoil velocity है मतलब gun चलाते समय गन पीछे की और जो गती करता है हम उसको उसका recoil velocity बोलते हैं प्रतिछिप्तवेग बोलते हैं अब यहाँ पर देखो कि समय सरशण का सिधान यहाँ पर कैसे काम करता है यहाँ पर two particle system है कैसे two particle system है एक गती करने वाला particle bullet है गोली है और दूसरा गती करने वाला जो particle है वो क्या है gun है तो दो चीज़ यहाँ पर गती कर रहा है तो यह two particle system है और total system का जो समवेग है वो constant होगा that means जितना समवेग bullet का होगा उतना समवेग गोली का भी होगा और कुल मिला के समवेग यहाँ पर क्या होगा? नियत होगा तो therefore यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं? दोनों का समवेग कुल समवेग 0 हो जाएगा तो यहाँ पर समवेग समरचण के सिधान समलिक सकते हैं capital M capital V plus small M small V equal to 0 अब हमको यहाँ पर recall velocity निकालना है प्रतिशिप्त बेग निकालना है जो कि capital V है तो capital V equal to यहाँ इसको मुधर transfer कर दें तो minus M V minus M V अपन क्या हो जाएगा? यह capital M हो जाएगा इस पकार से देखो कि इसका जो वेग होगा इसका जो recall velocity होता है वो इतना होता है इतने वेग से बंदूग पीछे की और गती करेगा यहाँ पर निर्ची ने बताता है कि उसके वेग की दिसा क्या होगा? विप्रित होगा मतब जैसे ही हम क्या करेंगे? फायर करेंगे तो बंदूग पीछे की और गती करेगा इसी काराण आपने बचपन में science में पढ़ा होगा कि बंदूग बनाने के लिए हम बंदूग का पीछे का हिस्सा जो होता है जिसको बट कहा जाता है बंदूग के पीछे के हिस्से को बट कहा जाता है तो बंदूग के पीछे का जो हिस्सा होता है उसको भारी बनाया जाता है उसको वजनी बनाया जाता है तो ऐसा करने से फाइदा क्या होता है देखो जब हम Capital M के मान को बढ़ाएंगे तो इस सुत्र से देखो कि जब Capital M के मान को हम बढ़ाएंगे तो वी कमान घटेगा जैसे जैसे बंदूप को वजनी बनाएंगे, भारी बनाएंगे, मतलब हम केपिटाल M के मान को बढ़ाएंगे तो उसके मान को बढ़ाने पर चूँक इसके साथ में विद्करमान उपातिक संबंध है इसलिए क्या होगा? V का मान घटेगा तो M कमान को बढ़ाने पर भी कमान घटता है इस पकार से बंदूप को जितना भारी बनाएंगे, हम वजनी बनाएंगे उसको पिछे की और जटका उतना ही कम लगेगा मतलब उसका जो रिकॉयल वेलसिटी है, वो उतना ही कम होगा इसलिए आपने देखा होगा कि जब गन को डिजाइन किया जाता है जब बंदूप बनाया जाता है तो पीछे वाले हिस्से को भारी बनते है क्योंकि ऐसा करने से क्या होता है? गन चलाने वाले को पीछे की और कम जटका लगता है ठीक है तो इसका कारण है और यह इसका फर्मूला है जिसको आपको याद भी रखना इसको नोट करिये क्या होता है और इसका फर्मूला क्या होता है यां बंदूक का पीछे कहीं साभारी बनाए जाता है क्यों तो आंसर यही दोगे đ चलिए मैं इस्क्रीन से हटता हूं आप इसका साथ लेलो चलिए एक और एक्जामपल देखें फिर इसका एक और एक्जामपल देखते हैं यह है जब व्यक्ति नाव से किनारे पर कूदता है तो नाव पीछे की और हटने लगती है आपने ये देखा होगा आपने कभी जील में कहीं बोटिंग किया होगा या लकडी का छोटा मोटा नाव या बोट जो क्या है जील वगर हमें बोटिंग के लिए पैडल वाले जो बोट होते हैं उसमें आपने कभी बोटिंग किया होगा तो आपने ध्यान दिया होगा कि जैसे क्या करते हैं हम बोट से बाहर जंप करते हैं जैसे हम बोट से बाहर जंप करते हैं तो बोट से बाहर जंप करने पर नाव आगे की और खिसकने लगता है हम जंप नहीं कर पाते हैं आपने सायद ऐसा अनभव किया होगा मैं यहाँ पर कुछ figure बना के आपको उसको समझा रहा हूँ यह suppose यह यह जल है और इसमें मालवा एक नाव है यह suppose एक नाव है और इसमें कोई आदमी खड़ा है suppose यहाँ पर यह कोई आदमी खड़ा है यह अब क्या होगा जैसे ही यह jump करना चाहेगा तो जैसे ही jump करने के लिए क्या करेगा यह इस पर बल लगाएगा इस दिशा में बल लगाएगा तो जैसे ही इस दिशा में बल लगाता है तो प्रतिक्रिया के कारण नाव पर इस दिशा में बल लगता है reaction force और जिसके कारण उस प्रतिक्रिया बल से नाउ आगे क्यों खिसक जाता है actual में होता क्या है कि जब भी हम क्या होता है किसी भी पिंड पर बल लगाते है तो प्रतिक्रिया बल होता है Newton ने अपने थर्डा में बताया था और यदि उस प्रतिक्रिया बल में work हो जाए यदि कार ने हो जाए तो फिर हम आगे नहीं चल पाएंगे वहां फिसाल जाएंगे समझ लो तो जैसे ही यह आदमी इधर जम्प करना चाहता है तो यह नाओ इधर खिसंग जाता है इस दिसा में फिर हो कभी जम्प ही नहीं कर पाएगा इसलिए आपने देखा होगा कि जैसे ही हम बोटिंग करके किनारे आते हैं तो जो बोट में होता है जो नावी क्या करता है नाओ को किनारे लकडी का खुटा बंधा होता है लकडी का डंडा उससे बान देता है या पकड के रखता है और बाहर जंप करो बोलता है ऐसा आपने देखा होगा हमने तो बहुत बार experience किया है क्यों पकड के रखता है वो क्योंकि जैसे ही आप जंप करोगे तो आपके जंप के कारण जो बल लगता है उसके करान प्रतिक्रियावल लगेगा और यह प्रतिक्रियावल का करता है नाव को पीछे ढखेल देता है जैसे आप जम्प करना चाहोगे नाव पीछे चला जाएगा फिर जैसे आप जम्प करना चाहोगे फिर नाव पीछे चला जाएगा इस पकार से आप jump ही नहीं कर पाओगे तो नाव को पकड़ के रखना पड़ता है ऐसा कितने लोगों ने experience किया है बताईए ऐसा कितने लोगों ने अनभाव किया है कितने लोगों ने अनभाव किया इस तरह से और नहीं किया है तब करके देखना नाव वाले को बोलना कि भाई नाव को मत पकड मेरे को जम्प करना है अभिनाय ने भी किया है बहुत लोगों ने किया है नेच्रली ऐसा होता है और आप नाव वाले को बोलो कि भाई उसको रसी से बांग के मत रहा कि आप पकड़ मत में जंप करना चाहता हूं तो हसेगा बोलेगा कैसा है ये ऐसे तुम जंप नहीं कर पाओगे बोलेगा है ना मैंने एक दो बार ऐसा करके देखा है जंप करने का कोशिस किया नाव पर क्योंकि अपन ये सब पढ़ाते रहाते तो थोड़ा एस्परिमेंटल भी एप्रोच का मन होता है कि पता तो चले कि जो पढ़ रहा है वो बिहेवियर में सही होता है कि नहीं करके ठीक है नाव में डर लगता है नाव में उसको डर लगता है जिसको तैरना नहीं आता चलिए अब मैं आपको यहाँ पर एस्प्लेइन कर दूँ लेकिन आज मैं rocket का आपको introduction दे रहूं मैं आज मैं आपको rocket का introduction दे रहू। राकेट होता क्या है। देखो हमारा एक और chapter आएगा। यह हम Пर पूरा हंडेट परसेंट आप से discuss नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, काराण सुन लो। अब ही आगे हमारा एक चेप्टर आएगा गुरूत्वा करसंड के बाद उस चेप्टर का नाम होगा उपग्रहों की गती मोसनाफ सेटेलाइट और सेटेलाइट के चेप्टर में राकेट का पूर्णता ही यूज होगा तो वास्ता में राकेट को पढ़ने का मज़ा फिर लेकिन इस क्लास में मैं उस पर डिसकस करूंगा तो मज़ा नहीं आएगा क्यों क्यों कि यहां पर हमको सिर्फ राकेट के बारे में पढ़ना है पूरे सेटेलाइट के बारे में नहीं पढ़ना है तो उस क्लास में मैं आपको याद दिलाऊंगा दुबारा राकेट के बार क्यों बनाए गया राकेट आपके कमेंट्स मैं आपके चेट पढ़ रहा हूं बताइए कौन बताएगा कि राकेट क्यों बनाए गया कि अंतरिक्ष में जाने के लिए अभी नहीं ठीक और दूसरे ग्रहों पर जाने के लिए अच्छा और उन्वर्स टेबल के लिए ठीक है बहुत तरह का कन्फुजन है आप लोगों के दिमाग में नेच्रली रहता है एक्ट्वल में सेटेलाइट का उप्योग अंतरिक्ष में जाने के लिए नहीं करते हैं राकेट से अंतरिक्ष में नहीं जाते हैं राकेट में कोई मानव नहीं जाता कोई मनुस्य नहीं जाता राकेट वास्तों में मानों को लेके जाने का डिवाइज नहीं है मानों जिसमें जाते हैं उसको हम इसपेस सटल कहते हैं उसको अंत्रिक्स हियान कहा जाता है इंगलिज में बोलते हैं इसपेस सटल राकेट का एक मात्र परपस है सेटेलाइट को लांच करना मतलब satellite को प्रिथ्वी से लेके जाना और प्रिथ्वी के चारों तरब उसको अपने orbital पर इस्थापित करना ये rocket का काम होता है सभावी कुरूप से मैंने बहुत सी student में देखा है कि उनके दिमाग में rocket और space shuttle के बीच का जो difference है वो clear नहीं रहता ज्यादा तर लोग समझते हैं कि rocket भी होई चीज है इसपे shuttle भी होई चीज है भई ऐसा नहीं है rocket का single use होता है rocket एक बार हम use करते हैं और वो हमेशा के लिए समाप्ष हो जाता है एक बार use करके जैसे दिवाली का rocket दिवाली के rocket को जलाया उड़ा उपर जाके फटा जो भी हुआ और खतम कहानी लेकिन अंत्रिक्स यान जो होता है space shuttle जो होता है जिसमें वह ज्यानिक बड़ के जाते हैं वह हमारे flight की तरह ही होता है वह हमारे इंट्राइस टापिक पर तो मैं आपको उस चेप्टर में एक या दो लेक्चर सीलेबस से हटके आपको पूरे उसका टेक्ना राजी समझा दूँगा लेकिन अभी नहीं अभी सिर्फ मैंने बोला ना कि मैं भी सिर्फ राकेट पर बात कर रहा हूं आपसे अभी बताऊंग का राकेट हम लोग यूज करते हैं देखो अभी हमारा देश राकेट टेकना या दी पर दुनिया के सबसेड़ी सरसेस्ट देशों में सामिल है कई मामलों में तो हम दुनिया में से हमारा जो इस्पेस रिशर्ज Center है जिसको हम इसरो कहते हैं यह सब के बारे मैं मैं आपको उस चेप्टर में बताऊंगा आगे एक्चल में राकेट पढ़ाते समय मेरे को थोड़ा सा वह मसूस होते रहता है कमी कि मैं पूरी बात नहीं बता पा रहा हूं लेकिन यहां बता भी नहीं पा रहा हूं दिमाग में बात आ भी रही है उसको रोखना पढ़ रहा है क्योंकि के मैं आपको डिलीवर करूंगा सेटेलाइट वाले चेप्टर में तो दोनों का बहुत जादा रिलेशन है यहां पर चू कि हम समवेख संरक्षण का सिधान पर रहे हैं इसलिए हमको यहां पर राकेट को समझना होता है फिर भी मैं इसको आपको दो क्लास में कंप्रीट करू आँधेंगे, और तो इस इस रो जो होता है इंडियान स्पेस रिसर्च और्कनाइजेशन जिस से हम क्या करते हैं एस यह सुना होगा फिर नाम सुन ces Smack और पिर आपने नाम सुना होगा फिर प्ने नाम तो आनिंग है nslv यह सब क्या है सेटलाइटर लांच वही अक lihat देखो यहाँ पर ल्व-ल्व लिख समय यह लांचिंग विकटल अल्व-ल्व का मतलब लांचिंग विकटल मतलब होता है सता हीं हैं वहन विकल लांचिंग मतलब गलny जैसे पहुंचाए जाए ज है लग अलग टाइप का राकेट यूज किया जाता है जिस तरह के सेटेलाइट को इस्थापित करना है कख्छा में उस परपस के लिए अलग टाइप से राकेट डिजाइन किया जाता है तो यहां पर देखो जी एस लगी जी एस लगी का फूल फार्म है जियो स्टेशनरी सेटेलाइट लांच विकर जिसको सिंक्रोन सेटेलाइट भी कहते हैं जीओ स्टेशनरी मतलब हिंदी बहु इस्थाई लीड़ा या तुल्यकार उगरा इसलिए मैं आपको बार बार बता रहा हूं यह टापिक अपको पूरा समझ में आएगा, सेटलाइट के चेप्टर में, यहां तो हम सिर्फ राकेट पर बात कर रहे हैं, तो जियो स्टेस्नरी सेटलाइट को लांच करने के लिए, जिस तरह का राकेट डिजाइन किया जाता है, बनाया जाता है, उसको हम GSLV कहते हैं फिर PSLV का मतलब होता है Polar Satellite Launch Vehicle Polar Satellite जो Polar Satellite होते हैं जो अलग परपस के लिए बनाया जाते हैं तो वो क्या होता है Polar Satellite Launch Vehicle होता है अभी latest हमारे देश ने रिसेंटली अभी साल भर पहले करें 6-7 महना पहले एक नया सेटलाइट लांच किया पहले ये दोनों तो चलते थे SSLV SSLV का मतलब है Small Satellite Launch Vehicle अभी भारत ने क्या किया हमारे इसरो ने क्या किया Small Satellite मतलब छोटे-छोटे सेटलाइट को लांच करने के लिए एक अलग विकल बनाया गया जिसको हम Small Satellite लांच विकल करते हैं सब के बारे में मैं आपको सेटलाइट के चेप्टर में डीटेल में समझाऊंगा उस चेप्टर में हम इसके बारे में डीटेल में बात करेंगे आपसे सिलेबस से भी हटके थोड़ा एक दो दिन बात करेंगे फार जालना लेज़ तो यह कहलाता है Small Satellite Lance विकल और यह future planning है यह future की planning है भी हुआ नहीं है और इसको क्या बोलते हैं Nano Satellite Lance विकल इसमाल से भी छोटा Nano मतलब बहुँच छोटा तो उसके बाद भारत की planning है कि भविशियम में हम बहुँच छोटे-छोटे सेटेलाइट क्यों छोटे-छोटे सेटेलाइट पहले एक सेटेलाइट छोड़ दिया जाता था और वो सारा काम करता था उसी से Communication का सिस्टम अभी आप मेरे को क्यों पढ़ पा रहे हो Live आप मेरे को सेटेलाइट के कारण ही लाइब पढ़ पा रहे हो यदि हमारे पास सेटेलाइट सिस्टम नहीं होता यदि हमारे पास Communication का सिस्टम नहीं होता संचार प्रणारी नहीं होती तो आप मुझे इस तरह से Live नहीं पढ़ पाते तो इस satellite के थुरू होता है वो जी वो इस सेटेलाइट के थुरू मैं आपको इस तरह से पढ़ा पा रहा हूँ तो अब भी पहले क्या होता था एक satellite launch करके सब तरह का काम उसी satellite से लिया जाता था लेकिन अब क्या हो रहा है जैसे जैसे साइन्स टेकनलाजी और हमारा सिस्टम बहुत एडवांस होते जा रहा है तो अलग-अलग परिपस के लिए जैसे कुछ दिनों पहले एजुसेट छोड़ा गया था जो एजुकेसनल सेटेलाइट है जिसका काम सिर्फ है एजुकेसन के सिस्टम के लिए है तो अलग-अलग परिपस के लिए अब अलग-अलग सेटेलाइट छोड़े जा रहे है तो इस तरह से छोटे-छोटे सेटेलाइट छोड़े जाएंगे इसको बोलेंगे अपन नैने सेटेलाइट लांस भी कर पहले कुछ वरसों पहले हम खुद अपने सेटलाइट को अधर कंट्रीज के राकेट के थू में के help से छोड़ा करते थे खासकर हम रसिया के help से छोड़ा करते थे पहला सेटलाइट जो छोड़ा गया आरिय भर्ड जिसका नाम था 1975 में वो उसी तरह से उसके help से छोड़ा गया लेकिन अब भारत पूर्ण रुप से इसने क्या है आत्मनिर्भर है ठीक है बहुत से वज्यानिकों विशेष का डाक्टर एपीजी अब्दूल कलाम जी के बहुत महनत और उनके पूरे टीम के प्रयास से अब भारत पूर्ण तह सेट लाइट लांच करने के लिए आत्मनिर्भर है इसका सबसे महत्तपूर्ण पार्ट होता था क्रायोजेनिक इंजन अब भारत क्रायोजेनिक इंजन भी स्वयं बनाता है पहले हम इसके लिए फारें कंट्री पर विदेशों पर डिपेंड होते थे बहुत लंबी बड़ी कहा करने के लिए एक विशेश प्रकार का इंजन का जूरत पड़ता है जिसको हम क्रायोजेनिक इंजन पर भी काम करता है समाने इंजन निगेटिव टेंपरेचर पर काम नहीं करता है आपने देखा होगा कि ठंड की दिन आते हैं था हमारे कार स्टार्ट करने में प्राबलम हो एरिया जहां पर बहुत आइस फार्मेशन हो जाता है बहुत निगेटिव टेंपरेचर चला जाता है वहां पर कार को स्टार्ट करना मुश्किल हो जाता है क्यों निगेटिव टेंपरेचर पर इंजन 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 है जो बहुत कम टेंपरेचर पर भी काम करता है और इस को राकेट में यूज किया जाता है जो पहले भारत नहीं बना पाता था और उसकी बड़ी लंबी कहानी उस पर बात करूं तो एक घंड़ा सिर्फ उसी पर होगा फिला सिर्फ आप यह जान लो कि कलाम जी के विशेस महनस से प्रयास से पूरी उनकी टीम के वर्क से क्रायोजे वो इतना एडवांस है कि आज यदि प्लाइनिंग किया जाए किसी नए सेटेलाइट के लिए नए राकेट के लिए तो विदी ने सिक्स मन्द बलकि और उससे पहले तीन महना चार महने में वो तायार हो जाता है इतना फास्ट और इतना एडवांस है और इकानामिकल भी है और जो इस पेस रिसर्च है जैसे नासा है अमेरिका का नासा है उनसे भी ज़्यादा फास्ट है और इकानामिक भी है मतलब कम कास्ट पर इसलिए दुनिया के बहुत से देश वो हमारे सेटेलाइट से अपना सेटेलाइट लांच करना चाहते हैं क्योंकि अपने खुद के खड़ से जब लांच करते हैं तो वह महंगा होता है बजाए हमारे राकेट के थ्रू में करते हैं इसलिए आपने देखा होगा कि अब भारत क्या है अपने एक राकेट से बहुत से सेटेलाइट लांच करता है जो अलग-अलग कंट्री के होते हमारा इतना कि छमता नहीं है जिनके पास वो टेक्निक नहीं है या जिनका जो टेक्नलाजी बहुत महंगा है वो हमारे राकेट के थ्रू सेटेलाइट को लांच करते है ठीक है बाकी मैं आपको डीटेल में पढ़ाऊंगा वहाँ पर इस तरह से कुछ होता है देखो कुछ फीगर मैं आ हाँ पर फीगर लिया हुआ है यह वाइट कलर से जो आप देख रहे हो वो राकेट है और यहां पर आप देखो यह वाइट कलर से आप जो यह देख रहे हो यह पूरा क्या है राकेट है और यह उसका पूरा सिस्टम है चारो तरब जो आप देख रहे हो जो इस तरह से हाइ उपर उने लगता है ये मैं आपको कुछ इसरो का आपको विहंगम दिर से बता रहा हूँ ये रियल फोटोग्राफ है इसरो का देखो इस तरह से हमारे इसरो है चारो तरब जंगल के बीच में ये घिरा हुआ है ये कौन सा जंगल कहां कैसे क्या हुआ मैं आपको अगले क्ला क्या होते हैं बहुत सारे खत्रा भी होता है इसको क्योंकि भारेन कंट्री से आतंकवादियों से बहुत सारे चीजों से कंट्री के डवलाप्मेंट को उन लोग डिस्टर्व करना चाहते हैं जिसके कारण थोड़ा सूरक्षा के दिश्ची से बहुत होता है मतलब कोई कामन मेन वहाँ पर जा कि उसकी फोटोग्राफिय सब नहीं कर सकता लेकिन इसरों ने समयम जारी किया है यह इस तरह का इसरों का यह फोटो है देखो यह आपको चारों तरफ यह जंगल बिल्डिंग इसके सारे रिसर्च सेंटर और यह लांच पेड दिख रहा है यहां से लांचि आज काल तो फिल्मों में भी और जब राकेट लांच किया जाता है तो लाइब टेली कास्ट भी होता है अभी पिछले चंद्रयान मिशन के समय हमारे प्रधान मंत्री जी ने पूरे देश के कुछ बच्चों का सेलेक्शन करके उनके साथ में बैटके लांच लांचिंग उ उससे अच्छा भी लगता है पाउट फिलिंग होता है दूसरा आने वाला जनरेशन उसके लिए प्ररीथ होता है कि मेरे किस फिल्ड में काम करना है ठीक है तो यह है कुछ मैंने आपको जानकारी दिया गती के नियम और हमारा टापिक है राकेट नोधन आज का हमारा टाप है कि राकेट का कारी करने का सिध्धान्त क्या है पहला पाइंट है इसका सिध्धान्त थियोरी राकेट का सिध्धान्त क्या है तो राकेट एक्च्छल में समवेक संरक्षण के सिध्धान पर कारी करता है राकेट के कारी करने का सिध्धान्त है समवेक संरक्षण का प्रणोद बल लगता है जिसके कारान राकेट उपर जाता है यह आगे हम आपको समझाएंगे तो यह समवेग सनक्षण के सिधान पर अधारित होता है इसका पूरा कारे प्रणाली यदि किसी सिस्टम पर या किसी पिंड पर लगाये गया वाहबल यदि सुन्य हो तो संपूर निकाय का समवेग नियत होता है इसी सिधान पर कारे करता है और आगे आपको कल्कुलेशन करते समय यह समझ में आएगा कि किस पकार से इस सिधान पर कारे करता है ओके चली अब यहाँ पर हम कुछ सांकेतिक रूप से इसके फिगर बना लेते हैं जिस तभी आपको यह इस थ्री कंडिशन बना रहे हैं एक यह है दूसरा यह है और यह थ्री कंडिशन हम राकेट के हाँ पर बना रहे हैं देखो इस तरह से यहाँ पर मैंने कुछ डिस्टेंस बनाया हुआ है उनके बीच का डिस्टेंस का रिजन अभी आपको बताऊंगा क्यों मैंने ऐसा बना तीन कंडिशन पर हम इसका डिस्कास करेंगे फस्ट सेकंड और थर्ड फस्ट कंडिशन पर जब राकेट अपने लांच पेट पर खड़ा हुआ है इनिशियल टाइम पर यह पहला पोजिशन है तब सपोस्ट इसका जो द्रव इम नाट है और इसका विलो सिटी भी नाट है य को छोड़ा नहीं गया है तो यह पहला कंडिशन है और इस पहले कंडिशन पर इसका द्रभ इमान M nat है और वेलसीटी क्या है भी nat है यह सब आप ध्यान से समस्ते जाना one by one की क्या हो रहा है किसके बात क्या हो रहें अब राकेट को क्या करते हैं अपन T समय तक राकेट को ignite करने के T समय बाद सपोस हमने राकेट को छोड़ा और राकेट अब क्या हो गया? उपर उड़ने लगा इस तरह से राकेट के jet से इंधन बाहर निकलने लगा इस तरह से अब राकेट उपर की और उड़ रहा है ये तो T समय पस्चाथ सपोस T समय पस्चाथ इसका जो द्रब विमान है वह एम हो जाता है और वेलसिटी सपोस भी हो जाता है मतलब हमने एक एक इस्टे बहुत ध्यान से समझ जा मतलब हमने राकेट को अब उड़ाया तो राकेट T समय तक उड़ा T समय पस्चात हम देखे तो T समय पस्चात उसका द्रविमान M हो गया पहले कितना था? M नाट था यह इसका प्रारंभीक द्रविमान है यह T समय पस्चात द्रविमान है यह इसका प्रारंभीक वेग है यह T समय पस्चात वेग है यह इसका second condition है यह हमने लिख दिया, राकेट का यह second condition है, और जो gas बाहर निकल रहा है, suppose उस gas का जो velocity है, बाहर निकलने वाला जो gas का वेलसिटी है, वह U है, U x से gas उसमें बाहर निकल रहा है, जो की constant है, राकेट से जो gas बाहर निकलता है, वो constant velocity से बाहर निकलता है, तो यह है T समय पस्चाद अब हम देखते हैं DT समय पस्चाद मतलब अब हमने एक small interval आप time लिया बहुत छोटा समय लिया कि मान लो del T समय T के बाद बहुत छोटे interval पर हमने देखा तो इसका velocity अब V से बढ़ जाएगा क्योंकि लगातार राकेट तोरीत हो रहा है तो इसका velocity हो गया V plus D V मतलब यहाँ पर D V क्या है यहाँ पर D V है DT समय पस्चाद उसके वेग में बृद्धी क्योंकि राकेट का speed लगातार बढ़ते जा रहा है एक्ट्याल में जो राकेट बनाया जाता है multi stage राकेट होता है और राकेट का एक एक stage टूटके गिरते जाता है मतलब हर stage को क्या किया जाता है तोड़के उसको गिरा देते है इस पकार से एक stage टूटता है फिर दूसरा टूटता है फिर तीसरा और last stage फिर उसको क्या करता है पूरे आर्बिटर पर घुमाता है यह satellite पढ़ाते समय में आपको और इसको एक बार अच्छे से explain करूँगा तो multi stage rocket क्या होता है? हर stage बारी बारी से तूटके गिरते जाता है इस पकार से dt समय पस्चाथ, dt समय पस्चाथ इसका velocity v plus dv हो जाता है लेकिन इसका द्रब विमान कितना हो जाएगा? द्रब विमान में कमी हो जाएगी और अब इसका द्रब विमान हो जाता है suppose m-dm मतलब dt समय में इसमें से m द्रब विमान बाहर निकल गया dm द्रब विमान ये बाहर निकल गया dm द्रब विमान का gas बाहर निकल गया तो इसका जो द्रब विमान है M से घटके क्या हो जाएगा DM हो जाएगा यहाँ पर दो बात को बहुत ध्यान से समझना velocity बढ़के V से DV हो जाएगा velocity V से बढ़के DV हो जाएगा V plus DV हो जाएगा लेकिन द्रब विमान M से घटके M minus DM हो जाएगा क्यों? क्योंकि उसमें से gas बाहर निकल रहा है तो जितने द्रब्यमान का gas बाहर निकलेगा suppose DM द्रब्यमान का gas बाहर निकला तो DM उसके द्रब्यमान में कमी हो जाएगी जब तक आप इस तीनों stage के condition को नहीं समझोगे तब तक calculation समझ में नहीं आएगा इसलिए इसको बहुत ध्यान से आपको समझना है पहले पहले बहुत ध्यान से इसको समझना है यहां तक किसी को कोई भी problem हो तो आप chat box में लिखो मैं उसको दुबारा आपको repeat करूँगा कोई problem है किसी को यहां तक? यहां तक किसी को कोई problem है? चलो ठीक है अब हम इसके करते हैं calculation अब हम इसका गरना करें बहुत systematic और बहुत बहुत side cut में मैं गरना कर रहा हूं बहुत ध्यान से समझना हमने लिका है समवेक सरक्षण का सिद्धान तो इसका सिध्धान क्या है सम्वेक सरक्षण का सिध्धान थ controversy मैं दुबारा न लिख के, मैं इसको arrow लगा रहा हूँ, मतलब समवेग संरक्षण के सिधान से, यहाँ पर दो करणी का है, एक rocket है, एक gas है, ठीक है? तो क्या हो जाएगा समवेग सनलक्षण के सिधान से राकेट का समवेग बराबर गैस का समवेग यह होगा क्योंकि समवेग सनलक्षण के सिधान से समवेग नियत होता है जब किसी निकाय पर वाहिवबल न लगाया जाएं तो भाहर से जब इसमे बल नहीं लगा रहे हैं तो पूरे निकाय का समवेग नियत होगा और यहाँ पर दो करन निकाय है एक rocket है गेस है तो दोनों का समवेग आपस में बराबर होगा यह सबसे महत्वपूर्ण लाइन है जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ठीक है तो rocket का समवेग कितना हो जाएगा राकेट का समवेग बराबर होगा राकेट का द्रब इमान गुडित उसका वेग तो डेल टी समय पस्चात राकेट का द्रब इमान हो गया है M-DM और इसका velocity कितना विर्धी हुआ है DV इस तरह से T समय पस्चाथ M-DM और उसका velocity कितना है DV है और gas का समवेक कितना होगा मैंने बताया आपको कि DM दर बिमान का gas बाहर निकला है तो DM दर बिमान का gas बाहर निकला है और gas का वेक क्या है U है gas का वेक U है यहाँ पर एक महत्पूर्ण ध्यान रखना बाद कि यहाँ पर minus sign यूज़ करेंगे minus sign इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि rocket उपर जा रहा है और gas नीचे जा रहा है इसलिए क्या होगा यहाँ पर minus sign यूज़ करेंगे तो ध्यान से समझना इस step को इस step को एक बार मैं repeat करता हूँ यह जो लिखा गया है यह rocket का समवेग है rocket का द्रब इमान यह M minus DM और गुडित राकेट के वेग में व्रिधी तो द्रब इमान गुडित वेग यह rocket का समवेग हो गया और यह हो गया gas का समवेग तो gas का द्रब इमान तो DM द्रब इमान का gas बाहर निकला है और कितने वेग से बाहर निकला है U वेग से बाहर निकला है इस पकार से इसको हम लिख सकते हैं अब आगे हम इसको simplify करें सबसे महत्त पूर्ण step यही है अब आगे इसको हम सरल करें तो that implies DV का M के साथ multiply होगा तो M into DV हो जाएगा minus इसके साथ multiply होगा तो minus DM into DV होगा यह और that equal यह हो जाएगा minus DM into U इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं अब यहाँ से देखो DM और DV यह DM और DV क्या है? यह बहुत छोटी रासी है इसको हम क्या कर सकते हैं? negligible मान सकते हैं यह जो DM into DV क्या है? बहुत छोटी रासी है DM तो छोटी रासी है ही और DV भी छोटी रासी है तो जब जो छोटी रासी का multiplication होता है तो हम उसको और छोटी मान लेते हैं और उसको हम negligible माल लेते हैं तो यहाँ पर यह negligible हो जाएगा मतलब नगर नहीं हो जाएगा तो अगले step में हम क्या लिश सकते हैं that implies m into dv equal to हो जाएगा minus dm into u और यह है relation number first यह बहुत महत्वपोन relation है क्योंकि आगे का जो गर्णा है और पूरा का पूरा इसी फार्मूला पर based होगा m into dv equal to minus dm into u और आगे का पूरा calculation इसी फार्मूला पर based होगा तो यहाँ पर कोई problem किसी को यहाँ तक यहाँ तक किसी को कोई problem चलो आप इसका screen shot लेलो अब हम करते हैं राकेट के तोरण की गर्णा सबसे पहले राकेट का तोरण पहले हम गर्णा कर रहे हैं राकेट का तोरण का तो राकेट के तोरण की गर्णा के लिए सबसे पहले एक से relation first से यह relation first को लो relation first में हमने क्या निकाला है m d v equal to minus dm into u m d v equal to minus m into d u यह होता है अब तोरण निकालना है और तोरण क्या होता है वेक परिवर्तन की दर हम वेक परिवर्तन की दर को तोरण करते हैं इस पकार से dv यहाँ पर वेक परिवर्तन है यदि उसमें समय का भाग हो जाए तो बेग परिवरतन का दर निकल जाएगा तो निशीत रूप से यहां से म को पता चलता है कि दोनों साइड में सबसे पहले तो हम क्या से M को इधर ले जाके सेपरेट कर दें तो D V equal to हो जाएगा minus M यह DM होगा मेरे ख्याल से न क्या गलत लिग दिया क्या DM into U होगा DM into U यह होगा minus DM upon M into U यह होगा that implies अब हम इसके दोनों साइड में DT को डिवाइट कर दें तो D V बटे DT equal to क्या हो जाएगा यह minus DM upon DT into U upon M यह होगा इस पकार से देखो minus DM upon DT into U upon M यह होगा और इस पकार से D V upon DT को अब हम क्या लिख सकते हैं तो therefore इसको तोरन लिख ले A तो होगा minus यह वाला value को सामने लिख देता हूँ यह differentiation वाला value को बाद में तो DM upon DT और यह rocket के तोरन के लिए फर्मूला होता है यदि आपको exam में rocket के तोरन के फर्मूला calculation तक के दी question पूछे तो यहाँ आपका final answer निकल जाता है यह है rocket का तोरन इस पकार से rocket को जब launch किया जाता है तो rocket का तोरन जो होता है वह minus u upon m into dm upon dt होता है अब यहाँ पर आप देखो कि dm upon dt rocket का तोरन कम्प्लीटली किस पर depend करता है rocket का तोरन completely depend करता है dm upon dt मतलब यह कहा है gas निकलने की दर है gas निकलने की दर है मतलब जितने जादा दर से हम gas निकालेंगे मतलब gas जितना जादा निकलेगा बाहर rocket का तोरन उतना ही अधीक होता है इसलिए आपने देखा होगा कि दिपावली के फटाके में भी जब आप rocket चलाते हो तो शुरुआत में जब उसमें से gas धीरे-धीरे निकलता है तो rocket के speed कम होता है लेकि जैसे उसमें तेजी से gas निकलना सुरू होता है मतलब rocket से बाहर निकलने वाले gas का rate जैसे ही बढ़ता है दर उसकी जैसे ही बढ़ती है तो rocket बहुत तेजी सुपर जाता है क्योंकि उस condition उसका तोरन बढ़ जाता है clear तो यह है rocket का तोरन का फार्मूला इसके पास हम निकालेंगे rocket पर प्रणोध दूसरा फार्मूला है rocket का प्रणोध rocket का प्रणोध क्या होता है देखो rocket का प्रणोध का मतलब होता है rocket पर जो बल लगता है देखो इस पकार से जब rocket से gas बाहर निकलता है तो राकेट से गैस बाहर निकलने पर इसमें चूंकी या प्रिथी पर बल लगाता है तो प्रिथी पर इसको प्रतिक्रिया बल लगता है न्यूटन्स के थर्ड ला से तो यहाँ पर जो फोर्स लगता है यही फोर्स क्या कहलाता है प्राणोत कहलाता है प्रणोद मतलबक तरह का दभाव है कि राकेट जितना तेजी से प्रत्वी पर लगाता है प्रित्वी के उतने ही वेग इक्वल तथा एप्रय차स्ञ होता है इसलिए उस पर रियक्शन फोर्ष लगता है और यही रियक्शन फोर्ष करे आख़ा लाता है प्रणोद करे के इस इसमें इसको बोलते हैं thrust thrust force इंगली से बोला जाता है thrust force और हमको मालूम है कि बल मराबर होता है द्रब्यमान गोडित तौरण इस पकार से thrust force का जो formula होता है वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे force equal to होता है mass into acceleration that equal to यह होगा mass और acceleration का formula हम यहाँ से put up कर दें जो निकाले हैं तो minus u upon m into dm upon dt यह होगा और यहाँ से mm कट जाएगा तो mm कटने के बाद यह mm के साथ में कट जाएगा तो therefore यहाँ पर जो formula हमको मिलेगा thrust force का जो formula मिलेगा वो क्या मिलेगा f equal minus u into dm upon dt यह उसका formula मिलेगा ओके तो यह formula है f equal to minus u into dm by dt यह thrust force का लाता है तो बारी बारी से एक formula हम निकालते जाते हैं साथ पहले हमें राकेट का तोरण निकाला आपको exam में राकेट का तोरण बोलेगा तो तोरण निकालोगे क्योंकि जब तक आप त्वरण नहीं निकालोगे तब तक प्रणोद नहीं निकलेगा आपको यहाँ पर त्वरण का वेल्यू पूट अप करना पड़ता है यह देखो त्वरण का वेल्यू हमने है पूट अप किया है इसलिए फिर राकेट पर प्रणोद निकलता है वेलोसिटी आप राकेड अब हम निकालते हैं राकेड का वेग कि कोई भी राकेड जब लांच किया जाता है तो उसकी वेलोसिटी क्या होती है तो यहाँ पर भी समीकाड एक से कल्कुलेशन स्टार्ट होगा एक से मतलब वेदी हम रिलेशन एक को देखें तो रिलेशन एक में हमने क्या निकमाई आपको इस स्टार्टी में बताया कि पूरा कल्कुलेशन इस रिलेशन फर्स्ट पर बेस्ट है यह हमने निकाला m dv equal to minus dm into u m dv equal minus m minus u into dm minus u into dm उसको आगे पिछे लिखा जा सकता है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा यह है अब यहाँ पर हमको वेक का गढ़ना करना है तो वेक के गढ़ना करने के लिए हम क्या करते हैं इस m को उधर टांसफर कर देते हैं तो dv equal to minus u upon m into dm अब चूंकि वेक का गढ़ना करना यहाँ पर दो वेक है हमारे पास एक initial velocity v0 है और final velocity v है तब हम क्या करेंगे इसका समा कलन कर देंगे तो समा कलन करने पर यदि हम यहाँ पर समा कलन करें तो समा कलन करने पर integration up dv equal to हो जाएगा integration up minus u upon m into dm यह होगा अब यहाँ पर हम limit put करेंगे limit limit क्यों put करेंगे क्योंकि यहाँ पर दो तरह का velocity है दो तरह का mass है एक initial एक final तो पहले इसका वेग कितना था वी नाट था बाग में इसका वेग कितना हो गया भी द्रब विमान भी क्या है पहले एम नाट था और बाद में इसका द्रब विमान कितना हो गया एम हो गया तो जब वी नाट V0 मतलब उसका प्रारमभीक वेग है और उस समय उसका द्रविमान कितना था M0 था प्रारमभीक द्रविमान बाद में T समय पर चात उसका वेलसिटी V हो गया और उसका द्रविमान क्या हो गया M, अब यहां से हम इसका integration करेंगे, यहां पर एक integration आप डी एक्स कितना होता है कौन-कौन बता सकता है कि integration आप डी एक्स कितना होता है integration आप डी एक्स कितना होगा ओके, very good integration आप डी एक्स एक्स होता है integration आप डी एक्स एक्स होता है इसलिए integration आप dv क्या होगा v होगा और limit को हम यहाँ पर लगा देंगे v naught से v that equal देखो आगे क्या होगा आगे हम क्या करेंगे minus u upon m को common कर लेंगे minus u upon m यहाँ पर constant है उसको हमने common कर लिए तो integration आप dm integration आप dm का value क्या होगा m होगा और यह हो जाएगा m naught से m यह होगा that implies आगे हम इसको salvo करें upper limit minus lower limit v minus v naught v minus v naught equal to हो जाएगा minus u upon m और upper limit minus lower limit एक मिनट स्वार यहाँ पर कुछ mistake कर दिया मैंने m को देखा नहीं नीचे देखो यहाँ पर 1 upon m dm होगा यह dm upon m है और integration of 1 upon x dx log x होता है तो यहाँ पर हो जाएगा log m मैं नीचे का m को देख नहीं पाया था log m हो जाएगा और यह हो जाएगा m naught से m क्योंकि integration of 1 upon x dx क्या होता है log x होता है जिसका भी गडितिया उधारना कमजोर है वो मेरे playlist पर पूरे आपको मैं पहले से बता चुका हूँ कि आप alkaline, samakaline, सब चीज ध्यान से पढ़ो वहाँ से otherwise आपको physics में पूरे 2 साल और competitive में भी problem आएगा तो सभी math पर हमने video बनाया हुगा है वो playlist में जाके देखो और basic mathematical tools मुल्भूद गड़ितिया उधाना आप वहाँ से पढ़ो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देखो यहाँ पर इसका जो value होगा वह log m हो गया तो अब इसका limit put करेंगे upper minus lower तो log m minus हो जाएगा log m not log m minus log m not हो जाएगा that implies आगे इसको साल्म करें तो v minus v not ठीक है v minus v not equal minus u upon m यह minus को अंदर multiply कर दूँ minus को अंदर मैं multiply कर देता हूँ तो हो जाएगा u upon m और under bracket log यह plus हो जाएगा m not और यह minus हो जाएगा तो हमने लिख लिया log m यह होगा that implies यहाँ से v minus v not equal to u upon m अब log m minus log n log m minus log n का फार्मूला होता है log m बटे n तो इसको हम क्या लिख सकते हैं फिर log m not upon m लिखा जा सकता है इस पकार से यहाँ से हम velocity लिकालना है चूंकि हम wake की गर्णा कर रहे हैं तो therefore v equal to उसको उधर transfer कर दें तो v not plus यह v not plus v not plus यह हो जाएगा u upon m log m not upon m यह इसका फार्मूला होगा यह इसके wake का फार्मूला है और यह बहुत महत्पून फार्मूला है आपको exam में पूछा जाएगा तो wake आप यहाँ तक निकालोगे तो v equal to होता है v not ठीक है v equal to v not plus u upon m log m not upon m dm upon m d upon m log m हो चुका है यह फिर मैं धोके से सब log को estri-ishter लिग डाला हूँ यह आप सुधार लो यह m नहीं होगा वो तो lag m हो चुका एक बार ज्यान से देखो पूरा step U log M not upon M होगा U log M not upon M होगा यह जो upon में मैंने M लिखा था वो यह वाले M को लिख लिया था जबकि D M upon M का integration क्या हो चुका है log M हो चुका है तो यह है rocket northern और rocket northern के लिए तीन formula एक बार मैं इसको आपको repeat करता हूँ शुरू से ध्यान दो देखो क्या क्या है सबसे पहले हमने देखा rocket northern होता क्या है rocket northern सम्वेक सनख्षण के सिधान पर कारे करता है तीन condition हमने rocket का बताया है initial condition जब rocket इस्थी रवस्था में है अपने launch pad पर है चोड़ा नहीं गया है T समय पस्चाथ जब rocket को चोड़ा गया तो वेक भी हो गया द्रविमान M हो गया इसके बाद DT समय के लिए हमने ये निकाला तो वेक बढ़के V प्लस D भी हो गया और इसका जो मास है वो M से घटके M-DM हो गया अब चुकि यह rocket जो है समय सनरचन के सिधान तर कारी करता है तो राकेट का समय गयस के समय के बराबर होगा दोनों समय को हमने बराबर कर दिया यहाँ पर रिर्ची नहीं से ले लिया क्योंकि इसकी दिशा विप्रीत है अब इस तरह से हमने सबसे पहले राकेट का तोराण गरना किया तो पहले फार्मूला में हमने DT का भाग दिया तो तोराण निकल गया फिर राकेट का प्रणोद निकाला बल बराबर जब इमान गुडी तोराण से हमने प्रणोद निकाला तो राकेट का तोराण जहां तक आपको एक्जाम में पुछा जाएगा वहां तक आपको निकालना है यदि राकेट का तोराण एक्जाम में पुछा जाएगा तो राकेट का तोराण निकालोगे राकेट का प्रणोत पुछा जाएगा तो प्रणोत निकालोगे और यदि वे आए जाता है यह सब मैंने आपको एस्प्रेंड किया था और आज के क्लास में हमने राकेट के लिए फार्मूला डिराइब किया है तो यह आपको एक्जाम में आना है यह बहुत इंपॉर्टेंट है इसको आप अच्छे से तयार कर लोगे ओके तो यहां तक कोई प्राबलम क संगामी बलों का संतुलन बहुत छोटा सा कांसेप्ट है बट बहुत इंपॉर्टेंट है संगामी बलों का संतुलन होता क्या है देखो संगामी बलों का संतुलन इकली विर्याम आप कॉंक्रेंट फोर्सेस मतलब जब किसी भी बॉड़ी पर टू आर्मोर देन टू फोर्स मतलब 2 या 2 से अधिक फोर्स जब किसी पिंड पर लगते रहता है फार एक्जामपल यहां पर हम देखें इस तरह से माल लो अपने पास यह कोई पिंड है और इस पिंड पर हमने बहुत सब बल लगाया हुए है यह आप देख रहे हैं सब यह force के direction है यह force यहाँ पर इसमें लगे हुए है यह different different forces इस body पर लगे हुए है suppose आप imagine करो कि इस force का value हमने F1 ले लिया इस force का value हमने suppose F2 ले लिया इस force का value suppose हमने F3 ले लिया यह suppose F4 ले लिया यह suppose हमने F5 ले लिया यह सपोज हमने F6 ले लिया ऐसे डिफरेंट डिफरेंट फोर्से इस पड़ी पर इस पिंड पर लगा हुए है तो जब किसी पिंड पर दो या दो सधीक फोर्स एक साथ कारे करे एक साथ एप्लाई हो उसके बाद भी वह पिंड क्या है संतुलन की स्थिती में हो जैसे कोई व संतुलन की स्थिती में हो तो पिंड के संतुलन की स्थिती में इन सभी बलों का जो सदी स्योगफल होता है जिसको हम क्या लिखेंगे F1 प्लस F2 प्लस F3 प्लस एंड सो आन मालो एन बल लगे हुए है Fn एक्वल टू जिरो यह होता है संगामी बलों का संतुलन तो बहुत जादा कोई difficult concept नहीं बहुत छोटा सा concept है यदि किसी point पर 2 या 2 से अधिक बल कारे रथ हो अलग अलग दिसाओं में और वह पिंड संतुलन की स्थिती में हो that means उसमें किसी प्रकार की गती न हो रही हो तो उस condition में उस पिंड पर लगाए प्रकार में थैड हाई कि जो बल होते हैं उन सभी बलों का जो सबीस योग है वह क्या होता है प्रमय तो प्रमय है यह तो clear होग़े ऐगा है तो ठीक है चलिए अब हम देखें अगला टापिय है लामी का प्रमे भी बलों के संतुलन पर ही बेस्ट है लेकिन यह कुछ इस्पेसल केस के लिए है इस्पेसल केस किस तरह से पहले मैं आपको situation बता दूँ जिसमें इस तरह से यह वर्क करता है सपोस किसी प्रड पर एक बल इधार एक बल इधार और एक बल इधार यह different direction में तीन बल तीन अलग अलग दिसाव में लगा हुआ है एक पिंड है और उसमें केवल थ्री फोर्स यह ध्यां रखना कि यह भी संतुलन पर ही बेस्ड है लेकिन यह सिर्फ तीन बलों के लिए प्लाई होगा इसमें चौथा बल नहीं हो सकता नहीं तीन से कम होसक़े तीन बल एक साथ इसमें कारे करने चाहिए तो मालों यहा पर पर तीन इस तरह से आरे खुर नहीं मिर्च उसके बाद यहा पर देखो क llev बीच में जो और Jord रहे हैं तो एफ वन बलोके सामने भी मतलब एप उट अब जो एफ्टू बन लग रहा है इसके सामने मतलब एफ्टा कोड लग रहा है और एफ्ट्री के जस्ट अपोजिट में मानलो यह गामा कोड बना हुआ है इस पकार से इनके अपोजिट के इंगल को हमने अलफा बीटा और गामा ले लिया और यह पिंड भी संतुलन किस्थ लामी ने बताया कि यदि किसी पिंड पर तीन बल भिंड भिंड दिसाओं में कारिक कर रहे हो और वह संतुलन की इस्थिती में हो तो संतुलन की इस्थिती में लामी के प्रमे से क्या होगा संतुलन की स्थिती में संतुलन की स्थिती में लामी के प्रमे से क्या होगा f1 upon sin alpha ये प्रमे कहता है f1 upon sin alpha f1 upon sin alpha equal f2 upon sin beta equal f3 upon sin gamma ये होता है मतलब क्या कहेंगे सब्दों में क्या का सकते हैं पन ये जो बल है f1 और उसके अपोजिट में जो एंगल बना हुआ है उसके sin मतलब बल जथा उसके ठीक विप्रीद बने हुए कोड के sin का जो अनुपात होता है वह सदेव बराबर होता है या उनका अनुपात सदेव एक नियतांक होता है ठीक है? तो ये कहलाता है क्या? संगामी बलों का संतुलन की स्थिती में लामी का प्रमे तो ये लामी के प्रमे को आपको याद रखना है ये कई जगा हमको निमेलकस बनाने में फ्री बॉडी डाइग्राम के कोस्चन को साल्म करने में ये हमको काम आएगा ओके तो ये अप नोट करो ये कहलाता है लामी का प्रमे आउट आफ कोर्स नहीं है देखो क्या है कि बहुत से टापिक जो आपके होते हैं वो उस चेप्टर के सपोर्टिंग टापिक होते हैं यहां पर आपको इस तरह के क्लास में ऐसा पाइंट टू पाइंट सिलेबस को मेजर्मेंट करने का ज़गरत नहीं है क्योंकि हम बहुत से आपको अपको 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 पहले से डिसकस किया हुआ था कि हमारा क्लास का जो स्टेंडर्ड है वो आपके 11 के स्कूल लेबल के क्लास के स्टेंडर्ड नहीं है उसे उपर है हम चाहते हैं कि हमारे क्लास में पढ़ने वाले स्टूडेंट आगे चलके इन आपको समझना है उस पर आप इंटेस्ट लो यदि फ्यूचर में आपको फिजिक्स में अच्छा करना है तो इस तरह से पढ़ना पढ़ेगा बाकी तो 11 था आपको हम एक्जामनेशन है आपको जो आपकी स्कूल में पढ़ाया जाएगा वह पूछा जाएगा तो वहां तो कोई नालेज पर बेस्ट इस्टेडी करना चाहिए और यहीं बेस है इलेवंध क्लास ही बेस है जब तक आप 11 क्लास पर स्टांग नहीं करोगे आप आयाएटी नीट सी यूटी के आप इमेजीन मत करो अच्छा परफार्म कर पाओगे क्योंकि आपकी मालूम है सी यूटी में त दोनों के क्वेश्चन आते हैं लगभग 50-50% कर सकते हैं वैसा कोई फिक्स रेसियो नहीं होता तो फिर वहां पर परसानी हो जाती है तो ध्यान से पढ़ो हर्चित ध्यान से पढ़ो चलो इस पर मैं एक क्वेश्चन करा देता हूं आपको कि लामी के प्रमे को हम यूज कि पता रहा हूं यदि किसी पिंड पर तीन समान बल तीन समान परिमाड तीन समान परिमाड के बल भिन भिन दिशाओं में भिन भिन दिशाओं में कारियरत हो और पिंड और पिंड संतुलन की स्थिती में हो एक्जांपल तो बहुत है लेकिन मैं बहुत कामान एक्जांपल आपको बता रहा हूं जिससे कम से कम आपको फार्मूला में कैसे अप्लाई करना है यह पता चल जाए ठीक है और पिंड सं तुलन में हो, तो उनके मध्य लगने वाला बल होगा, उनके मध्य लगने वाला बल होगा, ये हमको निकालना है, चलिए एक बार आप लोग ट्राई करिये, क्या होगा, अरे स्वारी, उनके मध्य लगने वाला बल नहीं, उनके मध्य का कोण होगा, बल तो हमने दे दिया है, यदि कोण दे दे, ध्यान दे न, यदि हम कोस्चन में एंगल दे दे, तो फोर्स निकालने को पूस्ता है, और फ फोर्स दिया हुआ है, तीन समान परिमाड के बल, लीकिसी पिंड पर तीन समान परिमाड के बल भिन्र बिन्र दिसाओं में कारिय रथ हो, और पिंड संतुलन में हो, तो उनके मध्य लगने वाला बल होगा, चलिये, कल्कुलेट करिए, एक बार ठ्राई करिए, ये आपके पास फार्मूला है फार्मूला है f1 upon sin alpha लामी का प्रमे क्या है f1 upon sin alpha इक्वल f2 upon sin beta इक्वल f3 upon sin gamma चलिए बनाए कितना आएगा अब सब 120 बोलेंगे ना चलो ठीक है 120 ही होगा right answer बहुत आसान question है यहां question में आपको क्या बोला है कि तीनों आपस में बराबार है तीन समान परिमार के बल तो चूंकि हमको question में क्या बोला है f1 equal to f2 equal to f3 equal to f तीनों समान परिमार के बल है अब चूंकि तीनों समान परिमार के बल है तो तीनों को हमने f माल लिया है तो अब यहाँ पर क्या करते हैं अपन सब f on f to fc की जगा हमें f put कर देते हैं तो therefore यह value हो जाएगा f upon sin alpha f upon sin alpha equal to f upon sin beta equal to f upon sin gamma f upon sin alpha equal to f upon sin beta equal to f upon sin gamma यह हो जाएगा that implies आगे इसको हम solve करें तो सभी f upon में cancel हो जाएगे और उसके बाद हम सब का reciprocal कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा यह sin alpha equal to sin beta equal to sin gamma sin alpha equal to sin beta equal to sin gamma और सभी के sin फिर हट जाएगे सभी का sin हट जाएगा तो therefore इसको हम लिख सकते हैं alpha equal to beta equal to gamma कहने का मतलब तीनों एंगल आपस में बराबर हो गया अब चू की तीनों का एंगल आपस में बराबर हो गया तो हम क्या कर सकते हैं कि देखो किसी भी केंद्र पर किसी भी वृत्त केंद्र पर जो cool code बनता है alpha plus beta plus gamma वो कितना होता है 360 होता है क्योंकि किसी भी वृत्त के किसी भी circle के center में 360 degree के एंगल बनता है तो यह 360 degree होगा that implies हमने यहाँ पर प्रूफ कर दिया कि alpha बीटा गामा आपस में बराबर है तो हो जाएगा alpha plus alpha plus alpha equal to यह हो जाएगा 360 degree that implies तीनों alpha आपस में जूर जाएगे तो हो जाएगा 3 alpha 3 alpha equal to 360 degree that implies तीन को जाए ट्रांसफर कर दें alpha equal to 360 upon 3 मतलब यह हो जाएगा 120 degree तो 120 degree हो गया किसका alpha का value अब हमने यहाँ पर आपको बताया है कि तीनों में relation क्या है alpha, beta, gamma आपस में बराबर है तो therefore हम क्या कह सकते हैं कि इस तरह से हम कहा देंगे कि चूंकि alpha equal to beta equal to gamma इसलिए सब के सब कितने हो जाएगे 120 degree हो गया यह इसका answer होगा clear यह हो गया इसका answer और यह बहुत आसान question है okay clear यहाँ तक आपको चलिए अब स्टार्ट करें हम आज का हमारा main topic किसी व्यक्ति का lift में भार beta person in a lift आप सभी ने lift तो use किया होगा no doubt आप सभी ने lift यूज किया होगा lift का उप्योग हम क्या करते हैं जो टाल building है उंचे building है उन में आने जाने के लिए या complex बड़े-बड़े complex है या बजार बड़े माल अगेरा है इसको आपको मालूम है lift कहा कहा use होता है तो lift में हम उपर-नीची आने जाने के lift का हम use करते हैं तो आपने देखा होगा कि lift जब हम use करते हैं तो वो उपर जाता है नीचे जाता है इसको हमको बहुत deeply पढ़ेना है कि lift में गति किस पकास होता है उसका क्या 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 concept है और ध्यान रखना इस पर people बहुत कम्टिटीव पुछा जाता है और मन बंदर से संबंधित कोस्टन बंदर किसी पेड़ के टाकाल पर चड़ रहा है या फायर ब्रिगेट का कोई आदमी रसी की सहता से किसी बिल्लिंग पर आग बुझाने के लिए चड़ रहा या उतर रहा है इस तरह के सारे सिच्वे चैनाटी कैसे भी हो आपको एप्रोश होना चाहिए फिजिक्स में अच्छा करने का यही सबसे बहतर तरीका है कि आप कोश्चन ओरिएंटेड नहीं आप कॉंसेट और बनिये क्योंकि कंसेप्ट आपके को तो बना ही देंगे और आप कोस्चन कोस्चन कर रहें लोगिन ची इसलिए आपको चीजों को उस घंग से समझना है ओके चलिए तो हम स्टार्ट करें लिप्ट में किसी व्यक्ति का भार क्या होता है तो देखो लिप्ट हम दो तरीके से इसके गती का धियन करेंगे पहला जो कंडिशन हम पढ़ेंगे वो है जब लिप्ट जब लिप्ट उपर की और गती करें जब लिप्ट उपर की और गती करें यह पहला कंडिशन है क्योंकि लिप्ट को हम दो तरीके से यूज़ करते हैं एक बार हम लिप्ट में उपर भी जाते हैं और लिप्ट में हम नीचे भी आते हैं तो एक बार हम पढ़ने कि लिप्ट में जब उपर जाते तो किस तरह का condition बनता है तो जहां पर कुछ सांकेतिक चित्र में बना देता हूं आपको कलपना करने के लिए कि suppose यह lift है हमारा और इस lift में हम उपर जाना चाहा रहे हैं तो आपको मालूम है कि lift के अंदर यदि कोई व्यक्ति खड़ा हो मालो हम यहां पर खड़े हैं ठीक है यह मैंने कोई आदमी बना दिया सांकेतिक रूप से भई यह आदमी यह lift में खड़ा है एक आदमी यहां lift में खड़ा है अब जब lift चलने लगे तो हम यहां पर इसके condition lift देखो lift रसी से लटका हुआ होता है आपको मालूम है वो सब situation मैं यहां पर नहीं बना रहा हूं वो lift मालो इधार ए तौराण से गती करें lift का तौराण ए है अब यहां पर जो बल कारे करेगा वो क्या हो 4 की कभार नीचे कारेगा और ब्यक्ति पर जो प्रतिकरिया बल होता है यह उपर कारे करेगा इस पकार से reaction force उपर कारे करेगा Newton के गती के तृती नियम में मैंने आपको समझाये था कि प्रतिक्रिया के बराबर तथा विप्रित प्रतिक्रिया होती है ठीक है तो प्रतिक्रियाबल जो होता है वो हमेशा क्रिया के विप्रिदिशा में होता है तो यहाँ पर देखो यह भार है और यह उसका प्रतिक्रियाबल है यहाँ पर हम इसके नाम लिख दें यह पिंड का भार है mg जो नीचे कारी कर रहा है और यह इस पर प्रतिक्रियाबल है R और A तौरण से A तौरण से lift नीचे की और गती कर रहा है situation समझ में आ गए आपको lift A तौरण से नीचे गती कर रहा है उसमें एक आदमी खड़ा है उसका भार कितना है R अब जब lift A तौरण से नीचे ब्यक्ति का भार Lord लिप्त के अंदर उस आदमी का होगा सपोज उसको हमने W-डेस सपोज कर लिया W-उस लिप्त के अंदर उसका भार है तो इसका जो भार होगा वो कितना होगा तो देखआ वास्ताव मुसका जो भार है जो नीचे की और भर के रूप में कारे कर रहा है वो W है, M G नीचे कारे कर रहा है और भार हमेशा क्या होता है, reaction force के बराबर होता है तो reaction force उपर कारे कर रहा है और ये वाला जो बल है, वो है नीचे कारे कर रहा है तो कभी भी किसी भी पिंड का भार को आप उसके reaction force के एकवल लिखोगे और उसका direction है उपर तो reaction force मतलब प्रतिक्रिया बल R उपर हो गया और उस पर जो नीचे लगने वाला बल है वो किधर हो जाएगा नीचे हो जाएगा F इस तरह से हो जाएगा R-F अब आगे इसको हम solve करें तो R का जो value होगा जो R का value है वो Mg के बराबर होगा इस तरह से R बराबर हो जाएगा Mg और minus F बराबर कितना हो जाएगा M into A के बराबर हो जाएगा M into A that equal M को हम common कर लें तो G minus A हो जाएगा और अब यहाँ पर देखो कि भार में इसके तरह में कुछ घट रहा है इसका मतलब क्या होगा भार में कमी होगी इसलिए क्या होगा भार में कमी तो यहाँ पर हमने यह समझा कि लिप्ट यदि A तरह से नीचे गती करे तो A2 से नीचे गती करने पर उसके भार में क्या होता है कमी होती है लिप्ट के भार में कमी होता है यह धियान रखना जब वह नीचे क्यों गती करें अब इसके कुछी special case पढ़ते हैं कि जब नीचे क्यों गती करता है तो उसमें क्या क्या condition हो सकते हैं सबसे पहला कि जब एब राबर जी हो जाए जब एजी के बराबर हो जाए देखो यहां तक तो हमने पढ़ लिया कि भ्याभार में कमी आएगा लेकिन यदि एजी के कि गुरुत्वी तोरण का जो मान है वह लिप्ट के तोरण के बराबर हो जाए लुप्त स्वतंतरता पूर्वक नीचे की और गिरने लगे एक बीप्ट में कुस्च्छन आये था कि एक व्यक्ति लिप्ट में बैठा है उसका लिप्ट नीचे की और उतर रहा है और अचानक लिप्ट की रसी टूड़ जाती है तो रसी टूड़ जाने का कंडिशन भी लिप्ट के स्वतंतरता पूर्वक गिरने वाले कंडिशन को एस्प्लेन करता है कि लिप्ट का रसी टूड़ जाए इसका मतलब है कि लिप्ट स्वतंतरता पूर्वक नीचे गिरेगा और जब कोई भी पीन्ट स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिरता है तो उसका जो तोराण है गुर्टी तोराण के बराबर होता है यहां पर मैं ब्रेकेट में लिख भी देता हूं स्वतंत्रता पूर्वक स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिरने पर तो स्वतंतरता पूर्वक नीचे गिरने पर क्या condition होता है इस condition को हम यहाँ पर apply करें तो उस condition में क्या हो जाएगा देखो therefore w dash equal to m और g a के बराबर हो जाए तो g minus a है तो हो जाएगा g minus g हो जाएगा देखो यहाँ पर यह g minus a है तो g minus g यह 0 होगा और that means 0 हो जाएगा that means उसमें भार हिंता की स्थिती आ जाएगी भार हिंता की स्थिती का मतलब क्या हुआ कि वह पिंड भार हिंद महसूस करेगा मतलब 0 हो जाएगा उसका weight 0 हो जाएगा मतलब उसमें मालो कोई 70 kg का आदमी बैठा है और यदि लिप्टर का रसी टूर जाएगा और नीचे गिरने लगेगा वह व्यक्ति 0 kg का हो जाएगा ठीक है वह व्यक्ति क्या हो जाएगा 0 kg का हो जाएगा यह होता है क्या भार हिंता की स्थिती कि जब a g के बराबर होता है यह है पहला condition इसके बाद आप दूसरा condition देखो दूसरे condition में हम देखते हैं कि जब a g से बड़ा हो जाए second condition जब a g से बड़ा हो जाए जब a बड़ा हो जाए g से अब देखो यहाँ पर क्या condition होगा इसका मतलब क्या हुआ कि लिप्ट का जो त्वरण है जो की motor से चलता है उसका तोरण गुरूती तोरण से ज़्यादा हो जाए तो स्वभावी कृप से आप सोचो जिस चीज पर आप खड़े हो या बैठे हो आप उसके साथ बंधे तो हो नहीं यदि वह आपके त्वरण से ज़्यादा त्वरण से नीचे गिरने लगे तो हम floor के contact से अलग हो जाएंगे जैसे ये pain को आप आदमी समझ लो मेरी हथली को lift का surface समझ लो ये इसमें हैं दोनों एक साथ उतर रहे हैं अब मेरी हथली का weight त्वरण ज़्यादा हो गया तो ये pain इससे अलग हो जाएगा और दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या condition बनेगा देखो यहाँ पर जो w dash का value होगा यहाँ पर जो w dash होगा वह क्या हो जाएगा minus यहाँ पर देखो इसका value जादा हो गया एक value जादा हो गया तो जब छोटे value से बड़े value को घटाएंगे तो minus value आएगा तो w dash का value क्या होगा negative हो जाएगा मतलब ब्यक्ति हवा में उड़ने लगेगा वह जो ब्यक्ति है ब्यक्ति lift के lift के floor से सतह लिखता हूँ मैं lift के floor से सतह से ऊपर उठने लगेगा और जाके छट से चिपक जाएगा यह इसका special condition है और यह special condition एक्जाम में पूछे जाते हैं इसके बाद तीसरा महत्पूर्ण condition है इसका तीसरा condition क्या है देखो कि जब wake क्या हो नियत हो जब wake नियत हो मालो कोई भी lift है वो constant velocity से नीचे उतर रहा होगा अभी तक आपने देखा या आपने सोचा होगा कि सर हम लोगों ने इस तरह से कोई से भी lift उप्योग नहीं किया कि हम भार ही जनता की स्थिती में आजाएं कि हमारे भार में कमी आए या हम जाके छस से चिपक जाएं ऐसा तो हमारे साथ कभी किसी लिप्ट में नहीं हुआ और तो ज्यादा है ने लिप्ट जब श्चाट होता है तो और रुपता है तो यह लिप्ट में प्रापना हम लोग उस तरह का लिप्ट क्यों महसूस निक इन उसका कारण क्या है देखो अब जो मैं बता रहा हूं तीसरा कंडिशन यह हम लोग जो उपयोग करते हैं वह वाले लिप्ट के बारे में हैं मतलब लि लिफ्ट यूस करते हैं जणर को मालूम है कि जब वेग नीयत हो तो आपको मालूम है वह एम और जी माइस ZERO हो जाएगा तो अब को पता है अब तोरं के जिरो कर दें तो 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 Carrynoc में जो व्यक्ति का भार है W डेस वह M और G-0 हो जाएगा that means M G हो जाएगा कहने का मतलब भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा और यही लिप्ट हम लोग यूज़ करते हैं भार में कोई परिवर्तन भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा इस तरह का lift हम लोग use करते हैं इस पकार से आप देखो क्या हो जाएगा यहाँ पर कि यदि वेग नियत हो तो W-Equal to M G-0 होगा जो कि M G होता है और उस condition में भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा तो यह lift का special case में आपको पढ़ाया जो कि competitive exam के लिए बहुत important है और यह सब condition किसके लिए है जब lift नीचे क्यों गती कर रहा हो यह है जब lift क्या हो नीचे क्यों गती कर रहा हो तो lift जब एस वारी नीचे है यह क्या लिखा क्या पढ़ा दिया चलो धोके से heading दूसरा कर लिया था जब lift नीचे की ओर पूरा मेरे ध्यान में रहा कि मैं नीचे का पढ़ा रहा हूँ heading डाल दिया था उपर तुझार ले ना भाई उसको नीचे नीचे वो मैंने धोके सलिख लिया था heading यह क्या है नीचे की ओर उसको आप correct कर लो जब lift नीचे की ओर गती करें सुरवात में क्या है मैंने heading उपर का डाल दिया लेकिन मेरे ध्यान में नीचे वाला आया और नीचे वाला पूरा पढ़ा दिया तो complete concept में नीचे वाला चित्र भी नीचे वाला बनाया हूँ सब चीज है बस heading गलती से लिख लिए था यह नीचे की ओर गती है अब हम पढ़ेंगे उपर की ओर कि पुली के help से या फिल two are more than two bodies के आपस में एक उसे के contact में रहने से जो अलग-अलग पिंड है उनके diagram के बैस पर हम क्या करते हैं यहाँ पर उसके बल का, त्वरण का, तनाव बल का, इन चीजों का हम गढ़ना करते हैं तो इसका एक standard situation होता है कि कि situation पर हम उसको साल्व करते हैं तो यहाँ पर मैं कुछ important standard situation हैं उनको लेके आपको explain करता हूँ और साथ में कुछ question भी कराऊंगा ताकि आपको basic idea हो जाए किस तरह के question को हम किस तरह से साल्व करते हैं, ठीक है चलिए, तो सबसे पहला my free body diagram का बहुत important जो condition है बहुत important concept वाला है यह question आपको करा रहा हूँ तो यहाँ पर मैं एक figure बनाऊंगा और इस figure के best पर इस figure के best पर अपन उसको समझेंगे तो सबसे पहले मेरे सांस आपको यह figure बनाना है और अपने अपने notebook पर यह figure आपको बना के रखना है पहले मैं figure बना दूँ प्रापर फिर आपको explain करूँगा इस तरह से figure में आप देखो यहाँ पर पुली है पुली मतलब क्या है पुली आप समझते हो घिरनी है और यह एक दिड़ आधार से लटका हुआ है इस पकार से यह एक दिड़ आधार से लटका हुआ है और यहाँ पर यह एक रस्टी आप देख रहे हो white color में मैंने so किया है यह यहाँ पर move होने के लिए free है यह घुमने के लिए स्वतंत्र है इस पकार से यहाँ पर left side में आप जो pin देख रहे हो मालो इसका द्रभिमान M1 है और right side में जो द्रभिमान देख रहे हो उसका द्रभिमान मालो M2 है और यहाँ पर M2 जो है वह greater than है किससे M1 है M1 से मालो यह right side का जो object है यह जो right side में आप object देख रहे हो M2 उसका द्रभिमान left side के object से क्या है ज़्यादा है तो निश्ची तरुप से यह pin क्या होगा नीचे की और गती करेगा और यहाँ पर यह pin suppose यह नीचे A त्वरण से गती कर रहा है इसका त्वरण मालो क्या है A है तो यह pin A त्वरण से नीचे की और आ रहा है ऐसा इसका situation है अब इस डोरी पर तनाव उत्पन होगा तो डोरी पर जो तनाव बल है सदे उपर क्यों करता है तो इस डोरी पर T और इस पर पर बिटी क्योंकि क्योंकि रस्ती एक ही है रस्ती अलग-अलग फ्रेम से नहीं बंधा हुआ है रस्ती क्या है एक ही साथ connected है तो दोनो में तनाव बल कमान समान होगा जितना तनाव बल इस पाइट में होगा उतना ही तनावबल इस पार्ट में होगा तो इसको complete आपको solve करने का जोरत नहीं है क्योंकि मैं आपको competitive base पर tricky base पर आपको समझा रहा हूँ क्योंकि इसका derivation आपको कोई काम करने है ठीक है कि किस तरह से इसको solve करने कोई मतलब करने है तो सीधे सीधे आप इसके formula याद करोगे सबसे पहले त्वरण के लिए ऐसे भी मैं आपको tricky बता देता हूँ कैसे होगा जैसे हमको मालूम है कि बल बराबर होता है द्रब इमान गुडी त्वरण ये formula हम जानते हैं तो निशी तुमसे त्वरण बराबर क्या होगा बल बटे द्रब इमान होगा ठीक है त्वरण बराबर बल बटे द्रब इमान होगा इस पकार से दी हम या देखो इसमें गुरुत्वी तवरण नीचे क्यों और कारे करेगा भार के कारार गुरुती तौरार इसमें नीचे क्यार कारे करेगा तो यहाँ पर तौरार का मान जो होगा डारेट फार्मूला है लिखता हो मैं A equal ध्यान देना mass into acceleration होगा इसका तो यहाँ पर जो mass का value है यहाँ पर जो resultant mass होगा और कितना होगा देखो M2 का value M1 से ज्यादा है तो कितना part हुआ mass का mass का part हो जाएगा M2 minus M1 क्योंकि M2 ज्यादा है M2 ज्यादा है तो उसमें M1 को minus करेंगे और upon total mass पूरे system का mass M1 plus M2 हो जाएगा और into G यह यहाँ पर इसका तौरार होगा इस पकार से यहाँ तौरार निकाले का formula होगा M1 minus M2 upon M1 plus M2 into G इस पकार से हम इसका तौरार निकालेंगे तो यह formula हो जाएगा इसका तौरार के लिए आप यह formula learn कर लो तो ज्यादा बेहतर है सीधा सीधा competitive exam में हम इसी तरह से formula learn करके उसका calculation करते हैं question कराऊंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि साल्व हमको कैसे करना है इसके बाद हमको दूसरा formula इसमें याद करना है तनाव बल के लिए tension force के लिए तो tension force के लिए formula क्या हो जाएगा तनाव एक तरह का बल है और इस तरह से बल बराबाभा होता है तनाव निकालने का फर्मूला होता है यहाँ पर 2m1 into m2 into g sorry a into a upon m1 plus m2 upon m1 plus m2 system में जो दो मास लगा हुआ है ठीक है तोराण g नीचे कारे करेगा नहीं इसमें होगा g mg g का multiplication होगा यह इसका फर्मूला होगा तो तनाव बल और त्वरण यह दो फर्मूला इस चित्र के साथ आपको याद रखना है मतलब इसके त्यारी हम कैसे करते हैं यह पूली का situation हमको याद रहना चाहिए कि किस तरह के situation में हम इसको apply करते हैं तो यह situation याद रहे और उसके साथ में आपको यह दोनो फर्मूला याद रहे इसके साथ में दोनो फर्मूला याद रहे यह वाला फर्मूला और यह वाला फर्मूला तब क्या है आप direct question बना सकते हो clear? यह आप note down करो फिर मैं आपको इस पर एक question बताता हूँ आप इसको note करो या इसके साथ लो फिर हम इस पर आपको question कराते है चलिए इस पर हम एक best question करते हैं अब इस question में आप देखो चित्रन साथ 2 kg और 4 kg द्रब्यमान की दो वस्तु में एक डोरी से बंधी है डोरी एक घरसन रही घिरनी गुजरती है निकाय का तोराण एक डोरी में तनाव घ्याद कीजिए अब यहाँ पर आपको घ्याद करना है दो value यह आप घ्याद करके बताओगे यह नीचे आ रहा है तो तोराण एक घ्याद करना है और डोरी में तनाव T है यह यह दोनों का मान आपको ग्याद कर रहे हैं clear तो यह question आप solve करो पीछे में आपको formula बता दिया और इसके बाद फिर क्या करेंगे हम इसको आगे solve करेंगे चलिए पहले मैं पूछ रहा हूँ आप लोगों से यह question को बनाव आप चार किलोग्राम दो किलोग्राम और मैंने formula भी आपको बताया है चीत्र clear है आप सभी को हो गया चलिए value बताईए फिर हो गया तो value बताईए देखो अभी हमने formula पढ़ा है यह यह तोरण के लिए यह तनाव बल के लिए तो सीधा-सीधा उसमें अपने को value put up करना है यहाँ पर 2 kg क्या है यह m1 का value है 2 kg और m2 का value कितना है 4 kg तो यहाँ पर यह हम इसके तोरण की गरना करें यह बराबर क्या होता है m2 minus m1 upon m1 plus m2 into g यह होता है अब यहाँ पर value आपको put up करना है तो देखो m2 का value कितना है 4 तो यह हो जाएगा 4 minus 2 upon 4 plus 2 और into g का value 10 यह हो जाएगा 4 minus 2 मतलब कितना हो गया यह 2 into 10 और upon 6 that means 20 upon 6 यह 20 upon 6 यह हो जाता है 3.33 meter per second square यह इसका अंसर हो जाएगा इस तरह से इसके तोराण का formula हो जाएगा और तनाव बलकमान कितना आ रहा है तनाव बलकमान 13.3 रुपेस तनाव बलकमान कितना आ रहा है भई जी का value आप 9.8 भी ले सकते हो 10 भी ले सकते हो यह जो जी का मान है इसको आप 9.8 भी ली सकते हो और 10 भी ले सकते हो दोनों value ले सकते हो तो decimal में फर्क पड़ता है और उसे कोई फर्क नी पड़ता है जब हम competitive exam में एक question बनाते हैं तो जो चार option दिया रहता है उसमें इससे फर्क नी पड़ता क्योंकि हम जो उसके nearest value होता है जो उसके past का value होता है उसके best पर answer twice कर लेते हैं ओके चलिए अब हम इसमें solve करें यहां पर solve करता हूं left side में इसका तनावबल का हम solve करते हैं देखो tension force t equal to 2m1 into m2 upon m1 plus m2 into g यह हो जाएगा that equal to 2 2 into m1 का value कितना है यहां पर 2 यह 2 और m2 का value कितना है 4 और upon 2 plus 4 और into g का value 10 यह put up कर दिया अपन तो कितना हो गया 80 80 upon 6 80 में 6 को divide करो कितना answer आता है 80 में 6 divide करो 80 upon 3 के है 80 upon 6 आएगा 80 upon 6 आएगा मतब 26 point something आएगा 26.2 के आसबास आएगा newton यह इसका answer होगा हाँ 26.6 हाँ ठीक है clear तो इस तरह से यह तनाव निकलेगा और इस तरह से इसका त्वरान निकलेगा आपको टापिक इस तरह से तयार करने हैं यह free body diagram का बहुत important pattern का question है इस तरह के question पूछे जाते हैं ओके चलिए इसके माद हम देखें अगला pattern तो अगले pattern में फिर मैं आपको एक तरह का situation आपको संजा रहा हूं और उस पर फिर अपन एक best question कर लेंगे ठीक है तो अगला situation इस तरह से है देखो situation को आपको ध्यान से समझना है ऐसे बहुत से question है लेकिन कुछ question आपको करा देता हूं मैं यह ऐसा situation है देखो एक table है और table के side में पुली लगा हुआ है और यहाँ पर एक object है suppose आप imagine करो यह figure आप साथ में बनाओ तो ठीक रहेगा यहाँ पर suppose एक object रखा ऐसा और इस object को क्या है एक रस्ती के help से इससे attach किया गया है ऐसा और फिर यह इधर इसमें एक और भार लटका हुआ है दो भार लटके हैं इसमें तो यहाँ पर जो भार लटका हुआ है मानलो एक भार यहाँ पर लटका हुआ है इस तरह से ओके इसका जो द्रभ इमान है जो टेबल के टाप पर है इसका द्रभ इमान मानलो M1 है और यह जो लटक रहा है इसका द्रभ इमान मानलो M2 है इस तरह से है और इसमें जो तनावबल है अब यहाँ पर क्या है ए त्वरा पर लटका हुआ है और यहां से पुली घुमने के लिए स्वतंत्र है क्लियर पिये सिच्वेशन पर आप फार्मूला बनाओ चित्र बनाओ यहां पर भी M2 greater than M1 है यहां पर जो तोरार का फार्मूला होगा M2 into G M2 into G upon M1 plus M2 यह condition में यह फार्मूला होगा तोरार का फार्मूला M2G upon M1 plus M2 होगा और T कमान बस यहां पर 2 नहीं रहेगा पहले के फार्मूला से तो T equal to हो जाएगा M1 into M2 upon M1 plus M2 into G यह A equal to M2 into G upon M1 plus M2 और T equal to M1 into M2 into G upon M1 plus M2 यह हो गया लिखो आप इस question को बस इस situation पर आपको free body diagram है और यह चलिए इस पर question करते हैं यह question करते हैं और इस question को आप solve करो यह आपके सामने question है इस question को अपने को solve करना है चलिए पीछे formula है और यहां पर यह question है यह formula है इस तरह से आपको question पूछा जाएगा ऐसा तो दोनों का गर्ण करना है तोरण का बताए कितना आएगा वेल्यू सिर्फ तोरण की गर्णा करना है इसमें चलो तोरण की गर्णा करना है वैसे आप दोनों कर लो कोई problem नहीं है 5.55 ठीक यह तो बहुत आसान question है न क्या हो जाएगा अभी हमने पढ़ा है a equal m2 into g upon m1 plus m2 कुल मिला आपके आप समझ रहे हो गए कि इस तरह के question को बनाने के लिए आपके अंदर क्या ही skill होना चाहिए कि आपको situation पर best formula लर्न होना चाहिए इस special situation पर best formula लर्न होना चाहिए उसके बाद कुछ भी नहीं रखा है सिधा आपको formula value put up करना है अब यहां पर सब value दिया हुआ है तो m2 का value क्या दिया है 5 kg यह हो गया 5 g के value का आप 10 ले लो और m1 प्लस m2 तो कितना हो जाएगा 5 प्लस 4 यह 5 है और यह 4 है कितना हो जाएगा यह 50 अपान 9 50 अपान 9 ठीक है तो कितना हो जाएगा नियर अबाउट 5.5 नियर अबाउट 5.5 भी समझ लो meter per second square यह इसके value हो जाएगा तो तोरण इतना होगा तनावबल की गर्णा कर लो आप tension force 2000 upon 9 होगा ठीक tension force कितना हो जाएगा 200 sorry 200 upon 9 चली एक question में और देता हूँ इस तरह से जो एक special situation पर based है आप यहाँ पर देखो यह question में क्या दिखाया गया है कि यहाँ पर एक frame है इस frame में एक pin जो लटका है ध्यान से समझा है यह जो pin यहाँ पर लटका हुआ है 20 kg का यह एक रस्ती से लटका हुआ है यह एक रस्ती से लटका है अब इस रस्ती को यहाँ से एक और रस्ती से attach करके T2 tension force से इधर attach किया गया है और यह यहाँ से 30 degree का angle बनाता है तो यहाँ पर question में पूछा गया है T1 और T2 के मान गयाद किजिए T1 और T2 के मान गयाद किजिए कि तनावबल T1 का मान कितना होगा और तनावबल T2 का मान कितना होगा यह हमको निकालना है यह question बहुत ही ज्यादा important है इस तरह के question कई बार पूछे गए है इस तरह के question कई बार पूछे गए है यह भी free body diagram का tension force का ही एक part है जहाँ पर आपको question के situation के base पर समझना है कि कैसे हमको निकालना है चलिए एक बार आप दो मिना ट्राइ करिए फिर मैं आपको समझाओंगा T1 और T2 कमान यहाँ पर गयाद करना है अपने को ठीक है question को पहले ध्यान से समझिए components find करिए इसके उसके base पर यह question बनेगा resolving part component गयाद कीजी उसके base पर यह question बनेगा चलिए यह कैसे solve होगा यहाँ पर हम इसके components find करेंगे थोड़ा ध्यान से समझना भेई यहाँ इसके components क्या हो जाएंगे एक यह component होगा और यह दूसरा component इस direction में होगा अब यहाँ पर देखना ध्यान से एंगल को समझना ध्यान से यह 30 degree है तो यह भी 30 degree होगा यह भी 30 अंस होगा क्यों 30 अंस होगा एक आंतर कोड है ठीक है तो T1 तो इधर तनाव है यह कोड मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ इसको यह 30 degree होगा अब इस कोड के 30 degree होने से यदि हम यहाँ पर components find करें ठीक है तो इसका components find करें 30 degree होने पर T1 का मालो हम T1 का component find करें तो इस degree और इस side में इसके component क्या होगा चुँकि यह pass वाला angle है यह हो जाएगा T1 cast 30 pass वाला cast होता है तो T1 cast 30 degree होगा यह वाला component और यह वाला जो component है वो हो जाएगा T1 sin 30 T1 sin 30 होगा जो की 20 kg के बराबर होगा ठीक है तो T1 sin 30 20 kg के यह 20 kg के बराबर होगा जो की इसका mass है यह इसका mass है ना इसके इस तरह से अब यहाँ पर देखो यह जो T1 sin 30 है जो उपर की और लग रहा है यह T1 sin 30 यह जो नीचे इसका भार लगा हुआ है उसके साथ में balance है क्योंकि यह जो T1 sin 30 component उपर है और उसके just नीचे में क्या है पिंड का भार है तो पिंड का भार उसके साथ में balance condition में होगा तो यहाँ पर दो situation मिलेगा अपने को पहला situation क्या मिलेगा T1 sin 30 equal T1 sin 30 degree equal to क्या होगा mg होगा भार के बराबर होगा और यह हो जाएगा T1 sin 30 अब sin 30 का मान यहाँ पर रख देता हूँ है sin 30 का value कितना होगा 1 upon 2 equal to m कितना है 20 20 और उसके G का value कितना ले लेंगे 10 ले लेंगे क्योंकि mass 20 दिया हुआ है that implies इसको यह दी हम solve करें तो T1 equal to क्या हो जाएगा देख़ो यह उधर जाके multiply हो जाएगा 40 plus 10 मतलब यह हो गया 400 newton तो T1 का value कितना निकल जाएगा 400 newton निकल जाएगा clear तो T1 का value जब 400 newton निकलेगा तो इस base पर इस base पर हम T2 का value find कर सकते है T2 का value कैसे find करेंगे देखो यहाँ पर यह T2 है वो इसके opposite है बहुत अच्छा question है ध्यान से समझना यह जो direction है T1, cast 30 और इधर कितना है T2 तो दोने दूसरे के just opposite है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फिर पूना पूना यदि हम T2 का value लिखना चाहें तो T2 equal to कितना हो जाएगा T1, cast 30 यह हो जाएगा T1, cast 30 निकलेगी अब चुबके value हम find कर चुके है T1 का उसको value को यहाँ put up कर जाते हैं तो T1 का value हमने क्या find किया है अब 2 के साथ इसको cancel out कराएगे तो हो जाएगा 200 into under root 3 Newton यह second number का answer होगा तो यह जो पहला question है इसका answer हो जाएगा T1 और इसका दूसरा तो question में हमको T1 का value और T2 का value निकालने के लिए बोला है तो T1 का value इतना होगा T2 का value यह होगा यह इसका answer होगा यह बहुत अच्छा question है clear तो यह जो question में आपको बता रहा हूँ यह सभी question इस तरह से free body diagram के बहुत से question होते हैं मतलब वो numericals भी होते हैं और situational best question होते हैं यह free body diagram के question है बाकी इसमें और बहुत practice का जहुरत है यह मैं आपको बता दिया कि इस तरह के question competitive exam में पूछे जाते हैं आप इन future जब IITJ या need का preparation करेंगे तो आपको free body diagram के बहुत से question की practice करना है अभी मैं कुछ question basic foundation का class आई यह 11th का class आई school में इस तरह के question पूछे नहीं जाएंगे लेकिन आपको basic idea के लिए में आपको यह पढ़ा दिया कल के class में हम लोग इसके numericals question करेंगे क्योंकि यह chapter complete हो गया तो कल हम क्या करेंगे numericals question करेंगे इसके बाद फिर हमको घरसर पढ़ना है और उसके बाद फिर हमको वृत्ति गती पढ़ना है clear? या तो एक काम करेंगे part-part में numerical करा लेते हैं उसके बाद फिर घरसर पढ़ने तो घरसर पर numerical करेंगे फिर वृत्ति गती पढ़ने तो वृत्ति गती पर हम numericals करेंगे मतलब part-part में करेंगे ठीक है? Okay कोई problem यहां तक तो part part में पढ़ेंगे देखो क्या है लाजाप मोसन जो गती का नियम का chapter है ना उसमें सब चीज को मैं एक साथ नहीं पढ़ा रहा हूँ part part में अभी मैं पढ़ाया आपको केवल न्यूटन का नियम और समवेक पर अधारित question इसके numericals कर लेते हैं इसके बाद फिर हम करेंगे घरसण उसके question कर लेंगे उसके बाद फिर वृतिगति उसके question कर लेंगे फिर multiple price question को एक साथ कर लेंगे भेले ही ओके एक्ट्वल में घरसण है क्या मैं आप लोगों को जब एक टापिक की स्टार्ट किया तो सबसे पहले मैंने आपको बल पढ़ाया सबसे पहले मैंने आपको बल का concept क्लियर किया और मैंने आपको बताया कि बल physics में एक ऐसा भौती इक एक ऐसी physical quantity है जो बहुत अलग अलग नामों से जना जाता है इसटार्टिंग में यही बात की थी इस चेपटर के स्टार्ट किया तो कि बल एक ऐसी बहुत क्राशी है जो सबसे जादा अलग अलग नामों से जना जाता है तो यहां पर जो हम पढ़ने वाले हैं घरसण व बहुत बारीकी के साथ हम इसमें डिसकस करें कि भाई फ्रिक्षन होता क्या है तो सबसे पहले फ्रिक्षन के बारे में एक सिंगल वाड में आपको बता दूं कि फ्रिक्षन एक्ट्वल में क्या है एक विरोधी बल है फ्रिक्षन एक विरोधी बल है अपोजिसन फोर्स प्रिक्षन ऐसे प attached loved है कि बल का बहुत सा रोल है ईğम कर यह भी एक रोल है कि बल विरोधी भी होता है अपोजिसन फोर्स भी फ्रिक्षन है अब हम यहाँ पर देखें कि किस बात का अपोस करता है अब यहाँ पर हम देखेंगे कि किस बात का अपोस करता है कैसे अपोस करता है क्यों ये विरोधी बल उत्पन हुआ इन चीजों के बारे में हमको पढ़ना है तो सबसे पहले मैं आपको बताया कि friction is a opposition force घर्षण एक विरोधी बल है किस तरह का विरोधी बल है यहाँ पर आप इमेजिन करो आप कलपना करो किमालो हमारे पास यह एक वस्तू रखा हुआ है और इस वस्तू के उपर में मैंने सपोस एक दूसरा वस्तू रखा हुआ है सप यह उपर वाले पिंड को हम इसके उपर सरकाने के लिए आगे खिसकाने के लिए मालो हम इसमें एफ बल लगाते हैं मालो हम इसमें एफ बल लगाते हैं तो जब हम उस पर एफ बल लगाएंगे उसको आगे हम पूस करना चाहते हैं या पूल करना चाहते हैं खीचना या किलना चाहते हैं जो भी हम उसको जब हम आगे खीशते हैं तो यह देखा गया कि इनका जो संपर्क सता है इस संपर्क सता हमें एक विरोधी बलूद्पन हो जाता है और यह इसके गती का विरोध करता है इसको हम पदरशीत करते हैं F, S से यहाँ पर S इस्टेटिक फ्रिक्षन तो पिंड पर बल लगाने से वह उसके ठीक विपृत करता है मतलब वो चाहता है कि वह गती ना करे इस पकार से यह जो विरोधी बल वहाँ पर उत्पन होता है इसी विरोधी बल को हम क्या कहते हैं घरसन बल कहते हैं यहाँ पर यह घरसन बल है अब यह गती अवस्थ हम आता है तो उसमें और दूसरा घरसन उत्पन हो जाता है तो clear घरसन के हैं समझ में आ गया? जब अब इसका हम परिभासा क्या लिख सकते हैं? घरसन की परिभासा अदि हम लिखें, तो घरसन की परिभासा हम बहुत to the point word में लिख सकते हैं, जब कोई पिंड किसी दूसरे पिंड के उपर फिसलता है या फिसलने का प्रयास करता है, यह क्या खालाता है? घरसर्ण बल क्हालाता है. तो यह है, फ्रिक्षन फोर्स. अब हम पढ़ते हैं घरसर्ण का कारण. यहाँ पर हम देखें, कि origin of the friction, घरसर्ण क्यों होता है? सबसे महत पूरुण बात यह है, ए घरसर्ण बल आगिर उत्पन हुआ क्यों? घरसर्ण का कारण क्या है origin आपता friction क्या है तो इसके लिए हम दो concept इसे पढ़ेंगे सबसे पहले पूराना मत प्राचीन कहो ज्यादा सही वर्ट यही है प्राचीन मत इंगलिस में कहेंगे old view प्राचीन मत और व्यू तो यह big equipment क्या होता है देखें पहले यह उना गया कि घरसण के कि जिमिदार कां उसके बाद हम देखेंगे modern भ्यू तो प्राचीन मत में यह देखा गया कि हमको मालूम है यह पिछले किज्चले इसको संपर्क में है तो यह जो इसका संपर्क सत्व होता है इस संपर्क सत्व में इनके जो सत्व है वह कभी भी पूर्णता इसमूत नहीं हो सकता देखो प्रत्यक पदार्थ अडू या पर मडवों से मिलके बना हुआ है तो आप यहाँ पर देखो कि सपोज नीचे का पदार्थ है जो नीचे का पदार्थ है उसके अडू इस तरह से अरेंज होगे मैं प्रापर उसका फीगर बना देता हूँ आपको तो समझ में आएगा यह जब अडूं की हम सरचना को देखेंगे इस पकार से देखो कि जब अडूं की सनरचना इस पकार से क्योंकि अडू स्फेरिकल होते हैं तो नीचे का पदार्थ है उसके अडू इस तरह से अरेंज होगे जब कोई भी सरफेस देखो हम किसी भी सता को जब देखते हैं खुले आख से जब हम खुले आख से किसी भी सता को देखते हैं तो वह सता हमको एकदम चीकना दिखाई देता है माल हम ग्लास के सर्फेस को देख रहे हैं माल हम काच के सतह को देख रहे हैं और काच के सतह को देखने पर हमको ऐसा लगता है कि वह बिल्कुल चीकना है बिल्कुल स्मूथ है लेकिन यदि उसको किसी माइक्रोस्कोप से देखा जाए जो उसको traveling microscope से देखा जाए या किसी ऐसे microscope से देखा जाए जो बहुत ही ज्यादा resolution का है मतलब बहुत ज्यादा power है जिसका तो आपको उसका जो surface है जिसको आपको खुले आँख में बिल्कुल चीकना दिख रहा है वो आपको ऐसा दिखेगा उसका कारण क्या है कि उसके सहता में जो अडू या पर्माडू arrange है वो spherical है और spherical body को जो arrange करोगे तो इस तरह का condition बनेगा तो यह होगा अब इसके उपर में जो दूसरा पदार्थ है देखो इसके उपर में हम दूसरे पदार्थ के atom की समझना को इस पकार से पदसीद करें इस पकार से यह मैं कुछ figure बना रहा हूं इस spherical ball बना के ही तो यह अडू क्या है उसके उपर है यह सब joint हैं लेकिन यहां पर ćका साब figure अरेंज करने में देख लेना अपनों अलग इस तरह से अब होगा क्या कि जब हम ऊपर के पिंड पर बल लगाएंगे इस पकार से जब हम ऊपर के पिंड पर बल लगाएंगे तो यह बल लगाने से उपर के सत्ह पर बल लगाने से बनता है और यह cavity के बनने से यह वाला जो उपर का जो spherical particle है उसमें जाके फस जाता है मतलब उसका एक individual आपको figure बना दूँ तो इस तरह से figure बनता है मैं उसका एक individual figure बनाता हूँ यह है दो atom का cavity और यहाँ पर यह आके इसमें फस गया यह है अब यह person इसको रोकता है गती करने से यह इसको गती करने से रोकता है इस प्रकार से हर atom जब उपर का जो पदार्थ है उपर का जो पिंड है उसको हम गती कराने का कोशिश करते हैं तो उसके संपर्व सता का हर atom अपने नीचे के जो spherical cavity बना है गढ़्धा बना हुआ है वहाँ पर जाके फस्ते जाता है लाक होते जाता है उसको हम कहते हैं इंटर लाकिंग एक्चल में इसका कारान का है हिंदी में इसको बोलते हैं अंतर ग्रंथन अंतर ग्रंथन हिंदी में बड़ा कठी नाम है अंतर ग्रंथन कहते हैं इंगलीश में बोलते हैं इंटर लाकि इंटरलाख होना मतलब एक के बाद एक लाख होते जाना इस प्रकार से ये जो अंतरव्रंथन है ये इसका कारण है जैसे आपको कभी भी competitive exam या कहीं भी पूछा जाए कि भाई उसका old view क्या है या खाली घर्षण का कारण क्या है तो यदि आप सन्में अंतरव्रंथन दिया हो तो उसको आप सही आंसर करोगे अंतरव्रंथन इसका कारण है इसको बोलते हैं इंटरलॉकिंग अब देखो यहां पर दूसरा रिजन जिसको हम क्या करते हैं आधुनिक मत सेकंड है आधुनिक मत या माडर नव्यू तो आधुनिक मत क्या होगा देखो माडर नवी को मतलब क्या है आधुनिक टाइम में माडर नटाइम में यह माना गया कि यह जो एटम है वो वास्तों में एक पदार्थ जब दूसरे पदारत के समपर्क में आता है तो इनके मद्ध में इंटर अटामिक अट्रेक्ष्टन फ्रोष लगता है अंतर अब इन दोनों पिंडों की बीच में इन दोनों पिंडों की बीच में यह आकर्षण का बल लगा होता है क्योंकि एक एटम दूसरे एटम को अपनी और खीच के रखता है जिसको बोलते हैं अंतर आडविक आकर्सन तो जब एक पदार्थ दूसरे पदार्थ के उपर होता है तो नीचे वाले पदार्थ का जो एटम है वह उपर वाले पदार्थ के एटम को अपनी और खीच के रखत इस तरह से जब उपर के पिंड के उपर बल लगाने पर इनके बीच में जो इस तरह से इंटर एटामिक अट्रेक्शन फोर्स होता है वो काराण होता है क्या इसका घरसन का इसको बोलते हैं अंतर आण्विक आकर्षण, इंटर एटामिक अट्रेक्षण, इसको बोलते हैं अंतर आण्विक आकर्षण, इंटर एटामिक आकर्षण, इसका आधुनिक मत, तो दोनों मत को ध्यान में रखना, ओल्ड व्यू क्या है, प्राचीन मत क्या कहता है, कि अंतर वंथन इसका कारण है, और आधुनिक मत क्या कहता है, ये अंतर आण्विक आठेक्षण फोर्ष इसका कारण है, क्लियर यह आप देखनो आप इसका चाहो एक बार इसकीन साथ लेलो कोई प्राब्लम यहां तक किसी को चलिए अब हम पढ़ते हैं आगे घर्षण के प्रकार देखो जैसे मैंने आपको भी घर्षण बताया अब हम देखते हैं कि घर्षण कितने प्रकास हो सकता है तो सबसे कि हम देखें कि इस्तेटिक घर्षण बहुत कामन न सा concept चोटा टापिक है बहुत GREEN लेकिन तो इस्तेटिक घर्षण नामचे च्रिक्स्टा या इस्तेटिक घर्षण का मतलब होता है जब कोईपिंड य máquinas के उपर में इस्थी रवस्था में रहता है तो उनके मद्य जो घर्षण बल लगता है वो स्थैतिक घर्षण है आप ऐसा मद समझ्या कि घर्षण गती होते समय ही लगता है यदि एक टेबल के उपर में एक बुक रखा हुआ है तो वह भी घर्षण के कारण उसके उपर में ठा गरसंड कबल है घरसंड जैसे मैंने आप बता इंटर एटामिक एट्रक्शन फोर्स तो जब एक पिंड दूसरे पिंड की उपर रखा जाएगा तो इस पकार से देखो यह फीगर में फिर आपको बना के समझा रहा हूं सब इसी फीगर के एस्प्रेनेशन पर ही बेस्ड है पूरा चेप्टर का एस्प्रेनेशन यही है तो यह मालो एक पिंड एक पिंड के उपर में रखा हुआ है अब जैसे ही हम क्या करेंगे दूसरे कि मालो कोई भारी अबजेक्ट है कोई बड़ा पिंड है और उस बड़े पिंड को क्या करना चाहते हैं आप धकेलना चाहते हैं पूस करना चाहते हैं तो मालूम है आप बल लगाते हो उसके बाद भी वह पिंड क्या होता है आगे नहीं खी सकता ऐसा तो नहीं कि हम धकेल ह और ंधकेल न सुनो जाता है तब हम किसी को बुलाते हैं आ भाई तुभी थोड़ा इसको फूश कर तुभी धकेल उससे भी नहीं होता है तीसरे आदमी को बुलाते हैं तो बल लगाते ही वह गति-प्राणम क्यों नहीं कर देता उसका कारण यह है कि जैसे हैं इसे हम इस पर पर बल लगाते हैं तो बल लगाते ही क्या होता है इन दोनों के संपर्क सतह में एक फ्रिक्षन फोर्स डवलप हो जाता है और इस फ्रिक्षन फोर्स के डवलप होते ही fs यह इसका विरोग करता है यह इसका विरोग करता है और जब तक हमारे द्वारा लगाएगा है वाहबल का मान इसके इससे कम होता है मतलब जब यहां पर मैं ऐसा कह सकता हूँ कि जब fs का मान कम होता है किसे f से ऊपिंट फिषी को था माएं तो के सब quests को जादा ह्योता है और हमारा दुछ वाव herbal के मांग होता कियुक्ष्राइवाद का कभ लाग्यों आहिए पिछे पंदरह न्यूटर्ण का फॉर्स लग रहे हैं असके funda लीइखें कुंठाहैं प गतिय आवस्था में मतलब क्या हुआ इस्ठेटिक घरस्टिरा वस्था में ज़हाए कि वह भान लगाने के बाद भी पिंड एदी असी रवस्था में बने है तब उसके बीच में संपर्क सतह और उसके पिच में जो विरवधी बल लगता है उसको इस्थाथिजिक घरषण के बल बोलते हैं इस को बहुत अलग अलग मैं बहुत अराम से समझा रहा हूं ताकि आपको यह concept बहुत अच्छे से clear रहे क्योंकि कई बार मैंने देखा है कि यह चीजें समझ में IG रहती फिर हम इसके निमेर कर और conceptual question तो बिल्कुल बना ही नहीं पाते हैं तो एक-एक चीज को ध्यान से समझो अब मैं आपको condition बता रहा हूं सी मान घरसर का देखो इस figure में मैंने आपको बताया कि जब A face का मान F से अधीक होता है मतलब घरसर बल का मान जो है हमारे दर लगाएगा है वाह बल से अधीक है तो pin फिसल नहीं हो जब दोनों आपस में बराबर हो जाते हैं मतलब यहाँ पर जो हम वाह बल लगा के रखे हैं यह वाह बल और इनके संपर्क सता पे लगने वाला जो इस्टेटिक फ्रिक्शन का फोर्स है इस जारेक्शन में यह मालो Fs यह मालो Fs है और जैसे ही F का वेल्यू Fs के बराबर होता है तो वह सीमान्द घरसर की स्थिती में आ जाता है हाला कि इस अवस्था तक पिंड इस्थीर अवस्था में रहता है यही वह सार्प पोजिशन है जिसके पूर्व वह इस्थेतिक में रहता है और जिसके पस्चात वो गतिक घरसर के कंडिशन में आ जाता है तो यहां पर जब लिमिटिंग फ्रिक्शन का कंडिशन आता है त जब इस्थेतिक घर्षण के सीमा का अंध हो जाता है या जिस मान के बाद इस्थेतिक घर्षण गतिक घर्षण में परिवर्टन हो जाता है उस आखरी लिमिट को उस लास्ट लिमिट को हम क्या कहते हैं limiting friction कहते हैं गतिक घर्षण कहलाते हैं यह कहलाता है limiting friction ओके तो यह हमारा limiting friction का concept है सिमान्द घर्षण का और इसके बाद हम समझते हैं गतिक घर्षण अब क्या होता होगा आप समझ सकते हो गतिक घर्षण का concept क्या है गतिक घसन में क्या होता है कि सपोस कोई आपजेक्ट मालो यह कोई आपजेक्ट है और इस आपजेक्ट के उपर में हमने यह दूसरा आपजेक्ट रखा हुआ है जैसे मैं आपको बार-बार यह फीगर बता रहा हूँ महत्तपूर्ण तो यही है इस पर हम बल लग लगाते हैं और इसके विप्रीद दिशा में चलो नहीं बना दिया यह présentप लग गया अब यहाँ पर देखो यह हमारे दूर्ण लगाए गया वह बल है और यहाँ पर हमारे दूर्ण लगाए गया बल क्या है एफ TAS एफ हैसे तो अब एफ एस ना लिखके मैं इसको लिखता हूं एफ के क्योंकि जैसे ही जैसे ही क्या होता है पिंड इससी लवस्था से गती लवस्था में आ जाता है अब यह मूविंग बाडी है अब यह मूव हो रहा है यह बाडी मूविंग बाडी है गती सी लवस्था में तो गतिसी जवस्था में का होता है उसके वाहेबल का मान मतलब अब हम जो इसमें वाहेबल लगाए हुए है वह इसका मान अधीक हो जाता है कि इसके काइनेटिक फ्रिक्षन से गतिक घर्षन से उसके गतिक घर्षन से अधीक हो जाता है गतिक घर्षन बल से तो आप पिंड क इस्थैति गहसणड के condition में pin इस्ति रवस्था में बना रहता है। वाय है बलके मान को बढ़ाने पर धीरे धीरे ऐसी condition आती है कि वो दोनों आपस से बराबर हो जाते हैं। मतलब इस्थैतिक गहसरण के सीमा का अंत हो जाता है और जिस सीमा के बाद इस्थैतिक गहसरण गतिक गहसरण वे परवितन हो जाता है उसे हम क्या कहते हैं गतिक गहसरण कहते हैं और वह पिंड गति सी लवस्ता में होता है गतिक गहसरण का मान कांस्टेंट हो जाता है फिर वो गती घरसन उतना ही बना रहता है ठीक है तो यह तीनों का condition है यदि हम इस पर क्या करें एक graph ड्रा करें तो graph हम इस तरह से ड्रा कर सकते हैं इस तरह से आप देखो यह बहुत महत्पूर्ण graph है यहाँ पर हम एक सेक्सिज में बल को बताए है यह बल है clear इसमें घरसन बल यह घरसन बल है एफ हैस और यहाँ पर हमारे द्वार लगाए गया वाह बल है capital F इन दोनों के बीच में हम graph ड्रा करें तो इस तरह का graph हमको दिखाई देता है और यह graph में हम समझते क्या है देखो माले यह o point है तो o से लेके a तक का जो condition है वास्तों में यह यहा तक उसमें इस्थैतिक घरसन का concept उस होता है o से लेके a क्योंकि यहाँ पर देखो दोनों में समझन उपातिक सम्ण आपको दीख रहे है समझन उपातिक सम्ण दीख रहे मतलब जिस ratio में friction force बढ़ता है उस रेशियों में static friction force भी बढ़ता है इस प्रकार से यह state line है A से लेके B तक का जो condition है वो वास्ताव में सिमान्द घर्षण का condition है यह सिमान्द घर्षण है इसके बाद B से लेके C तक का या उसके आगे जो आप देख रहे हो वो क्या है गतिक घर्षण है यह क्या है गतिक घर्षण इस प्रकार से देखो इसमें जो घर्षण है इस्थेतिक घर्षण सिमान्द घर्षण और गतिक घर्षण का ग्राफ इस प्रकार से खीचा जा सकता है आगे समझ में आपको मैं कोशिस करूँगा कि जून से बायो का भी क्लास हो जाए मैं कोशिस कर रहा हूं कि एक अच्छा क्लास आपके लिए हम बायो का स्टार्ट कर सकें जून में बाकि वो देखेंगे mathematics का class तो June में theory start हो जाएगा अगला हमारा topic है घरसन्ड के नियम देखो घरसन्ड का नियम यहां बहुत महत्पूर टापिक है कि जो हम घरसन्ड पढ़ रहे हैं यह घरसन्ड का वास्ताव में क्या rule है किस किस का तरह के rule system इसमें काम करते हैं यह हमको समझ है घरसन्ड का नियम आज का class basic concept का class है वैसे बहुत छोटा टापिक है दो लेक्चर में ही यह chapter complete होयागा दो से ज्यादा लेक्चर नहीं चाहिए घरसन्ड के लिए उसके बाद हम इसके कुछ numerical कर लेंगे तो घरसन्ड का नियम में सबसे पहले अपन पढ़ेंगे इस्थैतिक घरसन्ड के नियम या सिमांत घरसन्ड के नियम दोनों में लागू होता है वो इस्थेतिक घरसर या सिमान्त घरसर देखो इसके कुछ नियम है वैसा तो कुछ theoretical points है एक ही mathematical points है जो बहुत कामान है इसको अपने को समझना है इस्थेतिक घरसर या सिमान घरसर का नियम ये कहता है पहला नियम कि यह क्या होता है इसकी दिशा इसकी दिशा सदेव वाहे बलके विप्रित दिशा में होता है अभी आपने सभी figure में देखा है यहाँपर मैंने आपको सभी figure में बताया है यह वाइबल है और यहां पर देखो इसकी दिशा इसके विप्रिफ है चाहे इस्थेतिक घशन हो चाहे गतिक घशन हो वैसे इनके जो रूल है उसमें सभी पाइंट केवल एक पाइंट को छोड़के सब इस्थेतिक घशन में भी लागू होते हैं और गतिक घशन में भी लागू क्या होती है सद्यों इसपर्स रेखी होता है इसकी दिसा सद्यों इसपर्स रेखी होता है Tangential Direction में होता है मतलब जहाँ पर संपर्क सता होता है जिस प्वाइंट पर दोनों पदार्थ एक दुसरे को संपर करते है या एक दुसरे के कांटेक्ट में होते है वहां पर जो हम ispers रेखा ड्रा करते हैं वहां पर जो ispers रेखा हम खिसते हैं उसी दिशा में क्या होती है? सदेव इसकी दिशा होती है. इस पकार से क्या कह सकते हैं? कि इसकी दिशा सदेव इस परस रेखी दिशा में होता है. तीसरा महत्पूर्ण बात यह है कि संपर्क छेत्र फल पर निर्भर नहीं करता है. यह संपर्क संपर्क सतह की प्रकृती पर निर्भर करता है. यह दोनों बहुत बहुत पूर्ण बात है ध्यान रखना. इसको मैं हाइलाइट करता हूं सुनों ध्यान से. संपर्क छेत्र फल पर निर्भर नहीं करता है. दोनों को जो संपर्क छेत्र फल है उस पर वो डिपेंड नहीं करता है. लेकिन संपर्क सतह की प्रकृती पर नेचर आप दा सर्फेस उस पर डिपेंड करता है. कैसे करता है डिपेंड उस पर कि यदि सर्फेस खुरदूरा है रफ है तो वहाँ पर क्या होता है घर्षनड बाल कमान अधिक हो जाता है. किन्ति यदि हमारा जो सर्फेस वह स्पूथ है जिखना है तो आपर घर्षनड बाल कमान अधिक हो जाता है देटमिंस यह नियम है कहता है घर्षनड का कि यदि छेतर फल किपेंड नहीं पर दा करता है लेकिन संपर्क सतह के नेचर पर डिपेंड करता है असके mathematical point है वो क्या है देखो mathematical point इसका fifth number का point इसको मैं next slide में आपको समझा रहा हूँ क्योंकि सबसे महत्पूर्ण point तो वही है सबसे महत्पूर्ण point वही है fourth number का point fifth ना ये rule क्या कहता है इसको समझाने से पहले मैं आपको एक छोटा सा फीगर बना को इसको explain करूं मालों ये कोई पिंड है और इस पिंड के उपर में ये कोई दूसरा पिंड इस प्रकार से रखा हुआ है यहां पर रखा हुआ है अब यहां पर होता क्या है इस पिंड का भार नीचे क्यों करेगा और इस पिंड का भार ये जो प्रतिक्रिया बल है वो उपर क्यों करेगा ये reaction force है ये इसका weight है mg इस तरह से तो यहां पर ये पिंड पर भार नीचे क्यों करेगा करता है reaction force उपर क्यों करता है और यदि हम इस पर बल लगाएं यदि हम इस पर बल लगाते हैं तो मालो बल की दिशा ये है तो आपको मालूम है कि इसके संपर्व सतह में घर्षार की दिशा ये होगा इस तरह से किसी भी पिंड पर इसका डारेक्शन होता है फोर्स लगाने का ये फ्रिक्शन फोर्स है इस तरह से किसी पिंट पर बल लगता है यह बल के वियोजन है किस किस दिशा में कौन कौन सा बल लगता है तो यहाँ पर चौथानियम यह कहता है कि जो यह friction force का मान है Fs यह proportional to R होता है अभिलम प्रतिक्रिया बल के समान उपाती होता है यह इसका rule है मतलब घर्सन बल का मान इस्थेतिक घर्सन बल का मान जो होता है वह अभिलम प्रतिक्रिया बल के समान उपाती होता है अब यदि हम इसको कैसे हुआ यह आप समझ भी सकते हो अभिलम प्रतिक्रिया बल हमेशा भार के बराबर होता है जैसे यहाँ पर मैं आपको एक example दूँ कि आपने देखा होगा कि माहलो हमारे पास छोटा पिंड है तो हम उसको असानी से पूस कर लेते हैं लेकिन भारी पिंड हो तो हम उसको अकेले धकेल नहीं पाते हैं किसी और का help लेना पड़ता है क्यों कि जो पिंड जितना भारी होगा जिस पिंड का द्रब्यमान जितना अधीक होगा उसका अभिलम प्रतिक्रियाबल उसका जो नार्मल रियक्शन फोर्स है वह उतना ही अधीक होता है जो फोर्स जिस तरह से इस्थेतिक घर्षण बल का मान जितना अधिक होगा अभिलम प्रतिक्रिया बल का मान भी उतना ही अधिक होगा तो आर जो है एमजी के बराबर होता है भारी पिंड का प्रतिक्रिया बल जादा होता है तो इस नियम में यह बताया गया कि यहाँ पर जो घरसन बल का मायन है वो R के समन उपाती होगा, क्यों होगा? कि अभिलम प्रतिक्रिया बल जितना जादा होगा, that means object जितना है भी होगा, उतना ही जादा उसमें friction force होगा, और इसलिए हमको उसको क्या करना है? उसके इस स्थिती में परिवर्तन करने के लिए हमको जादा बल लगाना पड़ता है, तो Fs समन उपाती R होता है, यह आप ध्यान में रखना, और इस पकार से जिए हम इसको आगे साल्व करें, तो that implies यह होगा, Fs equal to mu s into R, और यहाँ पर यह जो mu s उप्योग किया जा रहा है, आगे मैं बताता हूँ वो क्या है, that implies इसको आगे साल्व किया जाए, तो mu s equal to हो जाएगा, Fs upon R, mu s equal to Fs upon R हो जाएगा, और यह mu s का नाम क्या है, इस थैतिक घर्सनर्ड गुणांग, यहाँ पर mu s को कहा जाता है, इस थैतिक घर्सनर्ड गुणांग, इस थैतिक घर्सनर्ड गुणांग, coefficient of, coefficient of static friction, coefficient of static friction, इस थैतिक घर्सनर्ड गुणांग इसको कहा जाता है, mu s को, तो mu s equal to Fs upon R होता है, और कभी भी हम R equal to क्या लिख सकते हैं, mg लिख सकते हैं, ध्यान में रखना, कि यहाँ पर R जो होता है, वो हमेशा mg के बराबर होता है, अभी अविलम प्रतिक के अबर हमेशा पिंड के भार के बराबर होता है, यह कहलाता है, इस थैतिक घर्सनर्ड के समझो, घर्सनर्ड के नियम में सबसे पहले हमने पढ़ा, इस्थैतिक घर्सनर्ड या सिमांद घर्सनर्ड के नियम, इस्थैतिक घर्सनर्ड के नियम या सिमांद घर्सनर्ड के नियम में सबसे पहले हमने देखा, इसकी दिशा सदे वाय है बलके विप्रिदिशा होती है, मानि इसका जो direction है वो y है बलके opposite होता है पहला rule दूसरा rule में देखा इसकी दिशा सदे इसपरस रेखी होता है मतलब इसका जो direction है वो tangential direction में होता है जहां पर हम क्या करते हैं टेंजन डा करते हैं उस direction में होता है संपर्क छेत्रफल की प्रकृती पर निर्भर नहीं करता है इसके बाद हमने fifth number के point में देखा कि ये इस तरह से ये जो इस्थेतिक घर्षण बल है वो अभिलम प्रतिक्रिया बल के समानुपाती होता है जितना अधिक अभिलम प्रतिक्रिया बल कमान होगा उतना ही अधिक क्या होता है इसका value होता है यहाँ पर फिर हमने इसको बराबर को एक constant multiply किया यह μुवेस कहते हैं और μुवेस को कहा जाता है इस थैतिक घर्षण बुणांग coefficient of static friction ओके clear यहाँ तक सब को नेस्ट अपन देखते हैं गतिक घर्षणर के नियम गतिक घर्षणर के नियम ला आप काइनेटिक फ्रिक्सन ला आप काइनेटिक फ्रिक्सन तो काइनेटिक फ्रिक्सन या गतिक घर्षणर के नियम क्या है देखो काइनेटिक फ्रिक्सन में जब पिंड गती अवास्थ हमें आ जाता है तब हम उसको क्या कहते हैं काइनेटिक फ्रिक्सन कहते हैं तो यहां पर ध्यान दखना कि 1, 2, 4 पीछे जो मैं बताया उसमें 1 से 4 तक 1 से 4 तक का जो नियम है वो इस्थैतिक घर्षण की तरह है उसी को कापी करना है आपको एक से लेके 4 तक का जो नियम है वो इस्थैतिक घर्षण के नियम को ही कापी करना है जो मैं आपको समझा दिया तो पांचवा क्या है पांचवा में नामिनल चेंज है जैसे हमने वहाँ पर कहा F S proportional to R यहाँ पर हम कहेंगे F K proportional to R क्योंकि यहाँ पर kinetic friction force है आगे जब हम इसको salvo करेंगे तो that implies इसको हम लिखेंगे F K equal to और यहाँ पर लिखेंगे Mu K into R अब यह गतिक घर्षण कुणांग हो जाएगा therefore इसको हम कहेंगे Mu K equal to F K upon R यह इसको value हो जाएगा इस तरह से और यह है Mu K equal to F K upon R और यहाँ पर यह जो Mu के बताया गया यह जो Mu के बताया गया यह Mu के क्या है यह है गतिक घर्षण कुणांग गतिक घर्षण कुणांग coefficient of kinetic friction coefficient of kinetic friction coefficient of kinetic friction तो यह देखो F K proportional to R हो F K equal to Mu K into R हो जाएगा और Mu K यह तो S के जगा के लिख देना है तो static friction coefficient और kinetic friction coefficient यह same to same है तो यहाँ तक जो topic मैं आपको आज पढ़ाया वो friction का बिल्कुल basic concept है और only one lecture और में यह chapter complete हो जाएगा Actually मैं इसको गतिक के नियम के साथ में continuous पढ़ाना चाहता था कई student comments भी कर रहे थे सर घर्षण नहीं पढ़ाएंगे लेकिन मैंने planning किया कि उसको क्या है पार्ट पार्ट में पढ़ाया जाए जैसे भी मैं गतिक खासकर जब numerical कराता हूँ मैं तो पूरे chapter निमेरकल एक साथ कराऊंगा तो पूरा mix up हो जाता है तो हमने अभी numerical गतिक के नियम पर कर लिया अब हम एक बार numerical सिर्फ घर्षण पर कर लेंगे फिर हम numerical सिर्फ वृति गति पर कर लेंगे तो इससे क्या होगा कि आपके special individual topic पर कमांड बढ़ेगा यह ज़्यादा अच्छा तरीका है कि आप क्या है एक एक topic पर 100% कमांड करते जाओगे तो अब कल के class में हम इसके विराम कोड घर्षण कोड घर्षण कम करने के उपार घर्षण के लाभानी यह जो भी discussion है या अन्नत समतल पर घर्षण वगरा का condition मैं आपको कल explain कर दूँगा ठीक है यह ज़्यादा contents हुआ तो तीन lecture में complete करेंगे कभी आप पढ़ाई हडबड़ी में मत करो सभी student को मैं suggest करता हूँ कि पढ़ना एक ऐसा अपचारिता पूरा करने वाला process नहीं है कि फटा फट फटा फट कोर्स पूरा करना है करके पढ़ाई कर लिया और आता कुछ नहीं आप बहुत relax चीजों को बहुत सुक्षमता से समझते हुए पढ़ते अभी हमारे पास बहुत sufficient time है अभी हम 11th class में है और home examination है तो चीजों को अराम से और बहुत सुक्षमता से पढ़ो जितना पढ़ाया जाता है उसको आप same day में prepare कर लो जितना भी पढ़ाया जाता है आप उसी दिन में तयार कर लो जितने भी student teacher के साथ चलते हैं teacher के साथ चलते हैं मतलब जो पढ़ाया जारे उसको तयार करते जाते हैं वह student बहुत rise करते हैं इतने साल का मेरा यह experience है ऐसा talent जैसा कोई बहुत अध्भूत चीज किसी के पास नहीं होता सब के सब regularity के साथ में जो मेहनत करते हैं जिसमें consistency होती है जिसमें निरंतरता होती है काम करने की वह धीरे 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 rise कर लेता है ठीक है बहुत हड़बड़ी में करने का चीज नहीं है वो तो यहां तक आप लोग कल तयार करके आओगे और कल हम लोग पढ़ेंगे इस chapter का सबसे महत्पूर्ण सबसे महत्पूर्ण जो परिक्षा में आता ही है जिससे निमेर्कल भी बहुत बनते हैं वह है घर्षण कोड तथा विराम कोड और दोनों में संबंध घर्षण कोड क्या होता है देखो एंगल आप फ्रिक्षन के हम एक फिगर के हल्प से सबसे पहले समझे पहले फिगर ब इस तरह से यह एक फिरिक्षन सता है समझो घर्षण से युक्त सता है यहां पर इसके हम कंपोनेंट्स सब देखें यह इसका भार mg नीचे है और इस पर जो प्रतिक्रिया बल होगा उसका मान उपर होगा इस तरह से मान लो इसमें बल इधर हम लगाते हैं तो बल इस और लगाने पर इसमें जो घर्षण का दिशा होगा यह सब आपको प्रिवियस क्लास में समझाये जा चुका है यह इसके घर्षण का दिशा होगा एफेस इस पकार से तो यहाँ पर कौन-कौन सा मेल्यू क्या है देखो यह एफेस है और यहाँ पर यह जो है यह अभिलम प्रतिक्रिया बल है आर जो की एम जी के बराबर होता है यह वाइबल है एफ इस तरह का सीच्वेशन किसी भी पिंडे में बनता है जब हम बल लाराते हैं तो यहाँ पर जो दो बल है एक अभिलम प्रतिक्रिया बल और घरसंड बल इन दोनों बल का परिणामी यदि हम इन दोनों बल का यहां पर परिणामी ड्रा करें यह मालों इन दोनों बल का परिणामी है यह जो ब्लू कलर से मैं बनाया यह दोनों बलों का क्या है परिणामी है इसका ये दोनों का परिणामी बल है और ये जो परिणामी बल है वह अभिलम प्रतिक्रिया के साथ यहाँ पर जो कोड बना रहा है ये कोड इसको हम घरसनर कोड कहते हैं और इसको हम लेम्डा से पदसित करते हैं ये कहलाता है यहाँ पर घरसनर कोड की परिभासा हम कैसे अभिलाम प्रतिक्रिया तथा इस्थैतिक घर्षण का परिणामी उनका जो रिजल्टेंट है वह अभिलाम प्रतिक्रिया के साथ जो कोड़ बनाता है उसे हम क्या कहते हैं घर्षण कोड़ कहते हैं अभिलाम प्रतिक्रिया तथा इस्थैतिक घर्षण का परिणामी अभिलाम प्रतिक्रिया के साथ जो कोड़ बनाता है उसे हम घर्षण कोड़ कहते हैं एंगाला फ्रिक्षण कहते हैं क्लियर अब यह दि हम को इसका मान निकालना है तो इसके लिए हम क्या करते हैं यहां पर एक कंस्क्षन करते हैं एक रचना करते हैं यहां से मैं इस पर लंब डाल दिया मालो ये इस पर एक लंब है इस तरह से और ये जो लंब हमने यहाँ पर डाला ये मालो है बिंदू O है ये A है और ये B है तो यहाँ पर एक त्रिभूज बनेगा समकोर्ट त्रिभूज OAB तो हम यहाँ पर देखें समकोर्ट त्रिभूज OAB में यदि हम संकौर्ण दिभूज oab इसमें यदि हम 10 lambda निकालें, तो क्या हो जाएगा 5 देखो 10 lambda इक्वल 10 lambda यदि हम निकालें यहां से तो 10 lambda इक्वल क्या हो जाएगा लंब बटे आधार तो lambda का सामने वाला lump होगा जो की a b है तो lump हो जाएगा a b और बटे इसका आधार तो आधार क्या है इसका o a o a इसका आधार है तो a b upon o a होगा that implies आगे इसको हम साल्व करें तो 10 lambda equal to a b a b का जो मान है ये जो a b का मान है वह चूंकि a fs के समानतर है a fs के समानतर होने के कारण हम उसको a fs के बराबर लिख सकते हैं तो ये हो आएगा a fs और o a क्या है देखो o से a ये क्या है r है मतलब प्रतिक्रियबल का direction है तो इसको हम क्या लिख सकते है r a fs upon r इस तरह से a fs upon r का value कितना होगा चूंकि हमको पता है कल हमने पढ़ा है कल हमने पढ़ा है fs equal to mu s into r ये हमने इस्थैतिक घहसरण के नियम में पढ़ा है तो यहां से रही हम a fs upon r निकाले a fs upon r निकाले वो mu s के बराबर हो जाएगा इस पकार से हम इसको next line में क्या लिख सकते है therefore 10 lambda 10 lambda equal to mu s ये लिखा जा सकता है और ये जो formula आया यहां पर ये जो formula आया 10 lambda equal to mu s ये क्या बताता है कि इस्थैतिक घहसरण मतलब घहसरण कोड घहसरण कोड का जो इस पर से जया है मतलब उसका जो tangent है घहसरण कोड का जो tangent है वह इस्थैतिक घहसरण गुणां के बराबर होता है क्या बोला मैंने घहसरण कोड का इसपर से जया हम 10 को हिंदी में इसपर से जया बोलते है तो घहसरण कोड का जो इसपर से जया होता है वह μु एस के बराबर होता है मतलब स्थेतिक घरसनर्ड गुणान के बराबर होता है यह इसमें relation है तो यह कहलाता है घरसनर्ड कोड और घरसनर्ड कोड का छोटा सा फार्मूला ठीक है? यह आप समझो एक बार इसको इसकी इन साथ लेलो यहाँ पर complete होगया घरसनर्ड कोड बहुत छोटा सा टापिक है इसके बाद हम पढ़ेंगे विराम कोड चलिए नेस्ट टापिक है हमारा विराम कोड विराम कोड क्या होता है? देखो इसको भी आप चितर के help से ही समझ पाओगे यहाँ पर मैं एक practical demonstration से आपको इसको समझा रहा हूँ पहले उसके बाद मैं इसको आपको define करूंगा आपने बच्चों का फिसल पट्टी देखा होगा बच्चों का फिसल पट्टी जिसको हम inclined plane बोलते हैं नत समतल बोलते हैं तो यहाँ पर जो बच्चों का फिसल पट्टी होता है inclined plane जो होता है वह एक निश्चित कोड से जुका हुआ रहता है एक निश्चित कोड से जुका रहता है एक निश्चित कोड पर ही हम बच्चा जब वहाँ बैठता है तो फिसलता है ये मैंने एक plane surface ये scale मैंने एक रखा हुआ है ध्यान से इसको समझना ये scale मैं यहाँ पर रखा हूँ जिसको भी मैं plane रखा हूँ अब मैंने क्या किया ये एक sharpener है इसको मैंने एक side में रख दिया एक किनारे में रख दिया अब मैं इसके एक ind को इसी रखा हूँ और दूसरे ind क को धीरे धीरे उपर के रूठा रहा हूं तो देखो एक निश्चीत कोण में आने के बाद यह सार्पनर क्या हुआ उसमें लुठकने लगा मतलब जब यहां रखा हुआ था देखो अभी यहां पर रखा हुआ है और यह स्थीर है मतलब अभी इस्टेटिक फ्रिक्सन के कंडि जुकाओ है और उस जुकाओ के बाद यदि हम कोण के मान को उससे ज्यादा करते हैं तो सिमांत घरसण की जो इस्थिती है वह समाप्त हो जाती है और वह गतिक घरसण में कर्वर्ट हो जाता है तो जिस कोण के पस्चात सिमांत घरसण गतिक घरसण में परिवर्तित हो जात इसको विराम कोड इसलिए कहते हैं क्योंकि उस कोड तक वह विराम अवस्था में रहता है उस कोड को उससे ज्यादा करने पर वह गती अवस्था में आ जाता है इसलिए उस कोड को हम क्या कहते हैं विराम कोड कहते हैं एंगल आप रिपोस कहते हैं यहां पर आप फिगर में इसको एस्सप्रींड कर रहे हूँ देखो मालो यह कोई संतल है और इस समतल पर हमने एक इस तरह से को कि यह कोट्ण बनाया हुआ है आप इस अंपर कोई पविल क्या होता है इसमें फिशलने लगता है योद इस Est Mark पर यह फिसलने लगता है अप इसको इधर भी बना सकते हो चलिए मैं इसको इधर से बना दिया यह एक ही मतलब है इस कोड पर पिंड उसमें फिसलने लगता है तो यह क्या कहलाता है इसका विदाम कोड कहलाएगा मानलो यहां पर मैंने एक पिंड बना दिया यह एक पिंड बना दिया यहां पर अब यह पिंड इस स्थिती में इस पर फिसले लगता है इससे कम कोड़ पर वो नहीं फिसलेगा और इससे अधिक कोड़ पर फिसलेगा यह इसकी स्थिती है अब इसमें कौन-कौन से बल के घटा कार्य करते हैं यह बल के घटकों को हम यहाँ पर देखते हैं यह इसका भार नीचे की ओर होगा इस दिसा में इस दिसा में इसमें अभिलम प्रतिक्रियाबल होगा क्योंकि अभिलम प्रतिक्रियाबल हमेशा पिंड के लंबत कारे करता है यह इसका विप्रीद बल होगा यहाँ पर क्या होगा इसके घर्ष नर्बल होगा इस तरह से अब यहाँ पर देखो इसके values क्या क्या होंगे यह नत सम्तल को मालू हमने थीटा कोड से जुकाया है तो जब यह पिंड का भार है mg जो नीचे कारी कर रहा है यहाँ कोड थीटा है तो यह वाला 90 होगा जो mg के पास है mg कासhयच हो जाएगा और यह जो mg से दूर है वो mg साइं थीटा हो जाएगा और इसमें घर्ष नबल लगा हुआ है यह इस दिसमें एफस ऑनुट OR आउनु तो एक हो जाएगा mg के घृटक हो जाएगे तो Mg के जो घटक हुए वो कौन किस के साथ में बैलेंस हो रहा है ध्यान से समझना यह जो Mg-Castheta घटक है यह इसके अभिलमब प्रतिक्रिया के द्वारा बैलेंस हो रहा है और जो Mg-Sinetheta है वह Fs के द्वारा बैलेंस हो रहा है इस पकार से यहां पर देखो तो संतुलन की स्थिती या सिमान्त घरसनड की स्थिती में क्योंकि एंगल आप रिपोस क्या होता है या सिमान्त घरसनड की स्थिती होता है तो सिमान्त घरसनड की स्थिती में हम देखें तो सिमान्त घरसनड की स्थिती में क्या होगा सिमान्त घरसनड की स्थिती में यह आर जो ह होगा mg sinθ के बराबर होगा तो हमने यहाँ पर लिक दिया fs equal to mg sinθ और r equal to हमने लिख दिया mgθ यह हमने लिख लिया fs equal to mg signθ, r equal to mgθ अब हम क्या किय 가지iin chicos इसमें इसको विभाजित कर दिये इसमें हम इसको भाग दे दिये तो भाग देने पर क्या हो जाएगा fs upon r equal mg mg के साथ कर जाएगा और sin theta upon cos theta यह हो जाएगा 10 theta इस पकार से fs upon r 10 theta होगा that implies आगे हम इसको solve करें तो fs upon r क्या होता है mu s तो mu s बराबर क्या हो जाएगा 10 theta या इसको क्या लिश सकते हैं 10 theta बराबर mu s एक बराबर मतलब है mu s ए लिखा जा सकता है यहां से आप इसको देखो ध्यान से तो 10 theta mu s के बराबर है और पहले हमने पढ़ा है 10 lambda भी mu s के बराबर है तो यहां से एक बात बहुत इसपर्स क्लियर होता है कि चाहे वह घरसण कोड का इस्थिती हो चाहे विराम कोड का इस्थिती हो घरसण कोड का इसपर्स ज्या भी इस्थैतिक घरसण गुडां के बराबर होता है और विराम कोड का भी जो इसपर्स ज्या है वह भी इस्थैतिक गहसाड गुडान के बराबर होते हैं दोनों उसके बराबर होते हैं इस पकार से हम यह कह सकते हैं कि दोनों आपस में बराबर होते हैं तिसमें हम एक relation बना सकते हैं दोनों में हम एक relation बना सकते हैं क्या relation बना सकते हैं देखो चुकि अभी हमने पढ़ा कि 10 lambda equal to 10 lambda equal to mu s और तथा 10 theta equal to mu s 10 lambda भी mu s होता है और 10 theta भी mu s होता है 10 lambda भी mu s और 10 theta भी mu s होता है therefore इन दोनों से हम क्या सकते हैं कि 10 lambda equal to हम लिख सकते हैं 10 theta और therefore lambda equal to क्या लिखा जा सकता है lambda equal to theta लिखा जा सकता है इस पकार से हम कर सकते हैं कि lambda theta के बराबर होता है अर्थात घरसनार कोंड विराम कोंड के बराबर होता है घरसनार कोड़ सदय विराम कोड़ के बराबर होता है तो एक बहुत महत्पून टापिक है और कभी भी जब एक कोस्चन एक्जाम में आता है तो इसी प्रकार से पूछा जाता है कि विराम कोड़ किसे कहते हैं ये घरसनार कोड़ किसे कहते हैं विराम कोड़ किसी कहते हैं derive करोगे clear यहां तक चलिए तो इसको आप एक बार समझ में आ गया होगा इसको आप इसकी नसाट ले सकते हो और यह बहुत आसान टापिक है आसान है और बहुत ही महत्पूर्ण है अब हम पढ़ते हैं कुछ इसके छोटे छोटे टापिक जिसमें सबसे पहले घर्सनर से लाव हम हानिया बहुत देखो घर्सनर से लाव क्या होता है और हानी क्या होता है तो बहुत common sense की बात है पहले तो आप सोच रहे होगे कि घर्सनर से लाव कैसे होता होगा कि घर्सनर से लाव हानी है लाव कैसे होता होगा तो लाव यह है अब यहाँ पर मैं theoretical लिख नहीं रहा हूं क्यों एस्प्लेन कर रहा हूं घरसणर से लाव यह है कि single word में आप कर सकते हो बिना घरसणर के हम कोई कारे नहीं कर सकते हम खाना नहीं खा सकते हम चल फिर नहीं सकते हम pen से copy पर लिख नहीं सकते हम pencils से copy we can't imagine work without friction हम बिना घरसणर के कारे की कलपना भी नहीं कर सकते तो अब कितना उपयोग है कितना लाव मैं आपको गिनाओ इसमें आप खुछ समझ सकते हैं कितना लाव है एक सब्द में कर सकते हैं कि बिना घरसणर के कारे संभव नहीं है चलना फिरना उटना बैठना खाना पीना लिखना जो भी वर्क आप कर रहे हो और सब में friction है यदि नहीं हो यदि हमारे पैर और जमीन के बीच friction नहीं हो तो हम फिसल के गिर जाएंगे यदि दातों के बीच friction नहीं हो हम खाना निखा पाएंगे यदि पैंसिल और कापी के बीच में friction घरसणर नहीं हो तो हम लिख नहीं पाएंगे तो घरसणर के बिना कोई काम संभव नहीं है तो घरसणर से बहुत लाब है लेकिन घरसर से हानिया भी है घरसर से हानिया क्या है अब हानियों में दो चार हानी मैं आपको गिना देता हूँ बाकी इसमें बहुत से हानी भी है हाला कि इसके बिना हम कोई कारे नहीं कर सकते है घरसर बहुत अजीब चीज है हम इसके बीना रह भी नहीं सकते और इसका हम नुकसान भी जेलते हैं है ना ऐसा बोलते हैं इसके बीना रह भी नहीं जा सकता और इसको छोड़ा भी नहीं जा सकता बिल्कुल घरसंड की वही इस्थिती है घरसंड के बीना हम कोई कारिक कर भी नहीं सकते और हम घरसंड को पूरा खतम भी नहीं कर सकते हैं उसे होने वाले हानी को बरदास्त करना पड़ता है तो क्या क्या हानी है? घरसंड से सबसे बड़ी हानी है कि इससे उर्जा नस्ट होता है एनर्जी लास होता है जैसे रोड में टायर के बीच और रोट के बीच में घरसंड होता है पीक अगी घरसंड होता है विकल्स के तायर घीस जातÉ है थीक है मसीन खराब हो जाता है इस तरह से घरसंडस से बहुँ सारे हानी भी है तो दोनों के कांविनेशन को समझना घर संदढ लाब भी है और हानी भी बी है लेकिन लाब ज्यादा है कह सकते हो हानी के वजाए को गारल के में तो काम ही नहीं हो fire इसके बाद कुछ टापिक पर हम डिस्कस करते हैं जिसमें देखो घरसर कम करने के उपाए घरसर कम करने के उपाए अब चलो भीया यह बात तो सही है कि घरसर के बिना काम भी नहीं हो सकता घरसर से नुक्सान भी होता है तो यह बड़िया उपाए है कि चलो भाई घरसंड को रखते भी है और ज्यादा नुकसान भी ना हो तो क्या कर ले कम कर ले घरसंड को कम कर ले तो दोनों काम चल जाएगा क्या दोनों काम चल जाएगा कि हमारा नुकसान भी रुख जाएगा और घरसंड भी हम रख पाएंगे तो घरसर कम करने के उपाएं हैं घरसर कम करने के उपाएं में सबसे महत्व पूर्ण उपाई है कि स्नेहक का यूज करते हैं सबसे पहला उपाई इसका यह है स्नेहक मतलब लूब्रिकेंट्स मतलब बहुत easy language में आपको बताओं तो आयल वागरा यूज़ करते हैं लुब्रिकेंट्स समझते हो आप चीक नाहट लाने के लिए मसीन में आयलिंग की जाती है आप देखे होगे कि कोई विकल में घरसर हो रहा है साउंड कर रहा है ठीक सनी चल रहा है फेन का बेरिंग खराब हो रहा है बेरिंग अभी आपको के बीना तो कोई device कोई system हमारा काम ही निकरता ball bearing इस तरह का ecosystem होता है जैसे यह इस तरह का system होता था है और इसके बीच में क्या होता है चर्रे लगे होते हैं यह आपने देखा होगा इस पकार से इसमें गोलगल चरह हो और अलग नंबर का बेरिंग आ आता है को मालूम होगा गाड़ी में लगता है यह बाल बेरिंग के लाता है तो बाल बेरिंग को उप्योग करने से क्या होता है उसके बेरिंग जो छर्रे होते हैं वो क्या होता है तेजी से घूमते हैं तो वहाँ पर क्या होता है घरसण कम हो जाता है तो बाल बेरिंग का उप्योग किया जाता है घरसण को कम करने के लिए ठीक है इस पकार से अच्छा, घर्सन में फिर क्या है? गती घर्सन के दो प्रकार होते हैं, जिसमें से एक, देखो प्रकार में आपको बता रहा हूँ, जिसमें एक होता है सरपी घर्सन, सरपी मतलब sliding friction और दूसरा होता है बेलन घर्सन. तो बेलन घर्सन का उप्योग करने से घर्सन कम होता है, अब सरपी और बेलन घर्सन क्या है? सरपी घर्सन में क्या होता है? कि किसी भी पिंड का एक जो संपर्क सता है, वो fix बना रहता है. फार एक्जाम्पल यहाँ पर मैं आपको छोटे से फीगर से समझा देता हूँ कि जैसे मालो यह कोई सता है और इस सता में मालो कोई पिंड कोई मालो अपने पास कोई तुकड़ा है लकड़ी का तुकड़ा है इस तरह से इटे का तुक्रा है, बच्चे इस पकार से खीशते रहते हैं, आपने देखा होगा आपने भी देखा होगा रसी से, बान्द के खीचा होगा ऐसा तो ये क्या है? सरपी घरसड है क्योंकि इसमें जो संपर्क सता है, वो हमेशा नियत बना रहता है सरपी घरसर में घरसर ज्यादा होता है मतब एक पर्मनेंट जो सरफेस है वो continuous घरसर के बहुत कामन सेंस की चीज है इन चीजों पर तो समाने चर्चा करूं वो परियाप्त है तो यह क्या होता है continuous उसके contact में बना रहता है इसलिए हम उसको क्या कहते है और लुखनाने-टर के wantidän इसलता है यह मान नो में और यह जब और लुखता है मतलब इसमें संपर का सतह लगातार क्या होता है परिवर्तित होते रहता है यह जो रोड है इसमें संपर का सतह यहां पर संपर का सतह नियत बना रहता है यहां संपर का सतह जैसे मालोग फुटबाल है क्रिकेट का बाल है यह यदि रोल हो रहा है यदि यह क्या होता है रोल हो हम इस तरह से बनाएं गती सी लूपकर्ण को ऐसा बनाएं कि उसमें सरपी घर्षण के बजाए क्या हो बेलन घर्षण हो जिसके करण हम घर्षण को कम कर सकते हैं तो एक कुछ जहाने का जुरत कहां पर पड़ता है ? जैसे मान लो आपको ग्राइंडिंग करना है मान लो आपको गहुऊ पिसना है अब गहुँ पिषने के लिए आप उसको दो चक्की के बीच में गेहु को डालोगे तो दोनों चक्की को यह हम क्या करें चीक न रख दें तो गेहु तो बीच में फिसल जाएगा उसका आटा यह नहीं बनेगा तो घरसनर को बढ़ाना भी पढ़ता है घरसनर के साथ बड़ी अजीब दुविधा है घरसनर नुकसान भी बिचाता है फीरमस के वीन हम काम भी नहीं चला सकते तो दवंफिपस्ने के लिए जो हम चक्की बनाते हैं उसको क्या आता है फुटाल के खिलाडी है मालनों फुटाल के होक्यू करें या रंणर है तो उननके सूज के नीचे में छोटे-छोटे कील लगे रहते हैं ताकि ग्रीब जमीन के साथ में उसका घरसर बना रहा है चीकना बनाएंगे तो दोड़ते समय वो फिसल के गिर जाएंगे टायर जो होता है टायर में ग्रीब बनाए जाते हैं आपने देखा होगा कि चाहे बाइक का टायर हो चाहे हो कार का टायर हो सैकल का टायर हो उसमें ग्रीब बनाए जाते हैं ताकि रोट के साथ में उसका ग्रीब वो प्रापर उसको पकड़ के रखे तो घरसर को इस तरह से ब बजाए खीचना आसान होता है क्यों यह कोश्चन एक्जाम में टीचर्स पूछते हैं मुझे मालूम है रोलर जो होता है रोलर आपने देखा होगा गार्डन में या रोड में या किसी समान को केरी करने के लिए बहुत तरह की रोलर बनाए जाते हैं तो जनरली देखना रोलर को ठकेलने के बजाए ढखेलने में जादा बहल का जवर्यत पड़ता है खीचना उसको आसान होता है तो जनरली दो प्रोलर को धकेला नहीं जाता है ठीक है उसको खीचा जाता है तो क्यों यहां पर मैं उसको दो फीगर की साहता से आपको समझा रहा हूं तो आप उसको प्राकर समझ पाओगे कियो किस तरह से होता है देखो सबसे पहले मैं दो फिगर बना रहा हूँ और पहला मैं बना रहा हूँ खीचना धकेलने मैं धकेलने वाला है यह धकेलना लेफ्ट साइड में है और इधार है खीचना खीचने और धकेलने में क्या डिफरेंस नहता है यह मैं आपको एस्प्लेंट कर रहा हूँ यहाँ ठीक है तो चलो हम पहले एक रोलर बना लें भाई मालो यह भील है रोलर का और यह किसी सतह पर यह मालो रोड है सतह है यह मालो एक सतह है ग्रील करक जो मैं बनाया वो सतह है अब यहाँ पर हमको रोलर को ढखेलना है यह इसको ढखेलने का सिस्टम है अब यहाँ पर देखो जब हम इस रोलर को ढखेलेंगे मतलब इस दिशा में हम इस पर बल लगाएंगे यह बल की दिशा है यह यह बल F की दिशा है यहाँ पर देखो रोलर का जो भार है रोलर का स्वयम का जो भार है उसका जो वेट है वह नीचे क्योर कारी करेगा यह इसका भार है रोलर को जैसे हम ढखे लेंगे तो बल के दो घटक हो जाएंगे 36 घटक और उर्दाधर घटक मालो यहाँ पर यह 36 के साथ में यह जो बल है यह थीटा है तो F का यह वाला जो घटक होगा वो F यह जो F बढ़ाता है ये जो f-castθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθθ में हमको ज्यादत बल लगाना पड़ेगा तो यह एमजी उसका भार है और एप साइन थीटा की दिसा भी वही होने के कारण वह इसके साथ में एड हो जाता है इसके कारण रोलर भारी हो जाता है और रोलर के भारी होने अब हम रोलर को एहां पर खीच रहें यह situation बना दूंए कि खीचने का और ध्यान रखने इसको इस दिसा में खीचा जा रहा है इसके भी दो घटक हो जाएंगे यहां पर एक यह घटक अब चूंकि ऊपर खीचा जा रहा है तो यह घटक अब ध्यान से समझना इस एफ बल से इ तो ये वाला जो घटक होगब ये वाला वह f कStr spent होगा और ये वाला जो घटक होगब वह eef sin unlimited होगा और इसका जो भार होगा इसका जो रोलर का भार है वो नीचे कारेकार भार है mg यहाँ पर तो यहाँ पर देखो f sin theta की दिशा उपर है और mg की दिशा नीचे है एप cast theta तो उसको आगे लेके जाएगा यह उसको आगे लेके जाएगा और f sin theta उपर है और mg नीचे है तो उसमें minus हो जाएगा मतलब उसका भार कम हो जाएगा, roller हलका हो जाएगा इस तरह से यहाँ पर जो परिणामी बल है यहाँ पर जो परिणामी बल है देखो इस कंडिशन में mg प्लस f sin theta हो रहा है यहाँ पर और यहाँ पर mg माइनस f sin theta हो रहा है तो यहाँ पर mg में f sin theta घटने के कारण यहां पर roller क्या हो जाता है हलका हो जाता है लेकिन ये वाले case में क्या हो जाता है roller भारी हो जाता है क्योंकि mg के साथ में इस पकार से हम कह सकते हैं कि फीचने के नहीं हों उसको खीचना आसान होता है तो कभी भी आपको रोलर को एक जगा से दूसरे जगा ले जाना हो तो भुआ गिलना मत अप फिजी इसकी स्टूडेंट हो उसको खीचना ठीक है फूस मत करना पूल करना उसको खीचना तो ज्यादा आसानी से कर पाओ ओके ठीक है तो यह है भी हमारा घरसनार से लाब वहानी उपयोग रोलर यह जो पूरे कंडिशन है घरसार पर बेस्द है तो यहां पर हमारा घरसार का टापिक कंप्लीट हो गया और हम इसके नेस्ट क्लास में इसके नुमेरकल करेंगे बहुत छोटा सा पार्ट है ठीक है और मृटिपल चॉइस क्वेश्चन देखते हैं या आप लोगों ने बहुत तरह के वृति गती देखा है पढ़ा है पृत्वी सूर्य के चारों और चक्कर लगा रहा है लगा रही है वृति गती है इलेक्टान अपने नाभिक के चारों और घूम रहे हैं वृति गती है बहुत तरह का वृति गती आप लोगों ने फिजिकल देखा है आप जर्व किया है तो यहां पर हम इस्पेसली सर्कूलर मुशन के बारे में पढ़ेंगे कि सर्कूलर मुशन का हमारा जो टापीक है वह कम्प्रीटली सिर्फ वृत्ति गती करने वाले कांसेप्टर बेस्ड होगा तो पहले तो हम देखें कि भाई वास्ताव में वृत्ति गती होता क्या है तो समाने रूप से हम इसका डेफनेशन करना चाहें तो यदि कोई पिंड किसी वृत्ताकार पत्पर गती कर रहा हो तो वह वृत्ति गती कहलाता है बहुत सिंपल लेंग एक बात आप ध्यान रखना कि वृत्ति गती जो है वह टू डैमेंसन मुशन है यह यह टू भतिंड का दो डायमेंसन में पोजिशन होते रहता है वह एकस एक्स के सापक्स वी एसठिति को परिवर्दन करते रहता है और यक्स कोई इस तरह से समझ सकते हैं टू डैमेंशन मोशन कैसे हैं यह एक एकसीज है यह दूसरा एकसीज है और यहाँ पर इदी कोई पिंड क्या है वृत्ति गती कर रहा है सपोज यह वृत्ताकार पत है और इस वृत्ताकार पत पर कोई पिंड वृत्ति गती कर रहा है मालो यह प पोजिशन चेंज हो रहा है तो इसके पोजिशन चेंज होने के साथ साथ इसके निर्देसांग भी चेंज हो रहे हैं इसके क्वाडिनेट चेंज हो रहे हैं देखो अभी इसका एकस वाई निर्देसांग किये हैं इसका एकस वाई निर्देसांग किया है इसका एकस वाई नि स्थिति में पुजितन कर रहा है एक्स अक्ष के सापेक्स भी उसका पोजिसन चेंज हो रहा है इस तरह से विथ्थी गती क्या होता है टूडाइमिन्शन होता है तो पहला इंपार्टेन बात तो आपको ओए धियान में रखना है इस circular motion is a two dimension motion, ठीक है वृत्ति गती द्वी विमी गती होता है, अब यहाँ पर हम देखे हैं कि जब कोई पिंड circular motion वृत्ति गती करता है तो उसका behavior किस तरह का होता है, देखो, हम इसको परिभासा को और इस तरह से भी कह सकते हैं, यह ध्यान से समझनाब, मालो यह कोई वृत् पर कोई पिंड यदि वृत्ति गती कर रहा है इस पकार से, तो यह वृत्त की त्रिज्या होती है, जिसको हम इस पकार से पतसित कर सकते हैं, यह वृत्ति पत्त की त्रिज्या है, तो मालो यह पिंड जब वृत्ति गती स्टार्ट करता है, यहां से, यहां पहुंचा, फिर यहां पर पहुचा फिर यहां पर पहुचा फिर यहां पर पहुचा तो हर पोजिशन पर उसका केंद्र से क्या होता है दूरी नियत होता है यहां भी केंद्र से दूरी यहां से केंद्र से दूरी नियत होता है जिसको हम इसकी तृजिया कहते हैं आर कहते हैं इस तरह से तो हम इस तरह से भी कह सकते हैं, यदि कोई पिंड इस प्रकार से गति कर रहा हो कि उसकी इस्थिति ध्यान से सुनना, उसकी ऊस्थिति एक नियत बिंदु से हमेसा नियत बना हो मतलब एक constant point है और उस constant point से उसका जो distance है वो हमेसा नियत बना हो तो निश्चित रुप्स उसकी गती क्या होगी? पृति गती होगी और वह नियत दूरी उसकी उस वृति पत की तिर्जिया होगी ऐसा हम थोड़ा सा उसको standard language में भी कह सकते हैं इस प्रकार से वृति गती को परिभासित किया जा सकता है एक बार repeat करता हूँ ध्यान से सुनना यदि कोई pin किसी वृतिकार पत पर गती कर रहा हो तो उसकी गती को हम क्या कहते हैं? वृति गती कहते हैं या क्या कह सकते हैं किसी पिंड की गति इस प्रकार हो रही है कि वह किसी नियत भिंदू के सापेक्ष अपने इस्थिती को सद्यो नियत बनाया हुआ है तब भी हम उसकी गति को वृत्ती गति गहते हैं ठीक है ते कहलाता है सर्कुलर मोशन और सर्कुलर मोशन का डेफिनेशन अब इसके टर्मिन रखना है यह मैंने आपको मोशन समझाते हुए इसके कुछ एक्जामपल दिये थे आज मैं दुबारा उसको रिपीट कर रहा हूं मालो का यह वृत्ती पत है और इस वृत्ती पत पर कोई पिंड गति कर रहा है ठीक है तो वृत्ती पिंड पर यदि पत पर वह गति करते यह इसपर्स रेखी आगे हम इसको प्रूफ करेंगे उसकी दिशा इसपर्स रेखी होती है तो यहां पर देखो यदि कोई पिंड क्या है नियत वेक से अभी उसका पोजिशन यहां पर है इसका वेलसिटी भी है यहां पर सपोस्ट वेलसिटी वी टू है यहां पर इसका व क्या है नियत है मतलब वेग का नियत क्या है उसका परिमार नियत है तो रिति गति करने वाले पिंड जब एक समाम रिति गति करता है जब कोई पिंड एक समाम रिति गति करता है तो ध्यान रखना एक समें गत्ती बूद का केवल वेग का परिमार निएत रहता है वेग का के मठी मात्रा यह नियत होता है उसकी दिशा कभी नियत नुसके कभी भी नियत नहीं हो सकती यह सब बहुत बहुत concept है बहुत ध्यानसी बातों को समझना क्या बता है मैं आपको यदि कोई नियत वेग से व्रिती गती कर रहा हो तो उसका वेग का परिमाड तो नियत रह सकता है लेकिन उसकी दिशा नियत नहीं हो सकती क्यों कि हर फोजिसन पर आपने गति की दिषा गोय बदलते रहता है। पोजिशन पर वो अपने दिशा को बदलते रहता है इस पकार से यह बात ध्यान रखना कि वेग नियत होने के बाद भी वृति गती एक ऐसा गती है जिसमें वेग नियत होने के बाद भी इसका तो त्वरण है त्वरण not equal to zero इसका त्वरण कभी सुन्य नहीं हो सकता जबकि ह कि इसका जानते हैं कि वेग नियत हो तो उसका त्वरण सुन्य होता है ठीक है बहुत ध्यान से बात को समझना क्योंकि बहुत Himself कहुं है पुर्लों इसका परिमार परिमार नियत होता है उसकी दीशा नियत नहीं हो सकती क्योंकि देख रहा है उस दीशा लगाता है परवर्टी थो रहा है इस पकार से वृति गति एक ऐसी गति है जिसमें वेक के नियत होने के बावजूद वेक के नियत होने के बावजूद त्वरार सुन्य नहीं होता क्यो तो यह एक रेयर केस है इस केस्ट को ध्यान में रखना है ठीक है और यह बात आप नोट कर क्याद रखो कि वृत्ती गती में वेग नियत होने के बाद भी तौरण सुन्ने नहीं होता इसका कारण भी मैं लिख देता हूँ क्योंकि उसकी दिशा बदलते रहती है क्योंकि दिशा परिवर्तित होती है तो दिशा के परिवर्तित होने के कारण क्योंकि दिशा परिवर्तित होती है और इस परकार से दिशा परिवर्तित होने के कारण उसका वेग कभी नियत नहीं होता यह पाइंट आप नोट करो, यह बहुत महत्बूर्ण पाइंट है चलिए, आगे हम डिस्कस करें नेस्ट टॉपिक पर वो है हमारा कोड़ी विस्थापन, कोड़ी वेग और कोड़ी त्वरण ये क्या होता है कोड़ी विस्थापन क्या होता है कोड़ी वेक क्या होता है और कोड़ी तोरण क्या होता है ये तीनों टर्मिनोलाजी को अपने को समझना है तो तीनों क्या होते हैं देखो यहां पर मैं एक figure बना रहाँ हूं यह विष्टी गती करने वाले pin का condition है यह कोई pin विष्टी गती कर रहा है तो इसका इस तरह से मालो यह pin का position है मालो här pin का A position है और यह मालो pin का B position है A और B दो position है पहले pin ए position पर था ये इसका केंद्र है और रित्पी पत्त की त्रिजिया मानलो R है जब वह पिंड A पोजिशन पर था तो सपोस्थ वो A से गती करते हुए B पोजिशन पर पहुँचा सपोस्थ T समय में वह T समय में A से B पहुँच गया और उस समय मानलो उसका जो कोड़ी वेग है जिसको हम ओमेगा से पतसित करते हैं वह क्या है ओमेगा है और उस समय वो पिंड अपने केंद्र पर वो पिंड अपने केंद्र पर डेल ठीटा कोड़ बनाता है डेल इसलिए क्योंकि ठीटा परिवर्टन सिर्ग मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ कि physics में किसी भी physical quantity के सामने किसी भी भौतिक रासी के सामने डेल लगाने का दो अर्थ होता है कि या तो वह physical quantity बहुत small quantity है बहुत छोटी रासी है या तो वह physical quantity परिवर्त अंसिल है मतलब उसका value लगातार change हो रहा है तो यहाँ पर देखो इसके के अंदर पर बनने वाला जो कोड़ है वो लगातार परिवर्तित हो रहा है क्योंकि pin जैसे जैसे आगे बढ़ेगा तो ऐसे वैसे क्या होगा theta command बदलती जाएगा अब यहाँ पर हम देखते हैं कि a से b तक जो चाप बना है arc यह मालो a से जिसको हम क्या कहते है वर्त तका चाप कहते है arc a से तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हम देखें कोड़ी विस्थापन तो कोड़ी विस्थापन क्या होता है वर्ति गती करने वाला जो पिंड है वो अपने केंदर पर जितना कोड़ बनाता है उसको हम कोड़ी विस्थापन कहते हैं जिसको हम देख थिटा से रिप्रेजन करते हैं और देख थिटा एकोल टू होता है s अपान आर और इसका unit होता है radiant क्योंकि इसको हम ऐसा radiant से मापा जाता है तो कोड़ बराबर चाप बटे त्रिज्या इस पकार से कोड़ी विस्थापन का फार्मूला क्या होगा a सापान आर डेल थिटा एकोल टो a सापान आर मतलब चाप बटे त्रिज्या मतलब वृत्ती गती करने वाला पिंड अपने केंदर पर जो कोड़ बनाता है वह उसका क्या होता है कोड़ी विस्थापन होता है जिस पकार से linear velocity में जिस पकार से रेखी गती में समायने विस्थापन होता है एक position से दूसरे position के बीच के जो distance है वह विस्थापन कहलाता है उसी प्रकार से व्रिती गती कर जब कोई पिंड व्रिती गती करता है तो के अंदर पर जो कोड़ बनाता है वह उसका कोड़ी विस्थापन कहलाता है यह कहलाता है इसका कोड़ी विस्थापन अब हम देखते हैं कोड़ी वेग होता है डेल थीटा अपां डेल टी डेल टी चेहने का मतलब कोड़ी वी स्थापन बतेnh समय अंतराल प्रद सतमय से करते हैं यह इसको हम कालकूलास के language में लिखें तो omega equal to हम d theta by dt limit del t tends to 0 करके हम उसको differentiate करें तो d theta upon dt से भी प्रदर्सित किया जाता है तो यह ध्यान रखना कि omega equal to delta upon delta होता है यह omega equal to delta upon delta होता है यह formula याद रखोगे इसके बाद हम देखते हैं कोड़ी त्वरार कोड़ी त्वरार को हम alpha से समय विस्थापन एक चींद ध्यान रखना omega हमेशा constant होता है इसलिए मैं उसमें del नहीं लगाया वृत्ती गती करने वाले पिंड का कोड़ी वेग हमेशा नियत होता है यह आगे चल के आप बहुँ जगा concept में आप इसको यूज़ करोगे यदि कोई पिंड वृत्ती गती कर रहा हो तो वृत्ती गती करने वाले पिंड का जो कोड़ी वेग होता है वह हमेशा नियत होता है तो alpha equal to होता है omega upon del t यह कोड़ी तोराण का फर्मूला है तो तीनों फर्मूला आप ध्यान रखना कोड़ी विस्थापन क्या होता है एसा पान आर कोड़ी वेग क्या होता है del t upon del t और कोड़ी तोराण क्या होता है omega upon del t यह सूत्र आपको याद रखने है इसको यह हम कल्कूलस के लेंग्वेज में लिखे हैं तो इसको ऐसा भी लिख सकते हैं alpha equal to d omega by dt भी लिख सकते हैं मतलब कोड़ी वेग को जब समय के सापेश अपन आपकलन करते हैं तो भी कोड़ी तोराण कहलाता है इतने फार्मूले आपको याद रखने है यही इसका basic terminology है यह आपको समझना है चलिए ठीक है आगे हम देखें अगला topic हमारा देखो भी तथा omega में सम्मन भी तथा omega में सम्मन भी और omega में क्या सम्मन होता है मतलब कोड़ी वेग और omega में relation भी यहाँ पर रेखी वेग है भी यहाँ रेखी वेग है और omega यहाँ पर क्या है कोड़ी वेग है तो रेखी वेग और कोड़ी वेग में सम्मद रेखी वेग और कोड़ी वेग में क्या सम्मद होता है यह हमको बताना है तो छोटा सा relation इसको हम derive करते हैं ध्यान से समझना चूंकि हमको पता है कि V equal to होता है S upon delta S upon delta मतलब विस्थापन बटेश समय यह आपको मालूम है कि V equal to होता है S upon delta that implies अब इसको हम थोड़ा सा adjustment करें इस तरह से तो क्या करें अपन दोनों साइड में V upon इसको मैं इस से बनाता हूँ तो ज़्यादा आसान होगा बनाने के कई तरीके हैं चलो इसको मैं omega से बनाता हूँ omega equal to होता है delta upon delta omega equal to delta upon delta इस परकार से यह आप सिधा सिधा कोण बराबर चापबर्टे त्रिज्या से निकालोगे तो एक ही लाइन में निकल जाएगा चलो उससे निकालता हूँ मैं मतलब अभी हमने पढ़ा है यह वाला फार्मूला omega equal to delta upon delta अब मैं क्या किया इसके दोनों साइड में delta का डिवाइट कर दिया तो delta upon delta equal to s upon delta into one upon r यह हो जाएगा देट इंप्लाइस आगे इसको साल्व किया जाए तो delta upon delta अभी आपको बताए हूँ मैं देखो यह delta upon delta क्या होता है omega होता है तब हम इसको क्या लिख सकते है ओमेगा यह omega हो जाएगा और that equal s upon delta आपको मालूम है कि आपने यह पढ़ा हुआ है विस्थापन बते समय विस्थापन बते समय क्या होता है रेखी वेग होता है तो इसको हम वी लिख सकते हैं इस पकार बहुत आसानी इसको डिराइब किया सकता है v into one upon r r को इधा टांसपर कर दें तो यहां पर हो जाएगा that implies v equal to r into omega that implies v equal to r into omega यह फर्मूला हो जाएगा v equal to r into omega ओके यह है v और omega में संबन यह relation हमको आगे बहुत काम आएगा अब हमको इस्थापीत करना है a और alpha में संबन यहां पर a और alpha क्या है देखो a यहां पर रेखी त्वरण है और alpha क्या है यहां पर कोड़ी त्वरण है तो रेखी त्वरण और कोड़ी त्वरण में क्या संबन होता है तो हमको कुछ नहीं करना है यह जो संबन निकला है इस अब हम लिखेंगे T के सापेक्ष, T के सापेक्ष मतलब T क्या यहाँ पर समय, T के सापेक्ष आउकलन करने पर, तो T के सापेक्ष इसका आउकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा dv by dt equal to d by dt equal to r into omega dv by dt equal to d by dt आप r into omega अब इसका हम आउकलन करें तो क्या हो जाएगा dv by dt मतलब समय के सापेक्ष जब वेक को आउकलन किया जाता है तो आउस त्वरण बनता है तब हम इसको क्या लिख सकते हैं a, a हो जाएगा equal to r constant है इसको बाहर कर दिये तो r d omega upon dt यह होगा अब देखो d omega upon dt अभी मैंने आपको बताया यह है d omega upon dt मतलब कोड़ी वेक का जब समय के सापेक्ष जब कलन होता है तो वह alpha बन जाता है तो इसको हम alpha लिख सकते हैं इस पकार से यह जो value है इसको alpha लिखा जा सकता है तो therefore हम इसको लिख सकते हैं a equal to r into alpha और यह formula जो बनेगा वह इन दोनों में संबंद है a और alpha में संबंद है तो यह है b और omega में संबंद और यह है a और alpha में संबंद तो यह दोनों संबंद बहुत important है यह सब परिक्षा में छोटे-छोटे question पूछे जाते है यह परिक्षा में छोटे-छोटे question पूछा जाता है इसको ध्यान से आपको समझना है चले अब हम कुछ important relation derive करते हैं इस chapter में जिसमें सबसे पहले वृति-गती में कड की गती की दिशा यहाँ पर हम यह discuss करते हैं कि जब कोई पिंड वृति-गती करता है तो वृति-गती करने वाले पिंड के कड की गती की दिशा क्या होती है अभी मैंने पीछे टाफिक में आपको पढ़ाया और हर बिंदू पर मैं इस परस रखा खीचा था कि यही वृति-गती करने वाले किसी पिंड के गती की दिशा होती है लेकिन अभी हमको यहाँ पर उसको समझना है कि उसकी दिशा इस पकार से कैसे होती है ठीक है चलिए देखिए तो किस पकार से हम उसको समझ सकते है यह बहुत important topic है last में conclusion बताऊंगा कि इस पकार से question कैसे पुछा जाता है मालो यह कोई वृत्ती पत है और यहाँ पर कोई पिंड गती सिल है यह इसकी तरिज्या है तो मालो एक position यह है यहाँ पर दूसरा position यहाँ पर यह है दो position है उसके गती का दो position है A यह तो मुल बिंडु है केंदर है स्वारी यह A है और इसका यह B position है अब यहाँ पर हम देखें कि बिंडु A पर उसके गती की दिशा क्या है तो इसके गती की दिशा को जानने के लिए मालो यहाँ पर उसके गती की दिशा इस पकार से हम कोई भी खीज देते हैं मालो इसके गती की दिशा है यह हमने माल लिया इसके बाद क्या किया है यहाँ पर हम एक रचना करते हैं एक कंसक्शन करते हैं इस बिंदू से इस बिंदू को हमने मिला दिया इस प्रकार से हमको यहाँ पर एक त्रिभूज मिल गया त्रिभूज OAB अब त्रिभूज OAB में हम विचार करें त्रिभूज OAB में इस त्रिभूज में हम विचार करें तो ध्यान देना मालो इसके केंदर पर जो बना कोड है यह बहुँँ छोटा कोड है मालो डेल थीटा यह कोड है तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं त्रिभूज OAB में कोड डेल थीटा प्लस कोड OBA या OAB यह वाला कोड कोड OAB प्लस कोड OBA मने यह वाला कोड पोडूरि पोस्ट क्या है 180 डिग्री क्यों क्यों के तीनों अंता het ओंगों इंग्यान से हुग्षछ। कोण B के बराबर है क्यों है क्योंकि O A diye कोई इस त्रिभूज की त्रिज्जिया है और जब किसी त्रिभूज के आमने सामने के भुजा बराबर होते हैं तो आमने सामने केlar all the बराबर होते हैं तो यहांपर देखो attack怎么 here § compound B यहांसामने की भुजा वहाँ बराबर होगा किसके कोड़ B के तो दोनों को अपस में बराबर होगा तो दोनों को एंगल A लिख सकते हैं तो आगे हम इसको लिखेंगे डेल थीटा प्लस इसको लिख सकते हैं एंगल A इसको भी लिख सकते हैं एक्वल टू कितना हो जाएगा 180 डिग्री यह हो तो अपने को क्या रिलेशन मिलेगा एंगल ए प्लस एंगल ए यह हो जाएगा टू एंगल ए इक्वल टू 180 डिग्री माइनस डेल थीटा यह इसका वेली हो जाएगा देट इंप्लाइस आगे इसको साल्व किया जाए तो टू को उधर हम ट्रांसफर कर दें तो एंगल ए इक् करें तो एंगल ए इक्वल टू यह हो जाएगा 90 डिग्री ओडेल थीटा पांट टु इसका जो फेल्यू अर में जब हम ग्लीजिबल हो जाएगा इस प्रकार से हम क्या का सकते हैं यह एंगल नेगलिजिबल है जब यह angle negligible हो जाएगा नगर नहीं हो जाएगा तो उसके negligible होने के condition में angle A क्या होगा 90 degree हो गया angle A का 90 degree होना मतलब क्या सो करता है देखो यह वाला cone अभ्यांस हो गया जब यह cone 90 degree हो जाएगा तब यह जो रेखा आप देख रहे हो वो क्या हो जाएगी इस पर्ष रेखा क्यों क्योंकि इस पर्ष रेखा हमेशा अपने वृत्त की त्रिज्या पर लंब होती है तो यहां पर इसका 90 व्रिती गती में पिंड की दिशा गती करने वाले पिंड की दिशा होती है वह इसपर्स रेखी होती है यह इसपर्स रेखी होती है वृत्ती गती में पिंड की गती पिंड की दिशा या पिंड की गती की दिशा कहना चाहिए पिंड की गती की दिशा मतलब यह कही है इसपर्स रेखी होती है तो इस पकार से इस question को यदि आपको exam में इस तरह से पुछा जाए कि वृत्ती गती में कण के गती की दिशा क्या होती है या सिद्ध करो कि वृत्ती गती में गती करने वाले पिंड की या कण की जो दिशा होती है वह इस पर सरेखी होती है तो आपको इस तरह से इसको प्रूफ करना होगा इस पकार से आप प्रूफ करके बता सकते हैं ठीक है? कि रिती गती में पेंड़ के गती की दिशा इस पर स्रेखी होती है clear? यहां तक आगया समझ में आपको? कोई प्राब्लम? अभी केंदर बल से पहले हम पढ़ेंगे अभी केंदर त्वरण अभी केंदर बल से पहले हम पढ़ेंगे अभी केंदर त्वरण उसके बाद फिर हम आपको बल के बारे में बताएंगे ठीक है? अभी केंदर त्वरण अभी केंदर त्वरण इंग्लिज हम बोलते हैं Sentry Petal Acceleration Sentry Petal Acceleration अभी केंदर त्वरण ये क्या होता है अभी केंदर त्वरण समझने के बाद हम अभी केंदर बल पढ़ेंगे तो देखें अभी केंदर मतलब होता है केंदर की और अभी केंदर मतलब होता है केंदर की और इस पकार से अभी केंदर मतलब केंदर की और में में केंदर त्वराण केंदर की और लगने वाला त्वराण जब कोई भी पिंड वृत्ती गती करने वाले पिंड के उस वृत्त के केंदर की और एक तोरान कारी करता है इसे हम अभी केंदर तोरान करते हैं अब यहाँ पर हम इसका फार्मला डिराइब करेंगे कि अभी केंदर तोरान का वेल्यू कितना होता है उसका mathematical वेल्यू कितना होता है गडिती इमान कितना होता है इसका हम यहाँ पर calculation करेंगे, ओके, तो सबसे पहले हम एक चीत्र बना ले, जहां पर हम वृत्ती गती को पतरशित करने वाले हैं, यह हम एक चीत्र बना ले, यह मालो कोई वृत्ती गती को पतरशित करने वाला condition है, जहां पर हम, यह मालो, वृत्त की तरिज्या है, और यहां पर हम इसके दो position ल लिया यह व्रित्त का केंद्र है व्रित्त की तिर्जय मान लवार है यह किसी पिंड का ए पोजीशन है और कुछ समय पस्चात यह पिंड बीपोजीशन पर है और वह अपने केंद्र पर डेल थीटा कोड बनाया है जो की कोड़ी विस्थापन है यह सब हम आपको प्रिवियस में एस्प्लेन कर चुके हैं ओके तो पूरा बेसिक कांसेप्ट हम इसके पहले वाले क्लास में आपको एस्प्लेन कर चुके हैं वह आपको पता होना चाहिए तो यह है दो पोजीशन ए और बी का फिर हमने पिछले टापिक में पढ़ा था कि कि किसी भी बिंदू पर व्रि दिशा होगी वो क्या होगी देखो यह इसके गती की दिशा होगी यहाँ पर इस पर स्रेखी दिशा में यह और इस बिंदू पर इसके गती की दिशा होगी यह तो यहाँ पर यह इसके गती की दिशा है बिंदू A पर और बिंदू B पर जो की इस पर स्रेखी दिशा में होत पीज़ना यह कोड़ देल धीटा है तो इस कोड़ के डेल धीटा होने के कारण यह वाला जो कोड़ होगा वह यह 90 डिगरी है क्योंकि इस परस रेखा त्रिज्ज्या पर लम होती है यह भी 90 डिगरी है यह हम पहले पुरूब भी किये हैं तो 90 प्लस 90 180 होगा और यह डेल तो यह जो बच्चा है वो हुझ जाएगा πाइ माइनस थीटा, ये होगा πाइ माइनस देल थीटा, इसको लिखने का ज़ूरत नहीं है, मैं डिर्ट लिख रही हूं, ये पाइ माइनस ये हो जाएगा देल थीटा, इस पकार से यह भी कोण देल थीटा होगा, क्योंकि अंदर पाई माइनस डेल थीटा होगा उसके साथ वह जुड़ेगा तो टोटल पाई होगा ओके तो यह वाला कौन भी डेल थीटा हो जाएगा मान लो इस बिंदू का नाम हमने सीधे दिया अब यहाँ पर देखो यह इसके गती की दिशा मान लो गती का मान भी वन है वेक का मान और अब हम क्या करते हैं इसके छोटे से पॉर्ण को निकाले हम एक चितर और बनाते हैं इसका चित्र बहुत महत्पूर्ण है ध्यान से समझना यह वाइट कलर से जो मैं ड्राग किया हूँ उसका हम एक अलग से यहाँ पर चित्र बनाते है यह इस तरह से तो यहाँ पर जो सिच्वेशन बनेगा यहाँ पर जो सिच्वेशन बनेगा वो इस तरह का बनेगा देखो क ऊसको निकाल fakt यह सिपर बनाया यहां पर जो हमने डेल फिसम पताय इसे लिए अपने चलता उस लिए अलग से बना लिया यह थोटा फीगर अलग से बनाने के बाद अब हम उस ची चित्र में calculation start करते हैं देखिए तो calculation बहुत ध्यान से समझना आप इस त्रिभूज में त्रिभूज ABC में अब हम गढ़ना कर रहे हैं इसकी त्रिभूज ABC में किसी भी त्रिभूज में जब एक कोण बहुत छोटा हो डेल थीटा जो की बहुत छोटा कोण है तो उस condition में उस त्रिभूज का सामने वाला छोटे कोण के सामने वाली जो रेखा होती है उस रेखा को हम सीजी रेखा भी मान सकते हैं और उसको हम एक वक्र भी मान सकते हैं कर भी मान सकते हैं चाप भी मान सकते हैं तो यहाँ पर कोण बराबर चाप बटे त्रीजिया हम निकालें, तो यह कोण है यहाँ पर, जो की del, theta है और बराबर यह चाप है, जो की a और v के बीच का distance है, इसको हम लिख सकते हैं, del, v. और अपान इसकी त्रीजिया, या तो हम इसको v1 लिख सकते हैं या तो v2 लिख सकते हैं तो suppose यहाँ पर हमने v1 लिख दिया और vector v1 का माड ले लिया माड इसलिए ले लिया क्योंकि यहाँ पर v1, v2 परिमाड में बराबर है मैंने पिछले क्लास में आपको explain किया था कि एक समान वृत्ती गती में फिंड का वेक का परिमार तो बराबर होता है किन्तु उसकी दिशा परिवर्तर सिल रहती है दिशा बदलते रहता है इसलिए हमने यहाँ पर माड लिया है क्योंकि किसी भी सदिश का जो मापांक होता है वो अदिश्रासी होता है इसलिए हमने उसमें माड लगाया यह संपूर्ण रिजन आपको पता रहना चाहिए कि कहां पर हम कौन सा चीन यूज़ करें क्यों कर रहे है इसको आगे हम सालों करें तो यह हो जाएगा डेल थीटा इक्वल टू डेल भी अपान माड भीवन अब हम हमने माल लिया कि माड आप भीवन जो है माड आप भीटू के बराबर है और इसको सपोस हमने भी माल लिया तो इस पकार से भीवन और भीटू दोनों को हम क्या माल सकते हैं भी माल लिया क्योंकि दोनों परिमाड में बराबर हैं तो डेल भी अपान भी यह हमने लिख लिया अब हम क्या करें अब हम इसके दोनों पक्षों में डेल टी को डिवाइट कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर हमको त्वरण निकालना है तो त्वरण निकालने के लिए क्या है हमको समझ चाहिए क्योंकि वेक परिवरतन की दर को हम त्वरण कहते हैं तो दोनों साइट में हम डेल टी डिवाइट कर देते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, डेल थीटा अपान डेल टी और यहाँ पर हो जाएगा, डेल भी अपान डेल टी इंटू वन अपान भी, यह हो जाएगा, इस पकार से हमने दोनों पक्षों में क्या किया डेल टी डिवाइट कर दिया अब यहां पर आप देखो यह डेल थीटा पान डेल टी जो वेल्यू है और डेल भी अपान डेल टी है इसको हम क्या लिख सकते हैं यह क्या है कोड़ी विस्थापन बटे समय और हमने कल के क्लास में इसलिए देखो मैं हमे तो इसलिए हम यहाँ पर क्या है यह सब चीज आपको इसके पहले वाले क्लास में समझा चुके हैं तो यहाँ पर क्या होगा डेल थीट अपान डेल टी को हम क्या लिख सकते हैं इसको ओमेगा लिख सकते हैं यह ओमेगा हो जाएगा इसके बाद डेल भी अपान डेल टी तो V into omega A equal to V into omega होगा मतलब वास्तों में जो अभिकेंदत्वरण है वह रेखी वेग और कोडी वेग के गुड़न फल के पराबर होता है लेकिन जो इसका final equation नहीं है इसको हम आगे और simplify करते हैं क्या करेंगे देखो चुकि हमने पीछे से पढ़ा है क्या A equal to होता है V into omega अब हमको पता है कि V equal to r omega होता है बट हमको पता है कि V equal to r into omega होता है और यहां से दि हम क्या करें omega के value निकालें तो omega equal to क्या होगा V upon r होगा तो omega के value को हम यहां से put up कर दें तो omega के value वहां से put up करने से क्या मिलेगा देखो that implies a equal to v into omega को हम लिख दे v upon r that implies a equal to हो जाएगा v square upon r और a equal to v square upon r ये क्या है अभिकेंद तरण का फर्मूला है तो अभिकेंद तरण को हम इस फाम में लिख सकते हैं यह हम इसको और किस रूप में लिख सकते हैं देखो या अभी हमने यहां से क्या किया है omega का value put up किया है हम v ka value यहां से पूछ आर omega होगा तो यह क्या हो जाएगा a equal to v का value r omega put करें तो r into omega into omega होगा therefore a equal to क्या लिख सकते हैं यह लिख सकते हैं omega square into r या r omega square यह कहीं मतलब है r omega square और यह भी formula हुजाएगा किस के लिए अभी के अंदरistoran के लिए तो यह भी आभी के अंदरistoran के लिए फ downward के लिए formula है और आप इस रूप में भी के अंदरistoran को लिख सकते हो v equal to a equal to v into omega तो अभी केंदर तोरान को हम तीन रूपों में प्रदसित कर सकते हैं एक वी इंटू ओमेगा के रूप में जैसे जैसा कंडिशन होता है जैसे जैसे सिच्वेस्टन पर हमको निमेरकल्स बनाने होते हैं उसके एकार्डिंग हम फार्मूला को यूज करते हैं तो एकवल टू इंटू ओमेगा भी होता है इसके बाद देखो एकवल टू इसकर अपनार भी होता है और एकवल टू आर इंटू ओमेगा इसकर भी होता है जिसमें सबसे ज्यादा यूज होने वाला फार्मूला यह है यह फार्मूला सबसे ज्यादा यूज होता है एकवल टू इसकर अप अभी केंदर तौराण कहते हैं मतलब तूर्स दसेंटर और सरकल वृत के केंदर की और कार्य करने वाले तौराण को हम अभी केंदर तौराण कहते हैं ओके चलिए आप इसका इसकी सार्ट ले सकते हैं ये अब हम ने स्टाफिक पढ़ते हैं अभिकेंदर बल चलिए अभिकेंदर तरण मैंने पहले पढ़ाया इसके बाद हम पढ़ेंगे अभिकेंदर बल तो अभिकेंदर बल क्या होता है देखो अभिकेंद्र बल में चुकि हमको मालूम है कि बल बराबर हमको पता है बल बराबर होता है द्रभ्यमान गुडित त्वरण बल बराबर द्रभ्यमान गुडित त्वरण होता है इस प्रकार से अभिकेंद्र त्वरण का बल का मान कितना हो जाएगा F से पताशित करें, तो M into A, जो कि यहाँ पर अभी केंदर तोरण है, तो that implies, इसको हम लिख सकते हैं, F equal to M, और A का value है, V square upon R, जो पीछे हमने पढ़ा है, therefore F equal to हो जाएगा, M V square upon R, यह कहलाता है अभी केंदर बढ़, इस पकार से, कोई भी पिंड जब रिती गती करता है, तो रिती गती करने वाले पिंड का जो त्वरण है, वो केंदर की और कारे करता है, और उसके कारण उसका जो बल होता है, F, वह M V square upon R होता है, यहाँ पर एक महत्तपूर्ण बात आप ध्यान में रखना, कि कोई भी पिंड जब रिती गती करेगा, तब ही करेगा, जब उसके पास अभिकेंदर बल हो, जब तक उसके पास अभिकेंदर बल नहीं होगा, तब तक वह रिती गती बिल्कुल भी नहीं कर सकता, तो उसके वृतिगती करने के लिए उसके पास अभिकेंद्रबल होना अनिमारी है यहाँ पर एक बात आपको नोटिस करना है कि अभिकेंद्रबल अपने आप में कोई बल नहीं होता एम भी इसके आप अपन आर उसका गडिती रूप है लेकिन अपने आप में कोई ऐसा बल नहीं है वास्तों में इस बल का कोई सोर्स होता है अभी मैं आपको कुछ एकजांपल बताऊंगा इस बल का कोई सोर्स होता है हम एक पत्थर को एक रस्ती से अटेच कर दिये आपने ऐसा कभी किया होगा और यहां पर हम एक यहां पर एक पत्थर है और इस पत्थर को हमने क्या किया इस रस्ती से अटेच करके गोल-गोल घुमाया अब ये अब रितिगती कर रहा है तो जब ये अब रितिगती करता है तो इसका जो अभिकेंद्र बल है जो अभिकेंद्र बल है वो केंद्र की ओर कारे करेगा तो केंद्र की ओर इसमें जो अभिकेंद्र बल कारे करता है उसका मान इधर होगा center की तरफ और उसका मान होगा mv square upon r तो यह mv square upon है क्या कहां से आया mv square upon r किस से आया इस ڈोरी पर जो तनावबल है उस से आया मतलब रसी पर रसी पर जो तनावबल है वही तनावबल वहाँ पर अभिकेंदर बल के रूप में कारिक कर रहा है that means आपको मैं यहाँ पर यह बताना चाह रहा हूँ कि वास्तों में mv square upon r आपने आपने उसका कोई अस्तित्व नहीं है वो किसी और के बराबर होता है यह बात को आपको हमेशा नोटिस करना है अदरवाइस जैसे हम आपको सेटेलाइट पढ़ाएंगे तो सेटेलाइट क्या है प्रित्वी के चारो और एक निश्चित कक्षा पर घूम रहा है तो भई वहाँ पर उसको अभिकेंद्र बल कौन प्रदान करता है तो वहाँ पर उसको अभिकेंद्र बल के बराबर होता है जो वहाँ पर उसको व्रित्वी गती करने के लिए जिम्मेदार है जो responsible है वहाँ पर उसी के हमेशा वो बराबर होगा that means इस case में तनाव बल के बराबर हो जाएगा m v square upon r यह आपको ध्यान में रखना इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि वो तनाव बल के बराबर होगा अब यहाँ पर हम कुछ example देते हैं अभी केंद्र बल के दूसरे मखन निकालते हैं इसके हम डेली example कुछ उदाहरण आपको दें ऐसा example दें जो आपके एप प्रोच में हो तो एक example है cream प्रिथक कारी cream प्रिथक कारी क्या होता है cream separator कहते हैं इंगलिस में इसको cream प्रिथक कारी तो आपने देखा होगा आपने घर में ही ऐसा करते हुए देखा होगा की दही होता है उससे हम इस पकार से जिसको हम regional language में मत्धनी बोलते हैं जिसे मत्ते हैं जिसे हम मक्षन निकालते हैं तो आपने देखा होगा कि एक बड़े कंटेनर पर हर घर में इस परकार से उसको वितिगति पर्णाइक आए जाते हैं उसको जाता जोटा ब्लिसके पर कारण कुछ दियर बाद जो क्रीम होता है वह क्या होता है सेंडर चाहब इसको हम अपने scientific language में क्रिम प्रिथक कारी कहते हैं इंगलिस में क्रिम सेपरेटर कहते हैं आज कल तो मसीन के द्वारा किया जाता है सब बहुत लार्ज स्केल में जब मक्खर निकालना होता है बाकी घरों में तो आज भी इस परकार से निकाला जाता है ठीक है तो यहाँ पर हम इसको समझते हैं कि वास्तों में उस दूध से यह जो क्रीम का पार्ट है वह सेपरेट क्यों हो जाता है इसके पीछे कौन सा कॉंसेप्ट है तो इसके पीछे एक्च्वाल में अभिकेंद्रबल का कॉंसेप्ट है इसको थ्यान से समझना उसके बाद इससे रिलेटेड मैं आपको कई एक्जांप से कुछ सिंबोलिक फीगर बना के मैं आपको समझा देता हूं आज एक को कि एसकी सायतास्तान क्या करते हैं इसको इस पकार से गोल गोल घुमाते हैं बाकी आपको पता है जैसे हम इसको गोल-गोल घुमाते हैं, तो यह आपको पता है, कि जब इसमें दूध और मक्खन एक साथी कठा होता है, लेकिन इसको जब वृति गती कराया जाता है, जब हम इसको वृति गती कराते हैं, गोल-गोल घुमाते हैं, तो इसका क्रीम का पार्ट होता है, यह क्रीम का पार्ट य यह आपने देखा होगा यह सेंटर में कठा हो जाता है तो यहां पर सोचने की बात है कि वास्ताव में क्रीम जो है वह सेंटर में क्यों चले आता है और बाकी दूद का जो पार्ट है वह क्रीम को छोड़के किनारे क्यों चला जाता है तो यहां पर इस बात को समझने से पहले मैं आपको mathematically एक relation explain करता हूँ इसको आप ध्यान से समझना चुँकि अभी हमने पढ़ा है कि f equal to होता है m v square upon r अब मान लो मैं इस case में m और v को constant मान लो m ये नियत है क्योंकि mass तो नियत होगा clear और देखो sorry f नियत होगा मतलब हम दोनों में बराबर बल लगा रहे है ऐसा तो नहीं कि जब हम बाहर से बल लगाते है तो cream में अलग बल लगा रहे है दूद में अलग बल लगा रहे है ऐसा तो होता नहीं हम दोनों में बराबर बल एक साथ apply करते हैं तो f कमान यहाँ पर नियत है और यहाँ पर देखो वेक भी क्या है उसका नियत है दोनों का मान नियत है क्योंकि हम उसको दोनों को समान वेक से घुमा रहे हैं लेकिन यहाँ पर मास कांस्टेंट नहीं है मास कांस्टेंट क्यों नहीं है क्योंकि यहाँ पर दो तरह के पार्टीकल है एक दूध का particle है दूध के कड़ है और दूसरा मक्खन का कड़ है और आपको मालूम है कि दूध और मक्खन के कड़ का जो द्रब्यमान है अलग-अलग होता है बहुत सारे मक्खन को आप हाथ में उठाओ तो आपको वज़न ही लगेगा लेकिन बहुत सारे दूध को आपको ह कि जब f constant है और v constant है इसका मतलब mr के क्या हो जाएगा mr के समान उपाती हो जाएगा इसको मैं इधर transfer कर दूँ इधर तो therefore आगे हम इस बात को कह सकते हैं कि therefore radius या mass is directly proportional to radius यह हम कह सकते हैं तो द्रब विमान क्या होता है त्रिजिया के समान उपाती होता है इस बात को बहुत ध्यान से समझना क्योंकि इसके बाद इस concept को clear होने के बाद आप बहुत सारे example में इसको आप apply कर सकते हैं तो mr के समान उपाती होता है इस पकार से therefore इस relation को हम क्या लिख सकते हैं m1 upon m2 equal to क्या लिख सकते हैं r1 upon r2 कहने का मतलब यह कि जिसका mass ज्यादा होता है वो ज्यादा radius पर गती करेगा और जिसका mass कम होता है वो छोटे radius पर गती करेगा क्योंकि दोन रग दूसरे के समान उपाती होते हैं अब इस case में हम इसको apply करें सपोस हम इसको इस case में apply करें तो माल लो mass किसका mass milk का mass milk का mass को मैंने mm लिखा mm फार mass up milk और फिर upon में लिख दिया mass up cream मतलब m नीचे में छोटा से लिख दिया c यह milk का mass है यह cream का mass है और equal to हमने लिख दिया milk का radius मतलब radius आपड़ा मिल्क अपार radius आपड़ा क्रीम यह लिख लिया यहाँ पर इस relation से ऐसा हम लिख सकते हैं अब स्वभाविक रूप से आपको पता है कि milk का जो mass होता है वह क्या होता है क्रीम के mass से ज्यादा होता है तो пой से ज्यादा होता है कि जब यह वाला value इस ने बड़ा होगा तो right for हम क्या लिख सकते हैं कि there for RM मतलब milk का जो radius है जिस radius पर milk rotate हो रहा है उसका radius है वो बड़ा हो जाएगा किस से radius of the cream से जिसमें cream घूम रहा है तो यह relation क्या बताता है यह relation यह बताता है कि दूध जो है बड़े त्रिज्या पर घूमेगा दूध के जो particle है वो बड़े radius पर घूमेगा इस का था होता है किणारे में मिल्क आ जाता है ये किनारे में आ जाएगा क्या मिल्क क्योंकि उसको बड़े रेडियस में घुमना है और क्रीम जो होता है वह कहां अपर आ जाएगा सेंटर में आ जाएगा क्योंकि उसको छोटे रेडियस में घुमने के कारण मिल्क किनारे चले जाता है और छोटे रेडियस में घूमने के कारण क्रीम सेंटर में आ जाता है और इस तरह से क्रीम मिल्क को छोड़ देता है जो मक्षन है वह क्या करता है दूद को छोड़ देता है और दूद से वह सेपरेट हो जाता है फिर हम उसको वहां से निकाल लेते हैं तो देख फिजिस के concept को यदि classroom के बाहर भी देख रहा है यदि classroom के बाहर भी उसको महसूस कर रहा है उसको feel कर रहा है तो उस condition में फिजिस उसको बहुत interesting भी लगता है और समझ में भी अच्छे से आता है क्योंकि जो कुछ भी आप पढ़ते हो जो कुछ भी आप पढ़ते हो वह आपको अधियान है पहले दिर मैंने आपको यह चीज पढ़ाया था जब भौतिक जगत पढ़ाया था तो यह है और भी बहुत सारे एक्जामपल है जैसे अब मैं और आपको बताते जा रहा हूं लेकि सब का basic concept नहीं है फाइनली सब में formula इतना ही apply होगा इसे numerical भी बनेंगे जैसे जो रोटर होता है जो इसको घूमाता है वो इस तरह का होता है एक figure बना को उसको भी समझा देता हूं मैं आपको थोड़ा figure बनाने से बात ज्यादा clear होता है खासकर मेरे subject में क्योंकि आप बोलते रहो तो पता नहीं आप क्या imagine कर रहे हो पता नहीं चर पता कि मैं बोल कि वासिंग मसीन का एक dryer मैं यहां पर बना रहा हूं यह इस अक्ष के साब एक 4 और घूमता है इसका rotating axis है अब यहां पर खास बात क्या होती है कि यह जो drum लगा है जो घूमता है उसमें सब क्या होता है यह छोटे-छोटे छेद बने रहते हैं यह सब इसमें छोटे-छोटे बनाया गया है यह होल है अब क्या होता है जब हम इसके अंदर जब इसके अंदर हम कपड़े भर देते हैं सपोज हमने इसके अंदर यह गिला कपड़ा भर दिया यह कपड़ा भर दिया गिला अब गिले कपड़े को जब इसके अंदर में भरा जाता है और वासिंग मसीन को जब स्टार्ट किया जाता है तो यह क्या होता है गोल-गोल घुमता है अब गोल-गोल घुमने के कारण क्या होता है इसमें दो तरह के कणड़ है एक कपड़े का कड़ है एक क्लास पार्टिकल है और दूसरा वाटर पार्टिकल है एक कपड़े का कड़ है और दूसरा क्या है चलिए आप चेट में लिखे में पढ़ता हूँ कि कपड़े का मास कपड़े का द्रब्यमान ज्यादा होगा कि पानी का द्रब्यमान ज्यादा होगा चलिए बताइए मैं आपके चेट पढ़ रहा हूँ और आप लोगों यह बताइए कि किसका द्रब्यमान ज्यादा होगा ज पीना भीगा हुआ फिर पानी में डूबा के आप देखो तो आपको पता चल जाएगा कि वो कितना भारी हो जाता है तो पानी का पार्टीकल भारी होता है तो इसके कारण क्या होता है जब इसको घुमाया जाता है तो पानी का जो पार्टीकल है वो कपड़े को छोड़के ये किनारे पर आता है और जैसा ये किनारे पर आता है तो किनारे में होल है तो ये पार्टीकल क्या होते हैं ये बाहर हो जाते हैं ये पानी के पार्टीकल दोनों तरफ से होल से बाहर निकल जाते हैं और अंदर बच जाता है सिर्फ क्या कपड़ा अंदर सिर्फ कपड़ा बच जाता है और बाहर चला जाता है पानी इस पकार से कपड़ा सूख जाता है चूंकि पानी कपड़े को छोड़ के चले जाता है तो कपड़ा सूख जाता है आगे समझ में तो यह है अभिकेंदर बल और अभिकेंदर त्वरण का कॉंसेप्ट और बहुत important concept है बहुत ही ज्यादा important concept है थोड़ा बहुत नहीं बहुत ज्यादा important है तो अभी मैंने आपको पढ़ाया एक बार ध्यान से सुनों आप कि अभी के अंदर बल क्या होता है तो अभी के अंदर बल द्रबेमान गुडित्वराण मतब f equal to mv square upon r होता है अभी के अंदर बल का source कोई और force होता है यह हम जानते हैं तो t equal to mv square upon r और यह हमने कुछ डेली लाइफ में आपको उसको एक्जामपल बताए खासकर यह वाला relation आ कई स्टूडेंट का मेरे से common question होता है कि सर नीट का preparation कैसे करें सर आयटी जई का preparation कैसे करें अरे भाई उसके preparation के लिए सबसे important चीज है कि basic foundation class जो होता है मतलब 11-12 के syllabus में जो पढ़ाई होती है उसको सबसे पहले आप सुक्षमता से करो बहुत गहराई से करो चीजों को अच्छे से समझो तो automatically आप competitive exam का best तयार कर रहे हो और यदि आपने 11-12 class के basic concept को बस ऐसी पढ़ दिया time pass कर दिया और आप बोलोगे कि अब मेरे को आयाटिक त्यारी करना है अब मेरे को नीट करना है तो फिजिस तो परसान करेगा आपको no doubt फिजिस परसान करेगा इसलिए बार बार 11th class के student को मैं बोलता हूं कि आप चीजों को बहुत गहराई से समझो numericals बनाओ concept को अच्छे से समझो तो आपने देखा होगा कि जब हम रोड पर straight line में travel करते हैं जब हम सीधी रेखा में गती करते हैं तो हमारा जो motion है वो one dimension होता है क्योंकि हम रोड पर केवल लंबाई के एकार्डिंग अपने position को change करते रहते हैं लंबाई के सापेश हम अपनी स्थिती को बदलते हैं लेकिन जै क्योंकि हम X और Y दोनों अक्ष के सापेश अपने position को change करने लगते हैं इस प्रकार से देखो वहां पर situation बनता कैसे है पहले हम एक रोड बना दे सर्कूलर रोड बना दे यह आप इमेजिन करो कि एक सर्कूलर रोड है यहां पर क्या है रोड इस तरह से टर्न हुआ है और य ठीक है तो आप इमेजिन करो कि एक कार है यह अब जैसे ही यह कार सर्कूलर रोड पर पहुंचेगी जैसे ही वहां पर पहुंचेगी तो वहां पर चूंकि अब उसकी गती सरल रेखी गती ना होके उसकी गती वृत्ती गती हो जाएगी तो वृत्ती गती होने के कारण उसक के केंद्र की और होगा इस तरह से यहां पर यह एक दर की और यह अभी और हो जाएगा ठीकel और रोड और टायर के बीच में जो फरिक्षन फोर्स होगा क्योंकि मैंने आपको कल Teddy Okay यहां पर जो घर संड बल जो अभी केंद्र ना लो पून होता है उस बल का कोई करता है उसको वहां पर वहां पर बनाता है उस की काड़ëं कि होती इस पकार से देखो तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि यह जो डारेक्सन है ये है यह जो कि अभिकेंद्र बल है और नीचे जो मैं वाइट कलर से लाइन राखिया हूँ यह घरसरबल है जिसको हम FS कहेंगे अब देखो इस घरसरबल के कारण ही यह अभिकेंद्र बल क्या हो रहा है बेलेंस हो रहा है अब यहां पर आप सोचो यदि अभिकेंद्र बल का मान जादा हो जाए तो कार अभिकेंद्र बल के मान के जादा होने के कारण क्या है? केंद्र की और पलट जाएगी और आपने देखा भी होगा आपने रोड में टेवल करते समय देखा होगा कि maximum accident circular path वाले position पर ही होता है कंडिशन है वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है उसका कारण क्या है कि यदि हम अभिकेंद्र बल के मान को अधिक कर दें तो कार केंद्र के और पलड जाती है क्योंकि घरस्ण बल के द्वारा क्या किया गया है उसको संतुलित किया गया है तो यहाँ पर कार को सुरक्षित पार होने के लिए कार को सुरक्षित पार होने के लिए अभिकेंद्र बल के मान को कम होना चाहिए या जादा से जादा घरस्ण बल के बराबर होना चाहिए यह महत्वपूर्ण बात है इसको पहले ध्यान से समझो कार को वृत्ती सड़क पर सुरक्षित पार होने के लिए अभिकेंद्रबल के मान को घर्स्रणबल से कम होना चाहिए या अधिक से अधिक उसके बराबर होना चाहिए तो mathematically क्या लिख सकते हैं उसको therefore mv square upon r is less than r equal to f s mv square upon r का जो value है उसको f s से कम होना चाहिए या कम से कम क्या होना चाहिए उसके बराबर होना चाहिए that implies यहाँ परेदी हम इसको आगे solve करें तो यह हो जाएगा mv square upon r is less than r equal to देखो f s equal to क्या होता है mu s equal to f s upon r होता है चुँकि हमको पता है कि mu s equal to होता है f s upon r इस तरह से f s from क्या लिख सकते है mu s into r लिख सकते है तो यह हो जाएगा mu s into r और आपको यह बात पता है कि यहाँ पर जो r होता है यह आपको figure से भी मैं यहाँ पर explain करके बता देता हूँ कि यह क्या है reaction force का direction है और यह क्या है उसके भार का direction है तो हमको मालूम है कि इस car का जो भार है mg वह इसके reaction force के क्या होता है equal होता है that means यह जो reaction force है normal reaction force अभी लंब प्रतिक्रियाबल जिसको कहते हैं r वो mg के बराबर होता है तो यहाँ पर इस command हम put up कर दें तो क्या हो जाएगा that implies यह हो जाएगा mv square upon r is less than r equal to mu s और r को हम क्या लिख सकते हैं mg लिख सकते हैं तो mu s into mg हो जाएगा इस पकार से आप देखो तो दोनों side से यहाँ से m और m को cancel out करा सकते हो इसको cancel out कराने के बाद therefore यह हो जाएगा v square upon r is less than r equal to mu s into g होगा अब r को हम right side transfer कर दें तो क्या हो जाएगा v square therefore v square is less than r equal to mu s into r into g यह होगा दोनों side के हैंदी हम root ले लें तो v is less than r equal to under root of mu s into r into g तो v क्या value जो होगा वह इसके equal हो जाएगा इस पकार से देखो कि v is less than r equal to root of mu s into r into g इसके बराबर होगा इस तरह से हम क्या कह सकते हैं कि जो vague है कार का जो vague है वृत्ती सड़क को पार करते समय वृत्ती सड़क को पार करते समय उसका जो vague है उसको इस value से कम होना चाहिए या ज़्यादा से ज़्यादा उसके बराबर होना चाहिए मतलब यहाँ पर मैं V maximum की बात करूँ तो therefore V maximum हम कितना लिख सकते हैं देखो therefore V maximum equal to root of mu s into r into g मतलब अधीक से अधीक कार चालाख उसको इतने वेक से वहाँ से पार कर सकता है यदि अपने वेक को इस से जादा किया तो कार क्या होगी पलट जाएगी इसलिए वृत्ती सड़क पर अपने कार के वेक को या अपने विकल के वेक को क्या करना चाहिए कम कर लेना चाहिए तो वेक को कम करने पर क्या होता है हम वहाँ से सुरक्षित पार हो सकते हैं लेकिन अब यहाँ पर यह सोचा गया आगे का discussion बहुत ध्यान से समझना रेडियस है वो तो constant है ऐसा तो नहीं कि आप वहाँ पर जाके आप circular path के radius को बढ़ा लोगे या घटा लोगे जो road बन गया वो तो permanent बन गया मतलब उसका radius constant हो गया किसी particular place के लिए तो किसी particular place के लिए यह दी r कमान constant हो गया तो तो आपके हाँ से गया आप उसको घटा बढ़ा नहीं सकते रहा सवाल इसमाल जी का तो किसी particular place के लिए इसमाल जी का value भी constant होता है तो r और g पर आप कुछ variation नहीं कर सकते आप उसको बढ़ा नहीं सकते तो आप किसको बढ़ा सकते हो आप mu s को बढ़ा सकते हो दोनों के साथ में directly professional का relation है तो यहाँ पर यदि हम mu s को बढ़ाएं यदि हम यहाँ पर mu s को बढ़ाएं तो mu s को बढ़ाने पर क्या होगा टायर और road के बीच का friction बढ़ जाएगा और ऐसा सही नहीं है क्यों सही नहीं है क्योंकि ऐसा करने से विकल के टायर घिस जाएंगे ठीक है या वहाँ पर हमको गती को कम करना पड़ेगा या घरसन जादा होने के करण कई प्रकार का और प्राबलम टायर फट सकता है बहुत जादा घरसन होने के करण इस तरह से घरसन को बढ़ाना सही आप्सन नहीं है तो वैज्यानिकों ने क्या किया इसके लिए एक नए तरह के रोड का निर्माड किया जिसको हम बोलते हैं बंकी सडक मतलब इस प्राबलम को साल्व करने के लिए एक नए तरह का रोड डिजाइन किया गया और यह जो रोड डिजाइन किया गया उसको हम बंकी सडक कहते है, और बंकी सडक पर हम इन कार की गती को समझते हैं कि वास्ताओं में बंकी सडक पर क्या होता है, चलिए देखिए, तो पहले आप इसको ध्यान से समझ दो, आप चाहो तो इसका اسकीन साठ लेलो, इसकी साथ लेने के बाद फिर हम continue करते हैं बंकी सड़क तो अगला टापिक है बंकी सड़क पर कार की गती अब पहले हम आपको ये समझा दें कि भाई बंकी सड़क क्या होता है हम किस तरह के रोड को बंकीत कहेंगे ये हमको समझने हैं तो आपने कभी किसी बहुत अच्छे नेशनल हाईवे वगया में आपने ट्रेवलिंग किया होगा तो आपने एक बात observe किया होगा आपने एक बात mind किया होगा क्या कि जैसे रोड जहां पर circular होता है वहां पर आपने देखा होगा कि रोड का जो inner part होता है मतलब अंदर का तरप का रोड होता है जो केंदर के पास होता है वो नीचे की और दबा होता है और उपर वाले side को उपर उठाते हैं मतलब वह ऐसा कोई इतफाक से नहीं होता वहां पर उसको उस तरह से design ही की जाती है और उसका angle भी calculated है कि कितना angle से upper side को उठाया जाए इस पर numerical question आता है यह topic बहुत important है IIT J.E.K. according भी इस पर best question बहुत important है इसको आपको बहुत ध्यान से समझना है question इस तरह से आता है कि बंकी सड़क को कितने कोण से उपर उठाना ची बहुत तरह के question बनते है पहले आप concept clear कर लो फिर हम उस पर discuss करेंगे ओके चलिए तो देखें कि बंकी सड़क होता कैसा है उसका design कैसा होता है three dimension figure है थोड़ा आपको imagine करना पड़ेगा कि किस तरह से वो situation पर है इसलिए मैंने आपको बताया कि आपने वृत्ती सड़क को वाज किया होगा नहीं किया होगा तो आप करना कहीं पर भी यदि road circular बना हुआ हो तो वहाँ पर वाज करना कि कैसे road के अंदर वाले part को नीचे दबाया गया है और उपर वाले part को उपर उठाया गया है ओके चलिए तो यह हमने एक imagine किया एक circular road और यहाँ पर मान लो यह इसका समतल वाला इस्थिती है अब road को हमने यह theta degree से उपर उठा दिया है इस पकार से देखो यह road theta degree से उपर उठा हुआ है यह theta degree से हमने इसको उपर उठाया हुआ है अब जब इसको हम theta degree से उपर उठा दिये तो car के components किस तरह से हो जाएंगे यह मैंने car suppose किया यह जो मैं yellow color से बना रहा हूँ आप imagine करो कि यह car है आप कुछ देर के लिए सोचो किया car है कई book में यह figure इस तरह से रहता है three dimension बनाने के चक्कर में कि उसके tire और उसके side को देखने से कई student आज तक मेरे को पूछ चुके हैं उनको लगता है कि एक नत सम्तल है और इसमें car इधर नीचे क्यों गती कर रही है ऐसा नहीं है ना भई आप उसको गलत तरीके से imagine मत कर लेना क्योंकि imagination में एक बड़ा प्राब्लम होता है कि teacher को पता नहीं चल पाता कि student किस direction में उसको सोच रहा है इसलिए मैं कोशिस करता हूँ कि proper way में आप उसको समझ सको तो road जब इस तरह से जुका हुआ है तो car का motion का direction यह है अब यहाँ पर इसके components क्या क्या हो सकते हैं यह components में यहाँ पर आपको बता रहा हूँ components ज्यान से समझना अधरवाई समझ में नहीं आएगा यह भार नीची होगा हमेशा अभिलम प्रतिक्रीयबल हमेशा उपर होगा अभिलम प्रतिक्रीयबल का direction है हमेशा वो perpendicular ऊपर क्यों होता है यह क्या है अभिकेंडरभल का direction है और यह उसके घरसणutz बल का direction है इस तरह से इसका एफेस का डारेक्षन है ठीक है अब हम यहाँ पर देखें इसके वेलूज क्या है तो values इसके क्या क्या हो जाएंगे यह mg होगा यह r है अब देखो यह कौण यदि थीटा है तो यह वाला जो कौण है वो 90 माइनस थीटा होगा क्योंकि टोटल यह 90 है यह 90 माइनस थीटा होगा तो यह वाला कौण क्या हो जाएगा थीटा होगा अब यह a face है इस तरह से यह a face ह तो यहाँ पर आप देखो कि इसका a face का यह तो अभिकेंदरबल है तो पहले हम इसको लिख लेते हैं mv square upon r यह mv square upon r हो जाएगा अब यहाँ पर देखो इसका a face का दो component होगा a face का एक जो इस direction का component होगा इसको मैं दूसरे color से लिख देता हूँ तो a face का यह पास वाला component क्या होगा a face कास थीटा होता है अब लोग को मैं कई बार बताया कि थीटा का पास वाला component कास होता है तो यह होगा a face कास थीटा और यह वाला क्या है दूर वाला component है तो यह होगा a face sin थीटा यह होगा a face sin थीटा इस तरह से होगा clear अब यहाँ पर देखो जो situation यहाँ पर बन रहा है वो क्या है कि A x sin Theta MG के साथ में balance हो रहा है A x sin Theta MG के साथ में balance हो रहा है और यहाँ पर या आप R के साथ भी उसका components find कर सकते हो और m v square अपान r का component क्या है यहाँ पर a face cast theta है मतलब यहाँ पर जो अभिकेंद्र बाल उत्पन हो रहा है वह a face cast theta के काण हो रहा है तो therefore यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं संतुलन की इस्थिती में संतुलन की इस्थिती में यहाँ पर हम r के भी component निकाल लें तो r के component क्या हो जाएंगे बड़ धियान देना इसको मैं दूसरे color से राग कर रहूं r का component यह हो जाएगा इसका उर्धाधर घटक और इधार यह इसका 36 घटक होगा अब देखो यहाँ पर चूंकि यह थिता है चूंकि यह थिता है तो यह वाला कोंड क्या होगा 90 मैंडस थिता होगा इसलिए उपर वाला कोंड क्या होगा थिता तो r का यह वाला घटक हो जाएगा r कास थिता और r का यह वाला घटक हो जाएगा r साइन थिता यह r का घटक है तो हमको दो चीज का घटक निकालना है एक fs का घटक निकालना है जो कि fs sin theta और fs cos theta है फिर हमको r का घटक निकालना है जो कि r cos theta और r sin theta अब ये components आप ध्यान से समझना ये जो r cos theta है वह संतुलन हो रहा है इन दोनों से और ये जो अभिकेंद्रबल है mv square upon r वो इन दोनों से संतुलन हो रहा है ये चीज़ समझना जोरी है इसलिए मैं आपको बोला कि component को ढंग से समझना है इस topic में figure ही सब कुछ है यदि आप इसके components को नहीं समझोगे तो ये topic कभी आप से नहीं बनेगा तो संतुलन की स्थिती में इसलिए संतुलन की स्थिती में हम क्या कह सकते हैं देखो कि r cos theta fs sin theta plus mg से balance हो रहा है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं fs उसको पहले लिखने left side में ख़र से कोई फर्क नहीं पड़ेगा r cos theta equal to क्या हो जाएगा mg plus fs sin theta इस से balance होगा ये हो गया relation number first इसके बाद देखो यहाँ पर क्या है mv square upon r ये जो mv square upon r है वह किस से balance हो रहा है r sin theta और fs cos theta से ठीक है तो यहाँ से एक कम करो इसको थोड़ा हम transfer करके और simplify कर लेते हैं उसके बाद हम इसको relation number first देंगे इसमें हम निकाल लेते है mg का value तो mg equal to हो जाएगा r cos theta minus fs into sin theta ये हो जाएगा इसको देदो relation number first इसको देदो relation number first इसके बाद देखो कि ये जो mv square upon r है वो इन से balance हो रहा है ठ तो again यहाँ पर देखो mv square upon r equal r sin theta r sin theta और minus sorry plus fs cos theta ये हो जाएगा relation number second तो ये इस से balance है ये इस से balance है ये हम figure से देख रहे हैं अब यहाँ पर क्या करो relation second में relation first को divide कर दो क्योंकि हमको यहाँ पर wake का गणना करना है यहाँ पर हमको wake का गणना करना है तो यही पर हम divide कर देते हैं therefore second divided by first second में first को हम divide कर दें तो यहाँ पर क्या होने वाला है जो cancel होने वाला है उसको मैं यहाँ पर so कर देता हूँ यहाँ पर m m के साथ में cancel out हो जा यह हो जाएगा, second को first में divide कर रहे हैं, तो यह हो जाएगा V square upon RG, V square upon RG हो जाएगा, that equal to second relation यह है, यह हो जाएगा, R sin theta plus Fs cas theta upon, यह R cas theta, R cas theta minus Fs sin theta, यह हो जाएगा, तो V square upon RG equal to R sin theta plus Fs cas theta, और R cas theta minus Fs sin theta, इसके equal हो जाएगा, अब यहाँ पर V square का value को निकालना है, तो RG को हम उधार transfer करेंगे, लेकिन transfer करने से पहले इसको हम सिंप्लिफाई कर लेते हैं, यहाँ तक आपने लो, screen start ले लो आप, आप यहाँ तक screen start ले लो, क्योंकि बड़ा calculation है next slide में मैं उसको again copy करूँगा final equation को, V square upon RG equal, एक बार उसको copy कर रहा हूँ, V square upon RG equal R sin theta plus Fs cas theta, R sin theta plus Fs cas theta upon, R cas theta minus Fs sin theta, R cas theta minus, R cas theta minus Fs into sin theta, that implies V square upon RG equal, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम R cas theta को common कर रहे हैं, फ़र ध्यान देना, R cas theta को common करेंगे, तो यहाँ से R common हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर cas theta नहीं है, तो sin theta में cas theta का भाग हो जाएगा, divide हो जाएगा, तो sin theta upon cas theta फिर क्या लिख सकते हैं अपर इसको, 10 theta, और plus यहाँ पर देखो, Fs में R divide होगा, तो यहाँ पर हम इसको लिख लिख लिए Fs upon R, एक बार मैं पूरे में divide करके direct नहीं लिखता, चलो कई बच्चों को problem हो जाता है, तो इसको लिख दिया मैं, sin theta upon cas theta फ्लस यह हो जाएगा, Fs upon R और cas theta तो common हो चुका है, और upon में हमने लिख दिया, यहाँ से भी हम R cas theta को common करते हैं, तो R cas theta equal to, यहाँ से तो बच जाएगा, 1 और minus यहाँ पर हो जाएगा, Fs upon R, और into हो जाएगा, sin theta upon cas theta, ऐसा हो जाएगा, that implies, आगे हम इसको सालों करें, तो यह हो जाएगा, V square upon Rg equal, यह दोनों cancel out हो जाएगे, यह R cas theta, R cas theta के साथ में cancel out हो जाएगा, और इनके cancel out होने के बाद, sin theta upon cas theta, sin theta upon cas theta, 10 theta होगा, और plus Fs upon R, इसको मुएश लिख सकते हैं, आपको मालूम है, Fs upon R, मुएश होता है, और यहाँ से फिर हो जाएगा, 1 minus Fs upon R, मुएश हो जाएगा, और into sin theta upon cas theta, 10 theta होगा, यह बहुत important calculation है, बहुत अच्छा है, बहुत ध्यान से समझना, इतना बड़ा calculation है, near about 15 step का calculation है, समझने के बाद, इसको आप एक बार practice कर लेना बीना देखे, अब RG को उधर transfer करें, तो RG को transfer करेंगे, तो हमको कौन से step मिलेगा, V square equal to RG into under bracket, mu S को मैं पहले लिख लेता हूँ, तो mu S, उससे कोई फर्क नहीं पढ़ता, लेकिन उसको पहले लिख लेते हैं, plus 10 theta upon 1 minus mu S into 10 theta, यह V square का value है, बट अपने को V का value चाहिए, तो V का value चाहिए, तो हम दोनों साइट का क्या कर लेते हैं, square root कर लेते हैं, तो दोनों साइट का square root कर लें, तो that implies V equal to हो जाएगा, under root of RG into mu S plus 10 theta upon 1 minus mu S into 10 theta, यह इसका final equation है, इसे बहुत numericals बनते हैं, अब आपके दिमार्थ में question आएगा कि sir, ऐसा करने से फायदा क्या हुआ, यह formula तो आया, तो इसे फायदा क्या हुआ अपने को, फायदा यह हुआ, कि मान low road में घरसनड ही न हो, इसके पहले मैंने आपको क्या बताया था, कि पूरा का पूरा हमारा जो वेग है, वो घरसनड बल पर depend करता है, घरसनड बल का मान जितना ज़्यादा रखेंगे, हम उतना ही ज़्यादा वेग से वहाँ पर कार को पार कर सकते हैं, लेकिन सपोज यहाँ पर किसी कारण से घरसनड जिरो भी हो जाए, यदि म्यू एस जिरो हो जाए, हलाएकि प्रेटिकली यह पासिबल नहीं है, practically possible क्यों नहीं है क्योंकि घरसर कभी 0 नहीं हो सकता घरसर का मान कभी भी सुन्य नहीं हो सकता लेकिन मान लो new time हो गया 0 भी हो गया ठीक है तो यदि घरसर का मान सुन्य हो भी गया तो car के wake पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है कैसे देखो अब यदि हम यह दोनों mu s को 0 कर दें, इस mu s को और इस mu s को, दोनों mu s को हम 0 कर दें, तो उस condition में क्या होने वाला है, देखो, v equal to हो जाएगा, under root of r g into, दोनों 0 हो गए, तो यह 0 0 हो गया, और 10 theta, फिर उसके बाद क्या हो गए, तो पूरा 0 हो जाएगा, और यहां से सिर्फ क् 10 theta, तो यह हो जाएगा, mu r g into 10 theta, v equal to r g into 10 theta, मतलब घरसन बलके सुन्य होने के बाद भी, यदि घरसन बलका मान, सुन्य हो जाए, तब भी हम कार को इतने वेक से पार कर सकते हैं, ठीक है, तो यह है हमारा, बंकित सड़क का condition, इसको ध्यान से समझना, इसके अच्छे से practice कर ल इसके लिए, यह भी कर लो, और इसके proper notes बनाओ, इसके बाद हम पढ़ेंगे, cyclist का motion, हो गया, चली, अब हम बात करें, cycle सवार की, तो cycle सवार के साथ क्या problem है, इसका experience तो आप लोग को निश्ची तरुप से अच्छे से होगा, है कि ने, cycle तो आप चलाते होगे, cycle तो हम भी क्या, तो चलो यह topic, आज special day को समर्पीत है, ठीक है, cycle सवार पर जुकना, bending आप cyclist, cycle day है, ठीक, तो सही दिन में सही topic पढ़ रहा है अपन, क्यों, है न, सही day में सही topic पढ़ रहा है, चली यह ठीक है, तो अब cycle सवार के साथ में क्या होता है, एक मिनट हम बंकी सड़क पर फिर से डिसकस करते हैं, रोट को क्यों जुकाया गया, ताकि रोट की सहयता से विकल को जुकाया जा सके, रोट जुकाने का परपस क्या है, कि रोट जुका हुए रहेगा, तो वहां से कार को भी हम जु और फिर से, है के नहीं, लेकिन cycle सवार तो अराम से, अब आपको इस चीज़ के experience भी होगा कि कभी भी हम लोग क्या करते हैं, जब mode से मूडते हैं, कहीं पर turning से हम मूडते हैं, तो हम अपने आपको या automatically हमारे habit में आ चुका रहता है, कि हम अपने आपको थोड़ा सा जुका लेते हैं, ठीक है, तो जुकाने से क्या होता है, यह हम चलो आज mathematical उसको समझते हैं, कि जुकाने से क्या होता है, देखो, यह मान लो, इस तरह से, एक cyclist को मैं यहाँ पर बना रहा हूं, अब मैं cyclist तो नहीं बना रहा हूं, यहाँ पर उसको symbolic figure बना रहा हूं, आप imagine करो कि यह cyclist है, ठीक है, यह cycle सवार है, cycle चला रहा है सीधा, अब जब वह straight road पर होता है, तो सीधा सीधा cycle को vertical वह चलाते रहता है, ऐसी चलाते हैं हम लोग, लेकिन जैसे turning मिलता है अपने को, तो हम क्या करते हैं, cycle को थोड़ा सा जुका देते हैं, चलो जुका देते हैं cycle को, यह ह यहाँ पर मैं इसका जुका हुआ figure बना देता हूं, इस तरह से हमने cycle सवार को theta angle से जुका दिया, cycle सवार को हमने theta angle से जुका दिया, यह, cycle सवार जैसे theta angle से जुकेगा, तो उस पर बलके कौन-कौन से घटक कारे करेंगे, यह आप आपको ध्यान से समझने हैं, तो बलके जो अभी केंदर बल इधर होगा, और यह हम इसके components निकालने के लिए सको हम सो कर रहें, यह ऐसा situation इसका होगा, तो अब इसके values क्या क्या हो जाएंगे, यह r है, theta कोन से जुका हुआ है, तो यहाँ पर देखो यह दो समांतर रेखा है, यह तिर्शी रेखा काट रही है, तो यह पर यह भी कोन क्या हो जाएगा, theta हो जाएगा, ठीक है, यह कही सा SRI, उपर का कोन theta होगा, यह संगत कोन बोलते हैं, यह कोन theta है, तो यह भी theta होगा, अब r का यह वाला घटक क्या हो जाएगा, r cast theta, पास वाला है, और यह वाला घटक क्या हो जाएगा, r sin theta, लेकिन यही क्या यह इसके घटक होंगे इसके घटक को ही आपको समझना है इसके अब देखो इसलिए संतुलन की स्थिती में तो समझना ही अब देखे हैं तो यहाँ पर क्या होने वाला है यह आर कास थीटा एम जी के साथ में बेलेंस है तो यह हो गया आर कास थीटा इक्वल टू एम जी ये हो गया रिलेश्न नमबर फर्स्ट इसके बाद देखो आर साइन थीटा वह ए म्वी स्क्वखार अपान आर स अब relation second में हम first को divide कर देते हैं, second divided by first, second में यदि first को हम divide कर दें, तो r r cancel होके sin theta upon cast theta क्या हो जाएगा, 10 theta हो जाएगा, और यहाँ से m m के साथ cancel out हो जाएगा, और हो जाएगा v square upon r g, तो v square equal to हो जाएगा r g 10 theta, और यदि हम दोनों side का under root ले ले, तो v equal to हो जाएगा root of r g 10 theta, v equal to root of r g 10 theta, इस तरह से यह इसका value होगा, अभी निकला था v equal to r g 10 theta, और cyclist ने भी r g 10 theta, तो आप बंकी सड़क के साथ इसका compare करो, इससे क्या पता चलता है, बंकी सड़क में car को जुकाने के लिए road को ही जुकाया गया, लेकिन cyclist के लिए road को जुकाने का ज़ुरत नहीं है, यदि road plane हो, तो भी circular path में क्या करता है, cyclist खुद को bend कर लेता है theta degree से, और root of r g 10 theta velocity से वहाँ से पार हो जाता है, बीना फिसले, तो ये है हमारा, आज का ये तीन टापिक जो मैंने previous class में discuss किया था, ये तीनों टापिक एक दूसरे से complete related है, इनको कभी भी एक ही class में हम पढ़ाते हैं, और आपको भी एक साथ ही इसको prepare करना है, एक बार repeat करता हूँ ध्यान से सुनो, ये हब सबसे पहले हमने पढ़ा, समतल वृत्ती सड़क पर कार की गती का ये फार्मूला होता है, V maximum equal to root of mu s into rg, यहाँ problem क्या आया, घरसन अधिक था, तो इसके लिए हमने क्या क्या, ये बंकी सड़क बनाया, बंकी सड़क पर कार की गती का ये situation है, और इसके बाद फिर हम इसके लिए फार्मूला निकाले ये, और ये घरसन को हम zero कर देते हैं, तब भी क्या होता है इसका value, इतना होता है, घरसन जीरो होने के condition में इसका value ये होता है, फिर हमने पढ़ा cycle सवार का जुकना, bending of cyclist, तो ये आज का topic हमारा यहाँ पर complete होता है, कोई problem किसी को यहाँ तक, उर्ध्वा धर, तल में वृत्ती गती, ये एक ऐसा topic है, जो circular motion के जितने condition होते हैं, उसमें सबसे important है, साथ ही साथ इसके जो different conditions होते हैं, ये पूरे condition, competitive exam में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर हमको ध्यान से समझना है, कि vertical circular path में या vertical plane में किस तरह से कोई भी particle वृत्ती गती करता है, तो यहाँ पर उर्धाधर path में या उर्धाधर path में वृत्ती गती का मतलब क्या है, आपने कभी ये अनुभाव किया होगा, या इस तरह का खेल हर बच्चा खेलता है मुझे मालूम है, आप एक छोटे से bucket में, bucket में पानी भर लेते हैं, बाल्टी में, और ऐसा आपने क्या होगा, तो आपको approach का example में आपको बता रहा हूँ, इस तरह से suppose एक bucket में हम पानी भर लेते हैं, और इसमें पानी भरने के बाद, इसमें पानी भरने के बाद, यदि हम तो आपने देखा हो गा इसनों क्या करते हैं इस तरह से सर्कुलर पास पर घुमाते हैं मतलब wound me coun पानी भर ले और उसको इस तरह से अपनो गोल-गोल घुमाएं तो आपने देखा होगा कि bucks जब उपर चला जाता है और उल्टा हो जाता है तो वहाँ पर उसका जो फेस है वो नीचे हो जाने के कारण उसमें से पानी नीचे गिर जाना चाहिए लेकिन पानी नीचे नहीं गिरता आपने देखा होगा जैसे जैसे मुझे को घुमाते हैं और घुमते जाता है यहाँ पर उसके speed को कम करते जाते हैं, तो एक condition ऐसा आता है कि bucket जब उपर जाएगा तो पानी पूरा का पूरा नीचे गिर जाता है, तो यहाँ पर velocity का उसके पानी के गिरने और नहीं गिरने के साथ में relation है, यह condition है हमारा उर्धाधातर में व्रिति गती, और बहुत से example हैं, आप ऐसा करके कभी रेखे होंगे, कि by the way, हम किसी particle को, किसी पत्थर को रस्ती से बांद दिये, और रस्ती से बांद के ऐसा गोल-गोल घुमाते हैं, तो जहम उसको तेजी से घुमाते रहते हैं, तो वह इस पकार से व्रिति गती करता है, लेकिन जैसे हम उसके घुमाने के speed को कम कर जैसे हम उसको slow कर देते हैं, तो वह उपर जाने के बाद घुमताने गिर जाता है, मतलब व्रिति गती करना बंद कर देता है, इस पकार से आप समझ सकते हो कि यहाँ पर उसका व्रिति गती करना completely उसके velocity पर, उसके वेक पर depend करता है, इसी बात का हम को यहाँ पर study करना है, क कि वास्तों में उर्धाधर तल में कोई पिंड जब गती करता है, तो किस परकार से, यह कुछ एक्जामपल आपको बताओं, जैसे आपने सरकस में वो फुटबाल नुमा, जो एक तरह से बेक, वो होता है, इस्ट्रक्चर होता है, फुटबाल जासा, उसके अंदर में से आपको यह बात पता चल गया होगा, कि हमको एक्जाल मूस में पढ़ना क्या है, चलिए, तो हम स्कार्ट करें, कंटीनिवस हम इसको, तो यहां पर हम एक प्रापर फिगर बना लें उसके लिए, क्योंकि पूरा हमारा एस्प्रैनेशन, फिगर पर ही बेस्ड है, तो चलि वेस्ट पाइंट है, यहां पर इस तरह से, हम इसके रेडियास को सपोस कर लें, यह मालों इसका सेंटर है, और यहां पर यह एक स्ट्रिंग से बना हुआ है, इसको कंप्रीट लाइन कर दें, यह इसका केंदर है, मालों केंदर ओ है, अभी यह पिंड यहां पर है, यह इसक हाइस्ट पाइंट उच्चितम बिंदू हम दो बिंदू पर इसका कल्कुलेशन करेंगे सबसे पहले उसका हाइस्ट पाइंट पर और उसके लोएस्ट पाइंट पर तो सपोज यह इसका हाइस्ट पाइंट है एच है और यहां पर इसके गती की दिशा होगी उसके गती की दि हैं यह मालो इसकी त्रिज्ज्य है और जिसको हमने suppose कर लिया art जब यह पिंड यहां पर होता है इसकी velocity suppose भी बन है तो पिंड जाब उड़वाज़क्पित्य वहां गरेंगे यह बल के बारें यह हम यहां पर देखें तो आप है मालो वह भी निचे की ओर केंद्र की ओर कारे करेगा और ये दोनों बल मिलके यहाँ पर अभिकेंद्र बल का निर्माण करेंगे मैंने आपको प्रिभियस क्लास में पढ़ाया था कि कोई भी पिंड़ जब रिति गती करता है तो रिति गती करते वक्त उसमें जितने बल लगते हैं वही बल अभिकेंद्र बल के बराबर होता है जो की M V Sq.R होता है इस पकार से हम समझ सकते हैं कि अभिकेंद्र बल का जो मान है वहाँ पर जो बल का रिसोर्स होता है ठीक है उसी के बैस पर हम उसको लिखते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको दो फोर्स बताया एक तो M G और दूसरा T1 अब यहाँ पर आप देखो यही दोनों बल मिलके और अभिकेंद्र बल का निर्मार करते हैं ठीक है तो कल्कुलेशन में हम यहाँ पर सबसे पहले H पाइंट के लिए कल्कुलेशन करें यहां हम गर्णा ही स्टार्ट करते हैं गर्णा हम दो तीन पार्ट में करेंगे सबसे पहले उच्चितम बिंदू उच्चितम बिंदू H पर यह highest point है H उस बिंदू पर हम discuss करें तो उच्चतम बिंदू H पर क्या होगा इसका जो अभी केंद्र बल है M V1 square upon R क्योंकि यहाँ पर हमने H point पर इसके velocity को V1 लिया है तो हैगा M V1 square upon R और यह बराबर होगा इन दोनों बलों के योग फल के बराबर क्योंकि दोनों केंद्र की और कारे कर रहे हैं दोनों के कारे करने की जो दिशा है M G और T1 का दोनों केंद्र की और है तो यह हो याएगा क्या M G और Plus T1 M G प्लस T1 के बराबर होगा अब इस relation पर हम बहुत सुक्षमता से विचार करें कि यह relation क्या सो करता है तो उसको ध्यान से सुनना आप यहाँ पर देखो M constant है R constant है M G constant है यह जितनी राजियों को मैंने राउंड में घेर दिया वो सभी मान नियत है क्योंकि इनके मान नहीं बदले जा सकते उसकी जो त्रिज्य है वही रहेगी उसका भार वही रहेगा जी कमान वही रहेगा तेस अब क्या होगा constant होगा और यहाँ पर यह जो V1 square है वो T1 पर depend करेगा कहने का मतलब हम क्या कर सकते हैं कि तनावबल जो है वो completely वेपर निर्भर करता है इसलिए आपने देखा होगा कि जब हम रस्ती से पत्थर को बांद के घूमाते हैं तो आपने यह अनभाव किया होगा नहीं किया होगा तो करके आज देख लेना कि उस condition में क्या होता है कि जैसे हम उसको इस तरह से घूमाते हैं तो जब हम उसके स्पीट को बढ़ाते हैं जब हम उस पत्थर के स्पीट को बढ़ाते हैं तो देखना डोरी में तनाव अधिक होता है और इसका उल्टा भी सही है यह सुत्र भी यही बताता है कि जब वेक कमान बढ़ेगा तो यहाँ पर देखो तनावबल कमान भी बढ़ेगा और इसका उल्टा भी सही है उल्टा भी सही है that means जब वेक को हम घटाएंगे वेक को कम करेंगे तो तनावबल भी क्या होगा कम होगा मतलब जैसे जैसे हम पत्थर या किसी भी पिंट की गती को कम करेंगे या बकेट में पानी भरे हुए बकेट के स्पीट को कम करेंगे तो तनावबल कम होगा तो तनावबल का यहाँ पर वेक के साथ में directly proportional का मतलब अनुकरमानुपाती संबंध है और इस अनुकरमानुपाती स मंद के कारण दोनों एक दिशे को इस तरह से प्रभावित करते एक बढ़ता है दूसरा बढ़ता है तो यदि अब यहां पर यह देखा गया कि एक कंडिशन ऐसा आता है कि यदि तनावबल का मान सुन्य हो जाए वेग को घटाते घटाते यदि तनावबल का मान सुन्य हो जा तो उस condition में उसका जो velocity है V1 उसको हम Vc से पदरसित करते हैं और इसको कहते हैं क्रांतिक वेग critical velocity इसको कहा जाता है क्रांतिक वेग यहाँ पर Vc critical velocity है कहने का मतलब क्या हुआ तनावबल सुन्य होने की स्थिती में इसका जो वेग होता है क्रांतिक वेग कहलाता है क्रांतिक वेग कहलाता है तो वेग क्रांतिक वेग कहलाता है उस स्थिती में उसका जो वेग है वह critical velocity कहलाता है अब यह दोनों condition को हम यहाँ पर put up कर दें तो यहाँ पर put up कर दें तो क्या फर्मुला मिल जाएगा अपने को therefore यहाँ पर देखो m और v1 के value को हम क्या लिख सकते हैं vc तो m vc square upon r हो जाएगा that equal यहाँ पर mg यह mg रहेगा और तनावबल कमान तो क्या हो गया है 0 हो गया है यह सुनी हो जाएगा उसको लिखने के जुरत भी नहीं है लिखेंगे तो भी सही नहीं लिखेंगे तो भी समय है तो यहाँ पर हो जाएगा क्या 0 अब दोनों साइट से इसको solve किया जाए तो दोनों साइट को solve करने पर m m के साथ में cancel out हो जाएगा और therefore हमको यहाँ पर मिल जाएगा vc square upon r equal to g vc square upon r equal to g और आगे इसको और solve किया जाए तो that implies यहाँ से इसको इधर transfer करें तो हो जाएगा vc square equal to r into g therefore vc equal to under root r into g यह कहलाता है क्रांतिक वेग इस तरह से यह है एक important formula है कि क्रांतिक वेक कमान कितना होता है यहाँ पर तक भी question में यहाँ पर भी question में यह पूछा जाता है और ना भी पूछे तो यह आगे के formula को derive करने पर इसका हमको help लेना पड़ेगा तो यह क्रांतिक वेक निकालने का formula है clear यहाँ तक कोई problem कोई problem यहाँ तक किसी को ओके तो वी सीकोल टो एंडरूट आर जी हो गया यह हो गया इस point पर अब हम देखें कि जब यह particle घुमते घुमते जब यहाँ पर पहुंचेगा मस्तब यह lowest point पर पहुंचेगा तो lowest point पर इसका जो direction हो जाएगा इसका velocity का वह इस तरह से हो जाएगा ध्यान से समझना यह बहुत important topic है अब इसकी वेक की दिशा को हम यह लेंगे मालों यहाँ पर इसका वेक कितना होए यह भी टू हो गया किस point पर यह पर पहुंचेगा तो यहाँ पर किस तरह का condition बनेगा यह हम देखते हैं तो देखो यहाँ पर जो तनावबल है अब तनावबल का माल उपर कारी करेगा T2 उपर कारेगा लेकिन पिंड का भार नीचे कारेगा Mg पिंड का भार सदेव नीचे कारे करता है पिंड का भार सदेव नीचे कारे करता है और तनावबल हमेशा वृत्त के केंद्र क्योर कारे करता है तो यहाँ पर इन दोनों की दिशा, यहाँ पर दोनों की दिशा अलग अलग हो आएगा तो L point पर भी हमको velocity find करना है उससे पहले हम उर्जा सनरक्षण के सिधान से H point और L point पर दोनों जगा उर्जा कमान नियत होगा क्योंक उर्जा सनरक्षण का सिधान कहता है कि उर्जा न तो न स्थोती न उत्पन की जा सकती कर उसको रूप बदला जा सकता है तो H point पर जो उसका energy है वह L point पर energy के equal होगा clear? चलिए तो अहाँ पर हम देखें और यह देखें कि second calculation इसको second point लिख देता हूँ H पर कुल उर्जा H मतलब highest point पर H पर कुल उर्जा बराबर हो जाएगा L पर कुल उर्जा तो highest point पर कुल उर्जा, lowest point पर कुल उर्जा के बराबर होगा highest point पर कुल उर्जा का मान कितना हो सकता है? देखो मतलब कुल उर्जा मतलब potential energy plus kinetic energy equal यहां पर भी potential energy plus kinetic energy यह इसके बराबर होगा देट इंप्लाइस आगे इसको सालो करें तो एच पाइन पर potential energy कितना होगा potential energy होता है MGH तो MGH मतलब यह हमालो ground surface है इसको हम ground surface माल लेते हैं माना कि यह जो surface है यह ground surface है यह क्या है मैदान है ground है यह तो ground से इसका जो height है वो कितना होगा R plus R R plus R मतलब उसके 20 के बराबर होगा 2R के बराबर होगा ठीक है इस पकाश को उसका फेलिए 2R के बराबर होगा तो क्या होगा MGH मतलब क्या होगा यह MGH 2H MGH 2R bracket में लिग दिया हमाँ प्लस kinetic energy कितना होगा यह होगा 1 upon 2M V1 square यह होगा kinetic energy M V1 square और critical velocity के condition को हम ले रहे हैं तो 1 upon 2M Vc square होगा that equal potential energy H point पर कितना होगा 0 क्यों होगा क्योंकि अब हो ground के surface में आ गया तो कोई भी particle जब ground surface पर आ जाएगा तो प्रिफिस सत्रह से उसके उचाई 0 हो जाती है इसलिए यहाँ पर potential energy कमान 0 हो जाएगा और kinetic energy कमान हो जाएगा 1 upon 2M यहाँ पर वेक V2 है तो M V2 square इस line को solve करके हम यहाँ पर H point ले L point पर मतलब निम्नतम बिंदू पर पिंड का वेक क्या है जिसको हमने V2 suppose किया है देखो यह निम्नतम बिंदू पर पिंड के वेक को V2 suppose किया है इसके मान को हम ज्याद करेंगे ठीक है तो क्या हो जाएगा चलो इसको solve करते हैं तो solve करने पर यह हो जाएगा that equal to Mgr plus 1 upon 2M Vc square equal to 1 upon 2M V2 square यह होगा अब दोनों साइट से आप ध्यान से देखो तो दोनों साइट से यह MMM cancel out हो हैगा और हम पूरे relation में 2 को multiply कर देते हैं पूरे relation में हम 2 को multiply करेंगे 2 का गुणा करेंगे तो यहाँ पर 2 का गुणा करने से 4 हो जाएगा तो हो जाएगा 4gr plus यहाँ पर 2 का multiply करेंगे तो 2 कट जाएगा तो Vc square बचेगा और Vc square का value होता है gr देखो VC का value क्या निकाला है हमने यह value को put up करेंगे यह VC का value हमने under root RG RG या GR निकाला है तो महाँ पर square है तो root हट जाएगा तो root हटने से हम इसको root up GR लिख सकते हैं और equal to यहाँ से M कट गया है 2 को multiply कर रहे हैं तो हो जाएगा V2 square यह होगा that implies अब आगे इसको solve किया जाए तो V2 square equal to 4GR plus GR कितना हो जाएगा यह 5GR हो जाएगा 5GR और therefore इसको आगे हम solve करें तो V2 equal to under root of 5GR यह दूसरा calculation है यहाँ तक भी आपको exam में पुछा जा सकता है कि निम्नतम बिंदू पर print का वेक कितना होता है तो root आप 5GR के बराबर होता है मतलब यहाँ पर कई calculation होते हैं एक ही topic पर एक बार repeat करता हूँ ध्यान देना एक calculation है क्रांतिक वेक का कि क्रांतिक वेक की गर्णा करो भी पुछा जा सकता है तब आप यहाँ तक लाके topic को छोड़ दोगे यदि बोले कि निम्नतम बिंदू पर मतलब lowest point पर उसको वेक कितना है तो निम्नतम बिंदू पर आपको वेक पुछेगा तो V2 लाके छोड़ दोगे V2 इकोल टो अंडरूट 5GR निकाल के छोड़ दोगे लेकिन question generally यहाँ तक नहीं आता इसमें जो question आता है वो आता है निम्नतम बिंदू पर तनाव बलके गर्णा करना तो तीसरा calculation जो हम इसमें करेंगे वो इस तरह से होगा थर्ड calculation क्या है हमारा निम्नतम बिंदू निम्नतम बिंदू निम्नतम बिंदू निम्नतम बिंदू एल पर यदि हम निम्नतम बिंदू एल पर चलें आएं तो निम्नतम बिंदू एल पर क्या होगा देखो अभी केंद्रबल कमान M V2 square upon R equal to अब figure से देखो निम्रतम बिंद उपर तो तनाव बल उपर कारे कर रहा है mg नीचे कारे कर रहा है तो चूंकि दोनों की दिसा एक दूसरे के ठीक विप्रीथ है तो दिसा एक दूसरे के ठीक विप्रीथ होने के कारण हम एक में दूसरे को घटाएंगे लेकिन अब सवाल यहां यह उड़ता है कि हम T2 में Mg को घटाएं कि Mg में T2 को घटाएं तो किस में किस को घटाएंगे जो अधिक होगा उसमें से कम को घटाएंगे तो एक बात ध्यान रखना कि जब तक कोई पिंड किसी रस्टी से किसी स्ट्रिंग से लटका हुआ है ब्रेकिंग स्ट्रेंथ के आगे चले जाता है इसलिए तनावबल यहां पर Mg से जादा है क्योंकि अभी तो पिंड उसमें लटका हुआ है ठीक है चलिए तो यहां पर क्या लिखेंगे अपन देखो यहां पर हम लिखेंगे T2-Mg देखो सब चीज का काराण जानना ज़ोरी है कि हम T2 में ही Mg को माइनस क्यों कर रहे हैं हम Mg में T2 को माइनस क्यों नहीं कर रहे हैं यह सब फिजिक समझने का मतलब है कि ऐसा है कि केवल कल्कुलेशन कल्कुलेशन आप करते जाओ हर step का अपना एक meaning होता है कि क्यों ऐसा हो रहा है तो यहां पर क्या है T2 का मान Mg से अधिक है आगे हम इसको साल्व करें तो यहां पर हम क्या करते हैं तनावबल का मान निकालते हैं तो हम Mg को इधर ट्रांसफर कर लेते हैं ठीक है तो अंडर रूट 5gr को यहां पर put up करेंगे तो रूट हट जाएगा और क्या हो जाएगा 5gr यह हो गया और अपान में R और यह इधर ट्रांसफर होके हो जाएगा Mg इस पकार से that implies आगे हम इसको साल्व करें तो T2 बराबर देखो एक आर इसके साथ कटेगा तो 5 Mg होगा और 5 Mg प्लस Mg कितनो हो जाएगा 6 Mg हो जाएगा और यह जो रिलेशन आएगा यह इसका final equation है जो की महत्तपूर्ण है और यह रिलेशन क्या बताएगा ध्यान से सुनो यह रिलेशन बताता है कि यदि उच्चतम बिंदू पर एक पिंद का उच्चतम बिंदू पर तनाव सुन यहो तो निवनतम बिंदू पर उसका जो तनाव होता है वह उस पिंद के भारका 6 गुना होता है यह होता है 6 ceğima पोटेंगं पहला कोश्चन क्रांतिक घठीक करना दूसरा कोश्चन नियुमनितन बिन्दू पर पर सिध करना की नियुमनितन बिन्दू कर जो तनाव होता है तनावोल होता है वह के भाहर का च्यूनफिश के बहुत तो सकतने सब्स्राइक है कि Subscribe, questo आप the current. करो इसके बाद इसके हम arbitrary condition बताते हैं आपको आप note करो इसको अब यहां पर आप देखो यह तो है highest पाइंट हमने इस पाइंट को हाइस्ट पाइंट कहा और यह इसका लोएस्ट पाइंट है लेकिन मान लोग कोई पार्टिकल आर्बिट्री कंडिशन पर हो आर्बिट्री कंडिशन मतलब अनिस्चित पोजिशन हो उसका ना तो हाइस्ट पाइंट पर हो ना तो लोएस्ट पा इसका second position और निस्चित इस्थिति पर या any position भी कर सकते हैं जिसकी इस्थिति निस्चित ना हो ना highest ना lowest वो कहीं पर भी रह सकता है तो जब वो pin कहीं पर भी रह सकता है तो उस condition में हम किस प्रकार्स को calculate करेंगे ध्यान देना ये व्रिति पत है और बाकी condition तो ऐसा ही है व्रिति पत में ये suppose इसका highest lowest spine का condition है अब हम माल लेते हैं कि अब हमारा जो pin है वो माल लो यहाँ पर है ये pin suppose यहाँ पर है और यहाँ एक string से बना हुआ है और इसका वेक का जो दिसा है यहाँ पर वो इस पर स्रेखी दिसा में होगा जो कि suppose इस दिसा में है यह इसके वेक का दिसा है अब यहाँ पर जो घटक काम करेंगे कौन कोंसा घटक काम करेंगा यह pin का भार नीचे क्योर होगा इस तरह से और इस दिसा में यह इसका घटक होगा तो जब pin यहाँ पर पहुंचोगा घटकों को ध्यान समझना जब pin केंदर से इसकी त्रिजी हमने आर लिया है केंदर से ठीटा कोंड बना के सपोस इस अर्विटरी पोजिशन पर है तो यहाँ पर यहाँ पर कितने बलकारे करेंगे यह pin का भार mg हो जाएगा यह थीटा है तो निश्चित्रु से भी ठीटा होगा क्योंकि संगत कोंड है और जब mg होगा तो mg का पास वाला कास ठीटा हो वह mg साइन थीटा होगा यह mg साइन थीटा होगा और इस डारेक्शन में डोरी पर तनाव होगा टी तो यह इसका सिच्वेशन होगा अब देखो अभी मैंने आपको बताया कि जो उस बिंदू पर संतूलन का जो बल होता है वही वहाँ पर अभिकेंद्र बल उत्पन्न करता है एक जीमिदार है mg कास थीटा और दूसरा तनावबल और दोनों की दीसरा क्या है एक दूसरा के ठीक वी प्रिफ है इसकी दीशाइथ है और इसकी दीसा यह ठीक है तो therefore यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर जो अभी केंद्रबल का मान है computer experience ॉसका value T- तनावबल हमेशा ज्यादा होता है मैंने बोला तो T- Mg कास थीटा के बराबर होता है तो Mv square upon R equal to T- Mg कास थीटा होता है और यहीं से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर तनावबल कमान निकाल सकते हैं तो तनावबल T का जो value होगा वह Mv square upon R और plus क्या हो जाएगा Mg कास थीटा यह यह यहाँ पर तनावबल निकालने का फर्मूला है इस पकार से इस फर्मूला की साहिता से हम यहाँ पर तनावबल फाइंड कर सकते हैं ओके T equal to Mv square upon R प्लस mg कास्थीटर यह तनावबल निकालने का फर्मूला है कोई प्राबलम यहां तक तो यह टापिक आप नोट कर लो और यह अनिस्चित इस्थिती पर निकालने का फर्मूला है टेंशन फोर्स इसके बाद इस चेप्टर का एक लास्ट कॉंसेप्ट है और वो है अप केंद ज्यानिकों ने यह बात एस्पेरियंस किया यह बात कल्कुलेट किया कि कोई भी पिंड जब वृति गति करता है सपोस्थ यह पिंड वृति गति कर रहा है तो वृति गति करने वाले पिंड केंद्र की और जो इस पकार से मालो पिंड किसी भी स्थिती पर है तो इसमें अंदर के और अभिकेंद्र वाल कारे करता है तो यहाँ पर यह देखा गया कि इस बल को संतुलन करने के लिए एक बल बाहर के कारियरत होता है यह जो इस बल को बैलेंस करता है लेकिन इसका अस्तित्व नहीं होता है च्छद में इसलिए बोलते हैं क्योंकि यह इफेक्टिव नहीं होता यह दिखता नहीं है कोई वर्क नहीं करता है इसलिए इसको क्या बोलते हैं तो यह कहलाता है क्या अपकेंद्र बल जयसे मैंने आपको वासिंग मसीन का एक्गामपल दिया था वह अपकेंद्रबल के उदाहराण पर ही बेस्ट है मैं आपको पिछले क्लास में बताया था कि वासिंग मसीन के ड्राइर में जब हम गिले कपड़े को डाल देते हैं तो गिले कपडche से पानी अलग हो जाता है, क्योंकि अपकेниर अद्रबाल के करान जब बाहर जाता है, तो जो उसमें होल होते हैं उसे बाहर निकल जाता है ठीक है यहाँ पर एक बाहर का आपजर्वर और एक अंदर में खड़ा आपजर्वर मालो यहाँ पर एक आदमी इस तरह से एक घुमते हुए डिस्क पर खड़ा है मालो यहाँ पर एक आदमी इस घुमते हुए डिस्क पर खड़ा है और एक आदमी ये बाहर से इसको आपजर्व कर रहा है इस तरह से तो दोनों क्या होता है अलग-अलग आपजर्वेशन के साथ इसको देखते हैं इसके लिए अपके अंद्रबाल एफेक्टिव होता है जब कि इसके लिए अपके अंद्रबाल एफेक्टिव नहीं होता है इस की सब्सक्राइब करता है उसकी और हमारा वृत्ती घति का यहाँ पर यह तुण थिन Living Day complete कर दिया होता, मुझे सजटन ठोड़ा बाहर जाना हो गया, तो यहां पर हमारा circular motion complete हो गया कल के class में, कल के class में हम numerical question करेंगे और आपको मालू है कि numerical question क्या है हम इसको complete last up motion के circular motion पर भेस्ट रपन question करेंगे the last कोश्चन पर बैस्ट कोश्चन करेंगे क्योंकि तीनों टापिक पढ़ने के बाद न्यूटन के गति-क नियम घर सणबल और वृति गति यह तीनों को पढ़ने के बाद इसका जो कोश्चन हैं कमबाइं काउंसेट पर बढ़नता है माने बहुत से कोश्चन ऐसे हैं जिसमें तीनों कॉंसेप्ट का यूज होता है तो इस तरह के कोस्चन लेके हम कोस्चन की प्रैक्पिस करेंगे और कोई प्राब्लम मैथमेटिस का क्लास बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे अब हम इसकूल भी ओपन होने वाले हैं ठीक है इसकूल ओपन होने से पहले आप लोगों के तोड़ा सा टाइम क्राइसिश के करन इधावधरदिस्टर्ब हो गया फूरा सा होके और कोई प्राब्लम नृत ओ क्या मैंधनर कुमार प्रीवेस-यर कॉस्चन अभी से थोड़ी कराएं गे previous year का question कराएंगे exam के समय कराएंगे 11th में previous year question कैसे कराएंगे 11th class का क्या previous year question आपके teacher जो question देंगे वोई question है previous year question हम board exam में करा पाएंगे 12th का भी mathematics 11th का mathematics दोनों एक साथ अभिसेक एक साथ ही start होगा दोनों का class ओके लाज आप motion में वृत्ति गति के numerical मैं आपको कुछ question बिल्कुल basic concept पर कराऊंगा छोटे छोटे numerical की भी आपकी practice होनी चाहिए ऐसा नहीं कि इतना easy नहीं आता तो इसको नहीं करना चाहिए ऐसा नहीं है कभी भी आप numerical का प्रेक्टिस एकदम zero level से करिए क्योंकि जब आप zero level से क्वेश्चन की प्रेक्टिस स्टार्ट करते हो तो होता क्या है कि formula भी लर्न होते हैं formula खाली याद करने से याद नहीं होता formula को जब numerical में apply करते हैं तो जादा अच्छे तो यहाँ पर देखो यह पहला question जो हमने यहाँ पर लिया है चार किलो ग्राम द्रविमान का एक पिंड अपने पास चार किलो ग्राम द्रविमान का एक पिंड है और यह चार किलो ग्राम द्रविमान का पिंड आठ मीटर ब्यास के व्रित्ति मार्ग पर आठ मीटर ब्यास क पर हम गलतियां कर देते हैं जिसके कारण हम सही आंसर नहीं पापाते हैं आठ मीटर प्रती मीनट की एक समान चाहर से घूम रहा है अभी केंदर त्वराण और अभी केंदर बलकी गढणा कीजिए दोनों का हमको यहां पर गढणा करना है तो डारेक्ट फर्मूला पर साल्व करना है ताकि हमारा प्रेट्टिस हो की हम सिज़ा कैसे करते हैं सबसे पहले आपको क्या लिखना चाहिए सबसे पहले आपको लिखना चाहिए pam दिया क्या है यह मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि question को पढ़ो और question में क्या दिया है यह देखो तो 4 kg द्रब भिमान मतलब m का value कितना है 4 kg यह दिया हुआ है 8 meter ब्यास तो ब्यास मतलब कितना हो गया 2R 2R मतलब कितना हो गया 8 meter इसलिए R तुर्ज्या क्या हो जाएग़ा 2 का भागते देंगे तो हो जाएगा 4 meter तो तुर्य हमने निकाल ले कि 4 Minister और 600 meter प्रति-minute मतलब उसका जो velocity है यह जो velocity है वह कितना है 600 king 600 nonprofit तो उसको मीटर प्रती मीनट है इसको प्रती सेकंड में हम साल्व करेंगे तो 600 में क्या करेंगे 60 को डिवाइट कर देंगे तो हमको मिल आएगा 100 मीटर पर सेकंड तो यहाँ पर हमको उसको क्या करना है इसमें चेंज करें ठीक है 60 एक मिनट 10 हो जाएगा स्वारी 10 हो जाएगा न 10 मीटर पर सेक्ड यह हमको दिया है अब हमको पूछा है अभी के अंदर बल अभी के अंदर बल कमान होता है और अभी के अंदर त्वरण तो पहले हम अभी के अंदर त्वरण निकालेंगे उसके बाद अभी केंद रबर तो क्या होता है अभी केंद तोरण का फार्मूला तोरण अभी केंद तोरण A equal to V square upon R that equal यहाँ पर velocity है 10 तो 10 का square मतलब 10 into 10 और upon radius कितना है 4 यह radius कितना है 4 ठीक है तो 25 जार 25 तो पांच मेंचे कितना हो जाएगा 25 इस प्रकार से 25 मीटर पर सेकंड इसको इसका तोरण हो जाएगा ठीक है बहुत आसान कोस्टन है बस आपको unit convert करना है मैं यह कोस्टन जानमूश कर लिया क्योंकि अभी केंदर बल और अभी केंदर त्वरण यह इस इसके बाद हम बल भी निकाल लेते हैं बल एफ इकोल टू क्या होता है एब डारेक्ट लिंग देता हूं एम भी इसकर अपान आर कहते हैं अपन एम भी इसकर अपान आर तो है ठीक है ओए तो तो बहुत आसान कोंस्टन है और सिधा सिधा फार्मूला पर है तो इस लेबल से भी क्वेस्टन की प्रेक्टिस करनी चाहिए ताकि आपको प्रापर फार्मूला का पता चले की इस क्वेस्टन में की स Harris के फार्मूल Pe Lee को का है जीरो पाइंट वन किलो ग्राम द्रभ विमान का एक पिंड एक मीटर ब्यास के वृत्ति मार्ग पर 31.4 सेकंड में दस चक्कर की दर से ये क्या है दस चक्कर की दर मतलब उसके अवृत्ति है घूम रहा है पिंड पर लगने वाले अभिकेंद्र बल की गर्णा कीजिए देखो यहाँ पर भी अभिकेंद्र बल की गर्णा करना है लेकिन यहाँ पर का अभिकेंद्र बल निकाले के जो कंडिशन है वो बहुत अलग धंग से दिया हुआ है ठीक है चलिए तो हम यहाँ पर थेंक यू सो मच भाई बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को सभी को पुस पांजली भगवान दास यू पीस्टी वाला थेंक यू थेंक यू सो मच देखो सबसे पहले लिखे हम यहाँ पर गिवन गिवन मतलब क्या के दिया है तो सबसे पहले आप उसका मस लिख लो यह दे दिया एक मिटर व्यास के बृत्ति मार्ग पर एक मिटर व्यास दिया हुआ है तो अभी जैसे हमने निकाला व्यास टू आर दिया है 1 meter तो therefore 3JR कितना हो जाएगा 1 upon 2 मतलब 0.5 meter यह 3J हो जाएगा 31.4 second में 10 चकर तो यहां से हम उसकी आवरित्ती निकाल सकते हैं तो जब हम उसकी आवरित्ती निकालेंगे आवरित्ती को हम नुश्य पताशित करते हैं तो क्या कर रहा है वो 10 चकर पूरा कर रहा है 31.4 second में तो आवरित्ती का मतलब होता है 1 second में लगाएगा चकरों की संख्या और यहां पर हमको दिया है 10 तो हम क्या करेंगे 10 में उसको divide कर देंगे ठीक है तो 10 में divide करने पर क्या निकल जाएगा frequency निकल जाएगा 10 upon 31.4 यह इसका निकल जाएगा frequency ठीक है cycle per second यह निकल जाएगा तो यहां पर देखो mass 0.1 kg दिया हुआ है 30 हमने निकाल लिया 0.5 मीटर और अब रित्ती निकाल लिया यह अब यहां पर यह बहुत अच्छा question इसलिए है क्योंकि यहां पर जो अभिकेंद्रबर हमको निकालना है वो इस डेटा से डारेक्ट अभिकेंद्रबर आपको नहीं निकलेगा इससे डारेक्ट अभिकेंद्रबर नहीं निकलेगा देखो अभिकेंद्रबर निकालनेगा कई फार्मूला है एक तो रेखी वेग के फार्म में है और दूसरा कोड़ी वेग के फार्म में है यहाँ पर हमको इसको कोड़ी वेग के फार्म में निकालना पड़ेगा रेखी वेग हम यहाँ से निकाल नहीं सकते है तो यहाँ पर हम आवरित्ति की सहयता से क्या करेंगे कोड़ी वेग निकालेंगे तो हमको मालूम है कि कोड़ी वेग और रेखी वेग में जो संबन्ध होता है omega equal to 2 pi new होता है सबसे पहले समय निकाल लें कि चूंकि omega equal to होता है 2 pi new यह omega का formula है कोड़ी वेग निकालने का omega equal to 2 pi new तो यहाँ पर देखो 2 को 2 लिख लें अपन pi को हमने लिख लिया 3.14 और new का value हमने निकाला है 10 upon 31.4 तो उसी तरह से put कर देते हैं इसको 10 upon 31.4 यहाँ पर हम इसको cancel out करा है तो 3.1 31.4 से 10 बार में कटेगा मतलब वो 10 हो जाएगा 10 में 10 कटेगा तो यहाँ पर बचेगा क्या 2 तो हो जाएगा 2 इस पकार से omega का जो value आएगा वो कितना आजाएगा? 2 आजाएगा 2 radian per second फिर m equal to हमको निकालना है unit भी लिख दें 2 radian per second अब हमको निकालना है अभी के अंदर बाल f तो f equal to होता है mv square upon r यह रेखी वेक के फार्म में है लेकिन कोड़ी वेक के फार्म में उसका फार्मूला क्या होता है? m r omega square m r omega square यह मैं आपको बताया था m v square upon r अब v को हम लिख सकते हैं r omega ठीक है? यह देखो f equal to होता है m v square upon r that equal to m v को r omega लिखेंगे तो r square omega square upon r होगा एक r इसके साथ में कटेगा तो हो जाएगा m r omega square यह भी इसका फार्मूला होता है ध्यान रखना तो m r omega square इस फार्मूला को हमने विकेदरबल के लिए क्यों यूँज किया? क्योंकि यहाँ पर हमको रेखी वेक पता नहीं है यहाँ पर हमको कोड़ी वेक पता है ठीक है? अब इसके value को हम यहाँ पर put up कर दें तो that equal क्या के value put करेंगे? mass 0.1 kg यह हो गया 0.1 into radius हमने निकाला है 0.5 meter यह हो यहगा 0.5 meter और into omega का value निकाला है 2 radian मतलब 2 into 2 omega square मतलब 2 into 2 यह हो जाएगा अब इसको multiply करें तो 2 दो नी 4 4 पांचे 20 वो 2 हो जाएगा और 2 का फिर हम क्या करेंगे? 0.1 के साथ में multiply करेंगे तो 0.2 newton हो जाएगा ठीक है? 0.2 newton 4 पांचे 20 यह है 0.2 newton यह इसका answer होगा clear सब को यह सब question जो मैं आपको कराता हूँ इस class में वो basic concept वाले question है बिल्कुल basic concept वाले question है मतलब बिल्कुल छोटे छोटे question है जो direct formula पर best है सिधा formula में value put up करो और कुछ unit वगरा change करना सीखो और ऐसे numerical करना इसलिए जोड़ी है कि in future जब आप competitive exam को preparation करोगे तो आपको basic problem विल्कुल clear होने चाहिए तब ही वो हो सकेगा ठीक है? चले अब देखो next question 4.9 meter प्रति सेकंड की चाल से एक cycle सबार जितना भी concept मैंने समझाया सब पर एक है question आपको करा रहा हूँ है 9.8 meter रिज्या वाले वृत्ति मार्ग पर मोड लेता है बताइए कि फिसलने से बचने के लिए उसे cycle को उर्ध्वा धर से कितने कोड़ से जुकाना चाहिए और यहाँ पर हमको question में दिया हुआ है 10.14 degree इक्वेल टू 0.25 10.14 degree इक्वेल टू 0.25 दिया हुआ है अब question में क्या-क्या given है लिखो question में जो given है उनको लिखो क्या-क्या given है 4.9 meter प्रती सेकंड की चाह से मतलब velocity दिया हुआ है कितना 4.9 meter पर सेकंड V equal to 4.9 meter पर सेकंड एक cycle सवार 9.8 meter त्रिज्या वाले वृत्ती मार्ग पर यह जो त्रिज्या है वह है 9.8 meter यह इसका radius है मोड लेता है बताए कि फिसलने से बचने के cycle सवार को कितने कोड से जुकना चाहिए तो V और R दिया हुआ है तो formula क्या है हमारा तो वृत्ती मार्ग पर जब cycle सवार भूमता है तो उसका जो वेक का हमने फार्मूला निकाला था वो निकाला था क्या V equal to root of R G 10 theta V equal to R G 10 theta यह formula हमने इसके लिए निकाला है अब इस formula को root of R G 10 theta formula को कितने कोड से जुकना चाहिए बोल रहा है कोड पूछा है तो हम इस formula को 10 theta के लिए सालवक कर लेते हैं 10 theta के लिए सालवक करने के लिए हम दोनों side का squaring कर देते हैं तो दोनों side का whole squaring करेंगे तो that implies V square equal to हो जाएगा R G into 10 theta यह हो जाएगा और that implies यहाँ से यदि हम 10 theta निकालना चाहें तो 10 theta equal to हो जाएगा V square upon R G यह होगा 10 theta equal to V square upon R G अब यहाँ पर इसके पूरे values को हम put up कर देते हैं ठीक है इसके सभी value हमें हम पर put up कर दें तो क्या मिलेगा देखो that implies 10 theta equal V square तो V का value 4.9 तो 4.9 का दो बार multiply कर दिया है अपन 4.9 into 4.9 यह हो जाएगा और upon R into G तो R कितना दिया हुआ है 9.8 9.8 दिया हुआ है और यहाँ पर G के value को भी 9.8 पूट करो situation के हिसाब से हम उसको put करते हैं कई बार आप लोगों के मन में क्वेस्चन आता है कि सार 10 पूट करें कि 9.8 पूट करें तो स्विच्वेस्चन के हिसाब से हैं पर 4.9 है तो हमको 9.8 ही यूज़ करना चाहिए क्योंको उसके साथ तो आसानी से simplify होगा बहुँ पार question में खुद भी दिया रहता है ठीक है चलिए अभी इसको सालब करें तो क्या हो जाएगा यह 4.9 टू टाइमस में यह 4.9 टू टाइमस में cancel out हो जाएगा और इस तरह से हमको क्या मिल जाएगा 10 theta equal to therefore 10 theta equal to 1 upon 4 question में दिया है 10 14 degree का value 0.25 तो यहां से हम theta को लिख सकते हैं 10 inverse 1.4 को 0.25 लिख सकते हैं और 0.25 के लिए 10 का value 14 degree दिया हुआ है तो इसका answer आजाएगा 14 degree यह इसका answer होगा यदि यह नहीं दिया रहता यदि यह question में नहीं देता तो यह इसका answer है यहाँ पर भी हम इसका answer लिख सकते हैं, कोई problem नहीं है, तो competitive exam में हम इस तरह से answer लिख सकते हैं, inverse के form में, मतलब यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, theta equal to 10 inverse 24 लिख सकते हैं, theta equal to 10 inverse 24 लिख सकते हैं, चलिए, next question देखिए, अगला प्रस्न है, question number 4, एक car 30 meter त्रिज्या की समतर वृत् चववन किलोमीटर प्रती घंटा की चाल से पार करता है, बस आप question की statement को ध्यान से समझो, 30 meter त्रिज्या की समतर वृत्ती मोड को, सबसे पहले आपको given पर ध्यान देना है, कि आपको question में दिया क्या है, 54 kilometer प्रती घंटा की चाल से पार करता है, उसका velocity है, 54 kilometer per hour, कभी भी आ जिना, फिसले, कार, पार हो सके, इस है तू टायर और सड़क के बीच घरसनर गुणां की गढ़ना कीजिए, उसके बीच में घरसनर गुणां कीतना है, यह हमको गढ़ना करना है, इस तरह से, तो देखो, कैसे बनेगा हमारा यह question, सबसे पहले आप given लिख लो, तो क्या के दिया है, 30 मीटर की समतल, मतलब, रेडियस दिया हुआ है, 30 मीटर की समतल, वृत्ती मोड को 54 किलो मेटर पती घंटा की चाल से, V equal to दिया हुआ है, 54 किलो मीटर पर अवर, तो इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करें, तो 54 गुडित 5 बटे 18, मैं आपको बताया था, कि 5 बटे 18 का मल्टिप्लिकेशन करने से, किलो मीटर पर अवर किसमें चेंच जा जाता है, मीटर पर सेकंड में चेंच जाता है, तब य सब्सक्राइब करने के लिए तो घर्स्रट गुलांख वियाल आ मैंज़ कंदाइब के लाय के लिए root of mu s into r into g ठीक यही फार्मला लगाएंगे अपन और question में हमको mu s का value पूछा है question में mu s का value पूछा है तो इसका हम salvo कर लेंगे दोनों side का whole square कर दें that equal v square equal to है आएगा mu s into r into g that implies mu s का value find करना है तो mu s equal to square transfer कर लो v square अपान r into g होगा that implies mu s equal to r into g तो r का value कितना है 30 meter पहले तो v का value put कर रहें भी कितना है 15 तो यह हो जाएगा 15 into 15 upon r r का value है 30 meter यहां 30 यहां g का value 10 put up कर दो यहां से mu s का value निकल जाएगा salvo करिया कितना आता है यह कितना आएगा 15 दूनी 30 पांच तिया 15 पांच दूनी 10 मतब 3 बटे 4 3 बटे 4 ऐसे भी mu s का value हमेशा numerical हो कहीं पर भी हो उसका value एक से कम ही आना चाहिए mu s का value एक से अधीक नहीं हो सकता भाग दो कितना आता है इसमें 0.8 के आसपास आएगा यह आंसर होगा इसका near about 0.8 mu s का value हमेशा एक से कम आता है clear question 18 km प्रती घंटा की चाल से समतल सड़क पर गती मान कोई cycle सवार बिना चाल को कम किये 3 मीटर त्रिज्जा का तिब्र वर्तुल मोड लेता है टायरों तथा सड़क के बीच इस्थेतिक घसर गुडांग 0.1 है क्या cycle मोड लेते समय फिसल कर गिर जाएगा कैसे पता चलेगा कि फिसल कर गिरेगा कि नहीं गिरेगा चलिए एक बार question को आप ध्यान से समझेए मैं आपको क्या condition बताया था फिसल कर गिरने के लिए फिसल कर गिरने के लिए हमने क्या condition देखा था कब फिसल कर गिरेगा वो यह question बहुत technical है ध्यान से सुनो हम एक फार्मूला देखे थे V is less than r equal to root of mu s into r into g थोड़ यहां ध्यान से समझना यहां पर क्या है जब V का velocity यह पिंड का जो velocity है वह जब इससे कम होता है पिंड का वेक जब root of mu s into r g से कम होता है तो सुरक्षित पार होता है उसके बराबरता को सकता है लेकिन जब velocity root of mu s into r g से ज़्यादा हो जाए तो आज सुरक्षित पार नहीं कर सकता तो यहां पर हम सबसे पहले क्या करें सब का value find कर लें तो question में हमको क्या क्या दिया हुआ है देखो हम देखें कि question में हमको दिया हुआ है उसको हम लिख ले सबसे पहले 18 km पती घंटा की चाल से तो velocity दिया हुआ है 18 km per hour 18 km per hour यह speed दिया हुआ है तो यह हो जाएगा 18 गुडित 18 गुडित 5 बटे 18 मीटर में change करने के लिए तो हो जाएगा 5 मीटर पर सेकंड 5 मीटर पर सेकंड होगे इसका velocity अब सुरक्षित पार करने के लिए भी का जो value है वो कितना होता है इसका value हम निकाले velocity तो है तो हम इसका value निकाले root of mu s into r into g इसका हम मान निकाले that equal यहाँ से देखो mu s into r into g का value क्या निकल जाएगा हमको question में सभी value दिया हुआ है mu s का value दिया हुआ है 0.1 into r तो 3 meter इसकी त्रिज्ज्या है यह 3 और 10 इसका value put up कर दो इसका value 10 put up कर दो इसको salvo करो मैं calculator से salvo करके बता देता हूँ यह 3 10 तिया 3 यह तो root of 3 हो जाएगा root of 3 हो जाएगा और root of 3 का value 1.732 होता है अब यहाँ पर देखो यह velocity है और velocity और root of mu s into r into g तो यहाँ पर हम जो वेग निकाले हैं जब रिती सड़क से वो फिंड पार करता है तो उसका जो velocity है वो 5 है लेकि root of mu s into r g का value 1.732 है तो यहाँ से यह बात बिल्कुल clear है कि चूँकि इस case में V का value greater than है root of mu s into r into g से इससे ज़्यादा है क्योंकि V का value कितना है यहाँ पर 5 है और इसका value 1.732 है तो velocity का value इससे ज़्यादा है अता सुरक्षित पार नहीं कर सकता अता सुरक्षित पार नहीं कर सकता इस पकार हम क्या कर सकते है कि cycle सवार वहाँ सेव सुरक्षित पार नहीं कर सकता है तो बहुत अच्छा question है इस तरह के question competitive में पूछे जाते है ओके लिखे है question question number 5 बहुत अच्छा question है समझने के लिए पूरा chapter पढ़ना पढ़े का ध्यान से numerical समझने के लिए सबसे पहले आपको chapter अच्छे से समझना पढ़ेगा हमारा regular live class साम को 7 बजे होता है 11 class का 12 class का 8 बजे होता है ठीक है और question की practice आप लोग करिए भीड मैं लगभख सभी फार्मूला पर बता दिया ठीक है अच्छे से पहले आपको